Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. This is Saloni Pandey. So chapter number 2 that is methods of enquiry in psychology, इस chapter का complete revision हम करने जा रहे हैं हमारे आज के इस लेक्चर में। Chapter हमने कंप्लीट कर लिया है पूरी तरह से, यानी कि इस Chapter के सभी टॉपिक्स का डिटेल में डिस्कशन हम कर चुके हैं और साथ ही साथ इस Chapter के जो ncert solutions थे, यानी कि जो आपको at the end of the chapter जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सभी को भी हम आंसर कर चुके हैं। तो यानी कि Chapter पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन आंसर्स भी हो गए, सारा सब कुछ हो गया। तो अब बारी आ जाती है Chapter को रिवाइज करने की, और रिवीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? ताकि आपने जो भी सारा कुछ पढ़ा है Chapter के अंदर, पहली चीज तो उसकी खिचड़ी ना पके और दूसरी चीज वो सारा कुछ आपको बहुत अच्छे से याद रहे। इसके लिए हम करेंगे आज हमारे chapter number 2 that is methods of enquiry in psychology का कंप्लीट Chapter revision. Okay, सो देखो स्टार्ट करते हैं। I hope so आप सभी मेरे साथ में रेडी हो और साथ ही साथ में Chapter से रिलेटेड जितने भी टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन के वीडियोस थे, सारे लेक्चर्स थे, वो आपने देख लिए होंगे और Chapter पूरी तरह से कंप्लीट होगा। तो आज आपके पास में एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि सबसे पहली चीज तो Chapter को रिवाइज कर सकते हो और साथ ही साथ में जो भी डाउट्स हैं रिलेटेड टू Chapter वो सभी भी मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Chapter का एक ओवरव्यू। जैसे कि हम सभी जानते हैं ये Chapter जो था बहुत ही वास्ट Chapter था, मतलब इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स थे, उन सभी को हमने डिटेल में डिस्कस किया, तो लेंदी Chapter था, है ना। अब यहाँ पर रिवीजन करेंगे तो उतना ज्यादा डिटेल्स में तो नहीं जाएंगे, बट एक बार जस्ट सारी चीजों को गो थ्रू कर लेंगे, जो भी सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या आपको पढ़ना चाहिए, क्या आपके समझने के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सारा कुछ एक बार जो है रिवाइज कर लेंगे, रिकॉल कर लेंगे। और दूसरी बात, जैसे कि ये Chapter ही हमको सजेस्ट कर रहा है, मतलब अब मीनिंग पर आ जाते हैं Chapter के। So it is methods of enquiry in psychology, मतलब कि psychology में जैसा कि हमने Chapter 1 में पढ़ा, Chapter 1 क्या था आपका, what is psychology. Chapter 1 था आपका what is psychology, जिसमें हमने ये देखा सबसे इस, आ, मतलब स्टार्टिंग बेसिक कहां से स्टार्ट करा हमने कि psychology is the study of study of mind और सोल। और फिर जैसे जैसे हम इसमें आगे बढ़ते चले गए तो हमने ये देखा कि psychology में और भी चीजों को स्टडी किया जाता है, like mental processes, human experiences and human behaviour. ये सारा कुछ हमने स्टडी किया। Now what is the meaning of research? Enquiry, study या रिसर्च। रिसर्च का बेसिक मीनिंग क्या होता है? री प्लस सर्च, जहां पर आप किसी चीज को दोबारा से सर्च करना स्टार्ट करते हो, उसके बारे में जानना, उसके बारे में एक तरह से खोज करना स्टार्ट करते हो। ओके, सो बेसिकली ये जो आपका Chapter है that is related to the Enquiry of psychology और साइकोलॉजिकल फिनोमिनास, कि किस तरह से psychology में अगर हम बोल रहे हैं कि हम स्टडी करते हैं, चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं, तो वो सारी चीज़ें कैसे होती हैं, उसकी क्या सारी मेथड्स होती हैं, ये आपको पता चला इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर। मतलब पहले पढ़ लिया कि psychology क्या होती है, तो स्टडी होती है। अब स्टडी कैसे करेंगे वो आपको बताया है चैप्टर नंबर 2 में। क्लियर है? अब इस चैप्टर के अंदर हमने क्या सारी चीजें पढ़ी, तो सबसे पहले तो एक ओवरव्यू देखा कि बेसिकली psychology, अ, Enquiry का मीनिंग क्या है, psychology क्या सारी चीजें Enquiry क्यों करते हैं, एक छोटा सा introduction. Then goals of psychological enquiry. अब कोई भी Enquiry करना चाहता है, जैसे देखो इस चैप्टर के अंदर ना रिसर्चर अपने आप को समझो, ओके, ऐसे समझ लो कि आप ही रिसर्चर हो और आप ही Enquiry करने वाले हो। अब आप उसको कैसे करोगे वो आपको इस चैप्टर के अंदर बताया गया है। और आप Enquiry किसके ऊपर करोगे, तो किसी को भी एक एग्जांपल ले लो, अपने फ्रेंड को ले लो, अपने सिबलिंग्स को ले लो, किसी को भी ले लो, अपने घर में से, अपने आसपास में से, या फॉर एग्जाम्पल मुझे ले लो। जैसे जब मैं आपको पढ़ाती हूँ तो मैं रिसर्चर बन जाती हूँ और मेरे लिए आप जो है कौन बन जाते हो, जिसके ऊपर मैं रिसर्च कर रही हूँ, आप या आपका कोई ग्रुप। तो इस तरह से समझोगे तो और ज्यादा ईजी गोइंग हो जाएगा, है ना। अब हमको करनी है रिसर्च, तो अब हम रिसर्च करेंगे तो रिसर्च करने में हमारे गोल्स क्या होंगे, आ, क्यों हम ये रिसर्च करना चाह रहे हैं, तो ये सारी चीजें हमको जानना समझना होगा ना। तो सब सेकेंडली हमने बात करी यहाँ पर गोल्स ऑफ साइकोलॉजिकल Enquiry की, और इस गोल्स ऑफ साइकोलॉजिकल Enquiry के अंदर हमने 5 गोल्स की बात करी। कौन कौन से होते हैं वो 5 गोल्स, फटाफट बताओ मुझे, जल्दी से रिकॉल करो, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कौन से होते हैं 5 goals of psychological enquiry. So those are, बताओ जल्दी से, डिस्क्रिप्शन, प्रिडिक्शन, एक्सप्लेनेशन, याद आ रहे हैं सारे या नहीं आ रहे हैं अभी भी, कंट्रोल एंड एप्लीकेशन। ओके, अब आगे सारे ध्यान आ गए, अगर याद नहीं भी थे तो, तो इसलिए रिवीजन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है 5 गोल्स होते हैं साइकोलॉजिकल Enquiry के, जिसको हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा। Then next we came to nature of psychological data. अब जब आप रिसर्च करना स्टार्ट करोगे तो रिसर्च करोगे तो किसी टॉपिक पे ही करोगे, रिसर्च करोगे तो कोई इंफॉर्मेशन गेन होगी, that information is your data and singular it is datum. So basically what is this psychological data और psychological data का क्या नेचर होता है, ये आपको यहाँ पर जानने को मिला। Then we came to some of the important methods in psychology, जिसके अंदर हमने कौन-कौन सी मेथड्स पढ़ी। अब ये बताओ, जल्दी जल्दी बताओ कौन-कौन सी मेथड्स जो है आपने पढ़ी हुई है इस चैप्टर के अंदर। So we have studied observational method, Observational method, then experimental method, experimental method, then correlational research, correlational research, then survey method, then psychological testing and then last case study. ये सारे important methods of psychological enquiry आपने इस चैप्टर के अंदर पढ़े और बहुत डिटेल में हमने इन सारी टॉपिक्स को कवर अप किया हुआ है। देन नेक्स्ट है आपका कि जब आपने डेटा को जो है मतलब पूरा कलेक्ट कर लिया, then comes analysis of data. फिर आप डेटा को किस तरह से एनालाइज करोगे, सारा कुछ उसको समझोगे, पढ़ोगे और फिर उसके बाद में कंक्लूजन पर पहुंचोगे। सो, आपके यहाँ से यहाँ तक पूरी स्टेप्स को कवर अप किया है कि आप एग्जैक्टली किस तरह से जो है रिसर्च करते हो। देन नेक्स्ट है आपका limitations of psychological enquiry. Psychological enquiry के क्या सारे लिमिटेशंस होते हैं, क्या सारे प्रॉब्लम्स आते हैं जनरली जब आप psychology में Enquiry कर रहे होते हो। And last the ethical issues in psychological enquiry. कुछ एथिक्स, कुछ ऐसे मॉरल प्रिंसिपल्स जो जब आप रिसर्च करते हो तो आपको ध्यान में रखना चाहिए। क्लियर है आए यहाँ तक समझ में? So this was all about chapter की चैप्टर के अंदर आपने क्या सारी चीजें पढ़ी हुई हैं, एक जस्ट ओवरव्यू। अब अगर हम मीनिंग की बात करें या एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देखें, so methodology make psychology a scientific discipline. हम बोलते हैं कि psychology एक साइंस है। Psychology साइंस क्यों है? क्योंकि वो साइंटिफिक रिसर्च, साइंटिफिक थ्योरी, साथ ही साथ में किस तरह से फैक्ट्स, रियलिटी, इन सारी चीजों को कंसिडर करते हुए फिर अपनी स्टडी करती है। यानी कि आ, किसी भी तरह के ऐसे वेग कंसेप्ट की बात psychology में नहीं की जाती है और साथ ही साथ में psychology में हम कॉमन सेंस के ऊपर जो है बिलीव नहीं करते हैं। तो psychology is all about science. अब psychology में हम जिस तरह की मेथडोलॉजी यूज करते हैं वो उसको एक साइंटिफिक डिसिप्लिन बनाता है। जिस तरह से मेथड्स को यूज करते हुए आप psychology में रिसर्च करते हो या किसी फिनोमेना को स्टडी करते हो, वो उसको एक साइंटिफिक डिसिप्लिन बनाता है। Now psychologist use a variety of research methods. अब जैसे हमारे यहाँ पर बहुत सारी research methods यूज की जाती हैं, क्यों डिफरेंट डिफरेंट इतनी सारी मेथड्स क्यों है? क्यों हमने बात करी ऑब्जर्वेशनल मेथड की, research, correlational research, experimental survey, psychological testing, case study, etcetera etcetera, because human behaviour is complex या ह्यूमंस आर कॉम्प्लेक्स, है ना। हम सभी कॉम्प्लेक्स स्पेशीज हैं, हम सभी के डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, हम सभी डिफरेंटली बिहेव करते हैं और कोई एक मेथड हम सभी को स्टडी नहीं कर सकती। तो इसीलिए हमने ढेर सारी मेथड्स को हम जो है यूज करते हैं ताकि हम psychology में डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स के आंसर्स को ढूंढ पाए, उनके सोल्यूशन को ढूंढ पाए और साथ ही साथ में quality of life of people improve कर पाए। क्लियर है? तो इसलिए इस एक पर्पस के साथ में, इस एक मोटिव के साथ में जो है हम साइकोलॉजिकल Enquiry करते हैं। Psychology is a science. Now if we talk about goals of psychological enquiry, तो जैसे बाकी दूसरी साइंटिफिक रिसर्च में होता है, साइकोलॉजिकल Enquiry में भी कुछ गोल्स होते हैं। जैसे जब भी आप कोई रिसर्च करना स्टार्ट करते हो तो आपका एक गोल होता है ना कि आप ये रिसर्च क्यों कर रहे हो, क्या सारे रीजंस हैं, और साथ ही साथ में आप रिसर्च करोगे तो आपका एक मोटिव रहेगा, एक आपका गोल रहेगा। तो सेम वे में साइकोलॉजिकल Enquiry में भी वैसे ही होता है। अब जैसे सबसे पहले हम बात करें डिस्क्रिप्शन की, तो the first goal of psychological inquiry is to provide description for proper understanding of behaviour. Like in a psychological study the behaviour और a phenomena is described in an accurate manner to distinguish a particular behavior from other behaviors. Like for example, जैसे मैं कुछ दो चार वर्ड्स बोलूं, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, फियर, कहीं ना कहीं ये वर्ड्स को हम थोड़ा सा नेगेटिव सेंस में यूज करते हैं। थोड़ा सा नेगेटिव का मतलब ये इन जनरल, ठीक है, अभी psychology में नहीं आया, इन जनरल कि ये सारी चीजें जो है नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें अच्छी नहीं है for your health etcetera etcetera. जब आप psychology में किसी तरह की Enquiry करते हो, इनमें से किसी भी एक फिनोमेना पे, like for example if you have taken stress, okay, so आपका ये जो स्ट्रेसफुल बिहेवियर है वो आपके डिप्रेशन वाले बिहेवियर से किस तरह से डिफरेंट है, स्ट्रेस बिहेवियर दोनों में किस तरह का डिफरेंस है, एग्जैक्टली what is stress. आप थोड़ा सा अपने टॉपिक को डिस्क्राइब करोगे जिस भी चीज के ऊपर आप Enquiry करना चाह रहे हो। इसके अलावा और भी ढेर सारे टॉपिक्स होते हैं। अब जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि ह्यूमन का बिहेवियर जो होता है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि हम सभी ह्यूमंस एक दूसरे से डिफरेंट हैं, हम सभी डिफरेंटली जो है बिहेव करते हैं। तो अगर आप किसी पर्सन, किसी इंडिविजुअल के ऊपर, किसी ग्रुप के ऊपर, किसी फिनोमेना के ऊपर, जिस भी चीज के ऊपर स्टडी कर रहे हो, साइकोलॉजिकल स्टडी कर रहे हो, तो आपको अपने टॉपिक की, अपनी प्रॉब्लम की ज्यादा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग के लिए उसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करना जरूरी है कि मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर रिसर्च करना चाहता हूं, और उसका आप थोड़ा सा एक डिस्क्रिप्शन दोगे कि इसमें जैसे for example if you are taking stress, so how stress is different from depression, वही जो अभी एक एग्जांपल मैंने आपको दिया। तो आपका फर्स्ट गोल क्या होगा कि आप किस तरह से अपने टॉपिक को थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हो। अब ये सारी चीजों के नोट्स बना लो। वैसे तो मैंने स्टार्टिंग से ही नोट्स बनाते हुए आ रही हूँ, मतलब आपको बोल रही हूँ कि नोट्स बनाओ, बट अगर अभी तक भी नहीं बनाए हैं तो अभी भी ये टाइम है, आप जो है नोटबुक और पेन लेके आ सकते हो और फटाक से अपने नोट्स बना लो। कैसे बनाने हैं कि सबसे पहले देखो मेन मेन पॉइंट्स जो होंगे हम जस्ट उन्हीं के नोट्स बनाएंगे ना, बाकी चीजें तो पढ़ने से समझ में आ ही जाती हैं। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि गोल्स ऑफ साइकोलॉजिकल Enquiry, तो आपने लिखा गोल्स ऑफ साइकोलॉजिकल Enquiry. अब ये पीई का मतलब क्या हो गया, साइकोलॉजिकल Enquiry हो गया। तो आपने यहां पर इस तरीके से यहां लिखा डिस्क्रिप्शन। अब डिस्क्रिप्शन नाम से ही सजेस्ट कर रहा है ना कि जहां पर आपको चीजों को डिस्क्राइब करना है, जो भी आपका टॉपिक है उसको आपको डिस्क्राइब करना है। नेक्स्ट है आपका prediction. Now what is prediction? देखो, it is the second goal of psychological inquiry, understanding and describing the behavior accurately. Help to know the relationship of a particular behavior with other types of behavior, events or phenomena. So after knowing this, it can be predicted that certain conditions or certain conditions what type of particular behavior may occur. मतलब ये कि जैसे आपने सबसे पहले डिस्क्राइब किया, आपने डिस्क्राइब किया कि आप किस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर जो है रिसर्च करने वाले हो, आपने उस बिहेवियर को थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दिया।
आपके उस बिहेवियर को डिस्क्राइब करने से क्या होगा कि आप उससे रिलेटेड जितनी भी चीजें होंगी उसको थोड़ा बहुत जो है प्रिडिक्ट कर सकते हो कि मतलब इस बिहेवियर से रिलेटेड और कौन-कौन से बिहेवियर्स, इवेंट्स, फिनोमेना हो सकते हैं। Like for example if someone is in stress तो उसके स्ट्रेसफुल होने के क्या कारण हो सकते हैं, ठीक है, या कारण ना कहें बट उसका स्ट्रेसफुल बिहेवियर जो है वो हमको कब कैसी सिचुएशंस में देखने को मिलता है उसको लेके एक आपका प्रिडिक्शन बन सकता है। आप एक प्रिडिक्शन जो है बना सकते हो और आप ये भी बता सकते हो कि पर्सन स्ट्रेस में या स्ट्रेसफुल तरीके से कब रिएक्ट करेगा, कौन-कौन सी कंडीशंस में। तो वो जस्ट आप बिल्कुल कंक्रीट नहीं हो क्योंकि अभी तो आपने रिसर्च करना स्टार्ट करा है, बट एक प्रिडिक्शन आप कर सकते हो, एक अंदाजा आप लगा सकते हो कि स्ट्रेस जनरली जो है इन कारणों की वजह से होता होगा। तो सेकंड आपका गोल क्या हो गया, प्रिडिक्शन करना। थर्ड गोल होगा आपका एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन का मतलब ये होता है कि आपका जो भी बिहेवियर है या जिस भी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर जो है आप रिसर्च करो, लाइक फॉर एग्जांपल अगर आप रिसर्च कर रहे हो किसी चीज के ऊपर, स्ट्रेस ही मान लो, स्ट्रेस के एग्जांपल ले लो कि अगर आप उस एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर, उस एक पर्टिकुलर, अ, साइकोलॉजिकल फिनोमेना के ऊपर रिसर्च करना स्टार्ट करते हो तो उस फिनोमेना के होने के क्या कारण हो सकते हैं। अगर कोई पर्सन स्ट्रेस में है तो वो स्ट्रेस में क्यों है, क्या कारण है जिसकी वजह से वो स्ट्रेसफुल कंडीशन में आ रहा है। तो जो भी सारे कॉजल फैक्टर्स होंगे, जो भी सारे डिटर्मिनेंट्स होंगे बिहेवियर के, आप उसको यहाँ पर एक्सप्लेन करोगे। क्या करोगे, एक्सप्लेन करोगे। पहले तो आपने बिल्कुल शॉर्ट में डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है, पहले आपने क्या करा, बिल्कुल शॉर्ट में डिस्क्राइब कर दिया कि फॉर एग्जांपल स्ट्रेस का ही ले लो कि अगर स्ट्रेस है तो स्ट्रेस का क्या मीनिंग होता है, वो पर्सन स्ट्रेस में कब कब रिएक्ट करता है, तो आपने प्रिडिक्शन कर दिया। फिर उसके स्ट्रेस में होने के क्या कारण हैं, कौन-कौन से कारणों की वजह से वो स्ट्रेस में आता है, उसको आपको एक्सप्लेन करना है अपने थर्ड गोल के अंदर। Then psychologist are primarily interested in knowing the factors that are responsible for a particular behaviour. अब साइकोलॉजिस्ट का सबसे पहला गोल ही ये होता है कि जो भी पर्टिकुलर बिहेवियर हो रहा है तो उसके होने के पीछे कौन-कौन से रीजंस रिस्पॉन्सिबल हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल, अ, इमोशंस की हम बात करें, कोई लोग बहुत ही ज्यादा इमोशनल होते हैं और जनरली उन्हें छोटी-छोटी बात पर रोना आ जाता है, ठीक है। तो अब आप इस एक चीज पर मान लो रिसर्च करें तो पहले तो आप उसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करोगे कि एग्जैक्टली इमोशंस होते क्या हैं। देन आपने प्रिडिक्ट किया कि कौन-कौन सी चीजें उस पर्सन को इमोशनल कर देती हैं या कौन सी सिचुएशंस में वो इस तरीके से, अ, रिएक्ट करता है, क्या कारण है उसके बार-बार रोने के। That is your third goal, explanation. तो हमेशा उस पर्टिकुलर बिहेवियर को आपको एक्सप्लेन करना है। Also what are the conditions under which a particular behaviour does not occur. और साथ ही साथ में आपको सिर्फ यही नहीं बताना है कि किन कारणों की वजह से कोई पर्सन बहुत ही ज्यादा जो है इमोशनल हो जाता है और रोने लग जाता है, बल्कि वो कौन से कारण है जब वो नहीं ऐसा बिहेव करता है, जब वो ऐसा रिएक्ट नहीं करता है। तो that your third goal is explanation. क्या हो गया, एक्सप्लेनेशन। ये सेकंड आपका था प्रिडिक्शन, and third is explanation. Fourth है आपका कंट्रोल एंड फिफ्थ एप्लीकेशन। तो इसको नोट डाउन कर लो, इसके मीनिंग अभी हम समझ रहे हैं, मतलब मीनिंग तो हमने समझ लिया है, जस्ट एक वापस से जो है रिवीजन कर लेते हैं फटाक से, इस तरीके से नोट डाउन कर लो। ओके, सो देखो अब कंट्रोल की बात हम करें तो कंट्रोल क्या है, किसी चीज को, किसी बिहेवियर को, किसी इवेंट को कंट्रोल करना। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपको पता चल गया कि ये पर्सन इन कंडीशंस के अंदर जो है बहुत इमोशनल हो जाता है और रोने लग जाता है, या फॉर एग्जांपल इन कंडीशंस के अंदर बहुत स्ट्रेसफुल रिएक्ट करता है, तो कैसे हम उसके इस बिहेवियर को कंट्रोल कर सकते हैं, कंटेन कर सकते हैं। तो मतलब जनरली कंट्रोल का मतलब सिर्फ और सिर्फ रोकना ही नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ में आ, किसी भी फॉर्म में, मतलब यहाँ हम सिर्फ स्ट्रेस या इमोशंस का एग्जाम्पल ले रहे हैं, अगर हम इसको पॉजिटिव सेंस में लाइक हम इंटेलिजेंस की हम बात करने लग जाएं, आ, कोई पर्सन बहुत हैप्पी है, कॉन्फिडेंट है, इन सारे फैक्टर्स की हम बात करने लग जाएं, तो कंट्रोल तीन चीजों को लेकर होता है कि आप कैसे किसी पर्टिकुलर बिहेवियर को होने दे रहे हो, उसको कम कर रहे हो या उसको बढ़ा रहे हो। तो कंट्रोल इन तीनों चीजों को लेकर होता है, ठीक है। तो अब आपको जो भी बिहेवियर है, जिस भी पर्टिकुलर चीज के ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो, आप उसको कैसे कंट्रोल कर रहे हो, ये आपका फोर्थ हो गया। एंड लास्ट है एप्लीकेशन। इन सारी चीजों के through description, prediction, explanation and control, इन सारी चीजों के थ्रू जो भी नॉलेज, जो भी इंफॉर्मेशन आपको गेन हुई है, आप उसको कैसे अप्लाई कर देते हो, क्योंकि जो भी आप साइंटिफिक Enquiry कर रहे हो उसका गोल क्या है, उसका एम क्या है कि लोगों की लाइफ में चेंजेस लाना, उसको इंप्रूव करना। Like for example someone is in stress, तो स्ट्रेस को कैसे रिड्यूस किया जा सकता है ताकि वो एक हैप्पी लाइफ जी सके। तो आपका गोल यही है ना, इसीलिए आप Enquiry कर रहे हो। तो फाइनल गोल जो होगा साइंटिफिक Enquiry का वो है एप्लीकेशन, जहां पर जो भी नॉलेज, जो भी इंफॉर्मेशन आपको गेन हुई है, आप उसको कर देते हो apply. So psychological research is conducted to solve problems in various settings and due to these efforts the quality of life of people is a major concern for psychologist. Clear है? आइए भी समझ में। तो इन्हीं सारी रीजंस की वजह से जो है आ, मतलब यही मेन कंसर्न होता है साइकोलॉजिस्ट का कि जो भी इंफॉर्मेशन मिली उसको लोगों की लाइफ में अप्लाई कर दे। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे हमने देखा कि योगा, मेडिटेशन, इन सारी चीजों से स्ट्रेस जो है वो रिड्यूस हो सकता है और आपकी एफिशिएंसी बढ़ सकती है। तो अब ये इंफॉर्मेशन हमको गेन हुई थी, ये हमने लोगों को बोला कि आप इसको अपनी लाइफ में अप्लाई कर दो। So scientific inquiry is also conducted to develop new theories और constructs which leads to further research. और जब आप Enquiry करते हो तो हो सकता है आपको किसी नए फिनोमेना के बारे में जानने को मिले, तो वो चीजों से फिर और आगे की रिसर्च होना स्टार्ट हो जाती है। तो ये बेसिक एम्स होते हैं एक या गोल्स होते हैं साइकोलॉजिकल Enquiry के। क्लियर है? आया ये भी यहां तक समझ में? I hope so, इतने में कोई डाउट नहीं होगा। अब आपकी नेक्स्ट है Steps in conducting scientific research. So अब किस तरह से आप साइंटिफिक रिसर्च करोगे एग्जैक्टली, मतलब आप रिसर्चर हो, ठीक है, तो आपने ये तो अपने मन में बना लिया है कि मुझे रिसर्च करना है और आपके पास में एक टॉपिक भी है और उस टॉपिक को लेके आपके क्या गोल्स हैं वो आपने बता दिए हैं। अब आपकी रिसर्च होगी स्टार्ट। तो आप रिसर्च कैसे करोगे वो आपको बताया गया है steps in conducting scientific research में। सो साइंस जो होती है, क्योंकि क्यों बोल रहे हैं हम इसको साइंटिफिक रिसर्च क्यों बोल रहे हैं, जैसे कि हमने स्टार्ट किया कि Psychology जो है वो एक साइंटिफिक डिसिप्लिन है, ये एक चीज हमने कही। तो Psychology साइंटिफिक डिसिप्लिन है मतलब Psychology एक साइंस है। और Psychology को हम साइंस क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वो साइंटिफिक मेथड्स को यूज करता है। अब साइंस इसलिए भी है क्योंकि science is defined by how it investigates and not by what it investigates. क्योंकि साइंस में आप जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हो तो उसको आप साइंस इसलिए बोलते हो क्योंकि उसमें आपकी वो मेथड्स यूज होती हैं, आप किस तरह से जो है मतलब इन्वेस्टिगेशन करोगे, आपके फैक्ट्स होंगे, ऑब्जर्वेशन होंगे, एक्सपेरिमेंट्स होंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सेम चीज Psychology में भी होती है। टॉपिक जो है उसको आप किस तरह से रिसर्च करोगे इस एक चीज पर ज्यादा फोकस किया जाता है, ना कि इस एक चीज पर कि आप क्या इन्वेस्टिगेट कर रहे हो। The scientific method attempts to study a particular event or a phenomena in an objective, systematic and testable manner. This is important. जब भी आप साइंटिफिक रिसर्च करते हो तो आपके तीन मोटिव्स होते हैं। एक तो आपका रिसर्च ऑब्जेक्टिव हो, दूसरा सिस्टमेटिक हो, तीसरा टेस्टेबल हो। और जब भी साइंटिफिक रिसर्च बोल रही हूँ क्योंकि Psychology के अंदर पढ़ रहे हैं, so that means psychological enquiry, क्योंकि Psychology भी एक साइंस है। तो जब भी आप रिसर्च करो तो तीन चीज आपको ध्यान में रखनी है, objective, systematic and testable. Objective का मतलब यहाँ पर क्या है कि जैसे आज आपने कोई रिसर्च कंडक्ट करी, देखो एक ऑब्जेक्टिव का मतलब तो ये होता है कि आप किन उद्देश्य के साथ में, किन सारे ऑब्जेक्टिव्स के साथ में ये रिसर्च को कंडक्ट करना चाहते हो। तो लाइक फॉर एग्जांपल अगर आप स्ट्रेस के ऊपर रिसर्च कर रहे हो तो आपने देखा कि स्ट्रेस जो है, मतलब इस पर रिसर्च करने का मेरा ऑब्जेक्टिव है कि स्ट्रेस के कारणों को पता करना, स्ट्रेस में पर्सन किस तरह से रिएक्ट करता है और कैसे मैं इस स्ट्रेसफुल कंडीशन को क्योर कर सकता हूँ, उसके रिगार्डिंग सारे जो है मुझे प्रिकॉशंस वगैरह सारी चीजें बतानी है, उसका ट्रीटमेंट बताना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, मतलब जानना है, इसलिए मैं ये रिसर्च करना चाहता हूं। एक वो हो जाता है ऑब्जेक्टिव। यहां पर ऑब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल आज आपने कोई रिसर्च कंडक्ट करी स्ट्रेस के ऊपर और मान लो कुछ टाइम बाद उसी स्ट्रेस के ऊपर किसी और पर्सन ने जो है रिसर्च कंडक्ट करी, तो दोनों के रिजल्ट जो है वो सेम आने चाहिए। आज आप कोई रिसर्च कर रहे हो, कल को कोई और पर्सन कोई रिसर्च करेगा Psychology में, तो उनके रिजल्ट जो होने चाहिए वो सेम आने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जस्ट सपोज आपने इस बोर्ड की लेंथ को मेजर किया तो ये फाइव फीट निकली, और फिर उसके बाद में फॉर एग्जांपल मान लो मैंने भी इस बोर्ड की लेंथ को मेजर किया तो वो भी फाइव फीट ही होना चाहिए। So that is objectivity. Second है आपका सिस्टमेटिक।
एक पूरा प्रोसीजर, एक पूरा सिस्टम, एक पूरा प्रोसेस के थ्रू आपकी रिसर्च होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने डेटा बाद में कलेक्ट करा, पहले आपने अपने अकॉर्डिंग अजम्पशंस बना लिया, आपने अपने अकॉर्डिंग सारी चीजें कर ली, फिर डेटा कलेक्ट करा, फिर फाइनली जो है रिलेट करते हुए कंक्लूड कर दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक जो पूरा सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, जिस प्रोसेस को अभी हम यहाँ पर जो है समझने वाले हैं, तो आपको उस सिस्टमेटिक प्रोसीजर के थ्रू ही जो है रिसर्च करना है। एंड लास्ट, टेस्टेबल। आपकी रिसर्च टेस्टेबल होनी चाहिए। टेस्टेबल का मतलब ये कि आप ऐसे फिनोमेना के ऊपर रिसर्च करो जिस पर रिसर्च की जा सकती है। अगर आप कोई ऐसा फिनोमेना ले लो जिसके ऊपर रिसर्च नहीं हो सकती, जिसके ऊपर कोई टेस्ट कंडक्ट नहीं हो सकता है, जिसके रिगार्डिंग कोई डेटा आपको नहीं मिलने वाला है, तो ऐसी रिसर्च करने का कोई सेंस नहीं होगा। तो इसीलिए ये तीन चीजें आपको जो है बिल्कुल ध्यान में रखनी है, that is objective, systematic and testable. अगर आप इन तीन ऑब्जेक्टिव्स के साथ में रिसर्च स्टार्ट कर रहे हो तो आपकी रिसर्च जो है हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल भी होगी, साथ ही साथ में वो एक साइंटिफिक रिसर्च भी कहलाएगी। क्लियर है? आया ये भी यहां तक समझ में। So now the scientific research follow systematic procedure और steps of investigation and it includes the following steps. और अब किस एक प्रोसेस के थ्रू हम जो है इन्वेस्टिगेशन या रिसर्च करते हैं उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखो, इन्वेस्टिगेशन करना, Enquiry करना, रिसर्च करना, स्टडी करना रिलेटेड टॉपिक्स हैं बिल्कुल, मतलब इनके बीच में ऐसा कोई कंक्रीट डिफरेंसेस नहीं है, एक दूसरे से ही रिलेटेड है, तो इसीलिए वो सारे वर्ड्स में यूज करती हूँ। तो कंफ्यूज मत होना कि अभी तो Enquiry बोला था, अभी तो रिसर्च बोल दिया, अभी इन्वेस्टिगेशन बोल दिया, सबके मीनिंग सिमिलर ही है। क्लियर है? अब आ जाओ कि कौन कौन सी स्टेप्स के थ्रू आप रिसर्च कंडक्ट कर सकते हो। तो मतलब क्या स्टेप्स होती हैं रिसर्च को कंडक्ट करने में। तो सबसे पहला होता है कंसेप्चुलाइजिंग अ प्रॉब्लम। और इसी के साथ में इसका मीनिंग तो मैं बताऊंगी ही, बट उससे पहले ये जो चार्ट यहाँ पर बनी हुई है इसको बना लो फटाक से, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, बुक में भी ये चीज आपके दी गई है तो या तो बुक में से उसको कॉपी कर लो, लेकिन उसको लिख के जरूर रखो अपनी नोटबुक में। जैसे यहाँ पर हमने गोल्स लिखे हैं तो अब आपके नेक्स्ट पेज पर आपके ये पूरा स्टेप्स भी होना चाहिए, स्टेप्स का भी जो है एक पेज आपका मतलब डायग्राम जो है वो बना रहना चाहिए। अब कंसेप्चुलाइजिंग अ प्रॉब्लम का मतलब ये कि सबसे पहला काम होता है रिसर्चर का एक टॉपिक को ढूंढना जिसके ऊपर, एक प्रॉब्लम को ढूंढना जिसके ऊपर आप रिसर्च करना चाह रहे हो। सेकेंड स्टेप होती है collecting data, participants, methods, tools and procedure. आपका जो डेटा होगा वो कैसे आप मतलब उसको कलेक्ट करोगे, तो उस डेटा के अंदर आपके पार्टिसिपेंट्स कौन-कौन होंगे, आपकी मेथड क्या होगी, आप कौन से टूल्स को यूज करोगे, आपका पूरा प्रोसीजर क्या होगा डेटा को कलेक्ट करने का। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप रिसर्च कर रहे हो किसी चीज के ऊपर, फॉर एग्जाम्पल आपका रिसर्च का टॉपिक है कि कोई डिजास्टर में अ, ऐसे बच्चे हैं, फॉर एग्जांपल किसी पर्टिकुलर एरिया में कोई नेचुरल डिजास्टर हो जाता है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अपनी लाइफ्स जो है खो देते हैं, मतलब बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है, तो उस एरिया में अब ऐसे लोग बचे, मतलब फॉर एग्जांपल जैसे सपोज ये कोई एरिया था, इस एरिया में कोई नेचुरल डिजास्टर आता है, पहले यहाँ पर जो पॉपुलेशन थी वो 1000 थी, ओके, लेकिन अब वो पॉपुलेशन मतलब डिजास्टर के बाद में अब वो पॉपुलेशन अराउंड 700 के आसपास बची हुई है, 300 लोगों की डेथ हो गई है और इन 700 में से सभी की फैमिली में से कोई ना कोई पर्सन जो है उनको छोड़ के गया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये जो इतने लोग रह रहे हैं इनके एक पूरे माइंड के ऊपर इस डिजास्टर की वजह से और अपने लोगों को खोने की वजह से क्या वो हुआ है, मतलब कैसा असर हुआ है, किस तरह से ये लोग फील करते हैं, इनके उस परेशानी को, उस दुख को समझने के लिए जो है आपने रिसर्च कंडक्ट करी। ये आपका रिसर्च का टॉपिक था। अब आप इनके पास में जाओगे, आप इनसे डेटा कलेक्ट करोगे, ठीक है। अब आपको इन 700 पीपल का डेटा चाहिए तो ऑब्वियसली इन 700 पीपल से ही डेटा कलेक्ट करोगे। ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर पास में कोई एक एरिया है वहां पर जो लोग रहते हैं आप उनसे जो है डेटा कलेक्ट करने लग जाओ। जिनके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो आपके पार्टिसिपेंट्स भी वही होंगे। सो ये 700 कौन हो गए, आपके पार्टिसिपेंट हो गए। कौन सी मेथड आप यूज करोगे, आप इस डेटा को ऑब्जर्वेशन के थ्रू कलेक्ट करने वाले हो, एक्सपेरिमेंटल मेथड करने वाले हो, कोरिलेशनल रिसर्च करने वाले हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सर्वे करने वाले हो, तो डिपेंड करता है आप कौन सी मेथड यूज करोगे। और देखो ऐसा नहीं होता कि आपको कोई मेथड पसंद है तो आप उस मेथड को यूज करके जो है डेटा कलेक्ट करने वाले हो। कि फॉर एग्जाम्पल मान लो मुझे ऑब्जर्वेशनल मेथड पसंद है, ऑब्जर्वेशन करके सारा डेटा मिल जाता है तो मैं ऑब्जर्वेशन करूंगा, वो चीज नहीं होती। आपकी रिसर्च के अकॉर्डिंग कौन सी मेथड सूटेबल है ये डिसीजन आपका होता है कि आपको मेरा, जैसे फॉर एग्जांपल आपको 700 पीपल से डेटा कलेक्ट करना है तो आप उनको ऑब्जर्व करके वो चीज नहीं जो है समझ सकते। क्यों? क्योंकि experiences are subjective in nature. Experiences के बारे में हमने पढ़ा है कि वो सब्जेक्टिव होते हैं, वो उसी पर्सन मतलब वही पर्सन उसको फील कर सकता है जिसके साथ में ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है। तो आप ऑब्जर्वेशन करके उसको नहीं समझ सकते, आप वहां पर कोई एक्सपेरिमेंट कंडक्ट नहीं कर सकते क्योंकि आपको उसको नेचुरल सेटिंग के अंदर समझना है। कोरिलेशन यहाँ पर जो है बिल्कुल भी सुटेबल लग नहीं रही क्योंकि आप किन चीजों के बीच में कोरिलेशन बनाना चाह रहे हो। बट सर्वे मेथड आप यहाँ पर कर सकते हो, आप सर्वे कर सकते हो, लोगों से पर्सनल इंटरव्यू कर सकते हो, उनसे बातचीत करके जो है पूरा डिस्कशन करके आप समझ सकते हो कि उनकी फीलिंग क्या है। आप एग्जैक्ट रियलिटी पर तो नहीं जा पाओगे बट एटलीस्ट आप जो ग्राउंड रियलिटी है उसको समझने की कोशिश कर पाओगे। तो सर्वे मेथड यहाँ पर सुटेबल लग रही है। आया समझ में? केस स्टडी आप कर सकते हो, यहाँ पर आसपास जो है सारी लोग हैं उनसे बातचीत कर सकते हो, तो केस स्टडी और सर्वे मेथड सुटेबल लग रही है। जरूरी नहीं है एक ही मेथड से सारा कुछ करो, दो या दो से ज्यादा मेथड भी उसमें यूज हो सकती है। Then tools क्या क्या होंगे, तो जैसे मैंने आपसे कहा पर्सनल इंटरव्यू आप कर सकते हो, और फिर उसके बाद में एक पूरा आपका प्रोसीजर, किस प्रोसेस के थ्रू आप इस डेटा को कलेक्ट करोगे ये भी आपको जो है स्पेसिफाई करना होगा।
थर्ड स्टेप है drawing conclusion using statistical methods. अब आपके पास में जो डेटा आ गया इन 700 पीपल से, अब आप करोगे उसको एनालाइज। आप देखोगे कि कितने लोग हैं जो आज भी उस गम में जी रहे हैं, कितने लोग हैं जो आज भी उस डिजास्टर से बाहर नहीं आ पाए। मतलब अगर आपको ऐसा डेटा मिलता है तो कितने लोग हैं जो अपनी लाइफ में मूव ऑन कर चुके हैं, कितने लोग हैं जो उस एरिया को छोड़ के जा चुके हैं। तो इस तरीके से आप पूरा जो है उसको एनालाइज करोगे। पहले तो आपने पूरा डेटा कलेक्ट कर लिया, अब उसके बाद में आप उसको एनालाइज करने बैठोगे कि हाँ क्या क्या सारी चीजें हुई हैं, जो भी डेटा मुझे कलेक्ट हुआ है उसके बेसिस पर। फिर आप एनालाइज करते करते एक कंक्लूजन पर पहुंचोगे। फॉर एग्जाम्पल आप किस कंक्लूजन पर पहुंचते हो कि आज भी उस एरिया में, मतलब मे बी उस डिजास्टर को वन ईयर हो चुका है, तो आफ्टर वन ईयर वहां पर जो लोग रह रहे हैं वो डिजास्टर के डर से थोड़ा सा बाहर तो आ पाए हैं, बट स्टिल कुछ लोग ऐसे हैं जो अब भी डरते हैं कि कहीं कल को ऐसा डिजास्टर फिर से ना हो जाए, तो कुछ लोग वहां से छोड़ के उस जगह को जा चुके हैं। लोगों ने मूव ऑन करना स्टार्ट कर दिया है, बट कहीं ना कहीं आज भी उनको अपने रिलेटिव्स, अपने लोगों को खोने का दुख है। मान लो आप इस कंक्लूजन के ऊपर पहुंच जाते हो, तो ये आपका कंक्लूजन हो गया रिसर्च का। आया समझ में? अब आप उस कंक्लूजन में कुछ स्टैटिस्टिकल मेथड्स यूज करते हो, जैसे आपने पाई चार्ट बना लिया, आपने कोई डायग्राम बना लिया, कोई ग्राफ बना दिया, उसके थ्रू आप उसको डिपिक्ट कर सकते हो। क्लियर है? देन आप नेक्स्ट पर आ गए रिवाइजिंग रिसर्च कंक्लूजन्स। अब आपका, आप हाइपोथेसिस बिल्डअप करते हो, जब आप किसी टॉपिक को स्टडी करते हो, यहीं पर हाइपोथेसिस बिल्डअप हो जाता है। जब भी आप किसी टॉपिक को चूज करोगे तो उससे रिलेटेड एक टेंटेटिव आंसर या tentative solution of the problem आपके पास में होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल हमने वो जो डिजास्टर वाले एरिया का लिया था, फॉर एग्जांपल मान लो उसका हाइपोथेसिस ये था कि लोग अब डिजास्टर को भूल के मूव ऑन कर चुके हैं, फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब आपने इस एक हाइपोथेसिस को बना के रिसर्च कंडक्ट करना स्टार्ट करी और आप कंक्लूजन पर भी पहुंचे, तो कंक्लूजन में भी आपको जानने को मिला कि हाँ लोग जो है डिजास्टर से अब उब, मतलब उबर चुके हैं और उन्होंने अपनी लाइफ में मूव ऑन करना स्टार्ट कर दिया, बट कहीं ना कहीं फिर भी एक डर उनके मन में है। तो ये आपका हाइपोथेसिस यहाँ पर प्रूफ हो जाता है क्या कि सही था आपका हाइपोथेसिस, तो अब आपको रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मान लो आपका हाइपोथेसिस गलत हो जाए और आपको देखने को मिले कि वो 700 पीपल आज भी डर में जी रहे हैं जिसकी वजह से वो मूव ऑन ही नहीं कर पाए अपनी लाइफ में, तो यहाँ आपका हाइपोथेसिस हो जाएगा नल या वॉइड, ओके। और फिर इसके बाद में आप वापस से अपनी रिसर्च को जो है मतलब एनालाइज करोगे, सारा कुछ उसमें जो भी हाइपोथेसिस है उसको फॉर्मुलेट करोगे, एक नई थ्योरी बनाओगे। क्लियर है? आया ये यहाँ तक समझ में? So these are the steps in conducting scientific enquiry, जिसका मीनिंग मैंने बहुत तक आपको यहीं एक्सप्लेन कर दिया है कि किस तरह से जो है आपकी साइंटिफिक Enquiry की जाती है। क्लियर है यहाँ तक? इतने में आपको कोई डाउट नहीं है। अब आ जाओ नेक्स्ट पे। सो एक एक करके इन प्रॉब्लम्स को थोड़ा सा देख लेते हैं हम।
सो, जब भी आप साइंटिफिक रिसर्च करोगे तो सबसे पहली चीज़ एक थीम या टॉपिक आपके पास में हो, फिर उसके बाद में आपको क्वेश्चंस या जो भी प्रॉब्लम है आपकी स्टडी के, आपको उसमें ये देखना है कि क्या इस पर रिसर्च पहले हो चुकी है, जो भी टॉपिक मैंने लिया है, जो भी प्रॉब्लम मैंने लिए है, क्या इस पर पहले कोई रिसर्च हुई है, क्या इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी अवेलेबल है, या किस तरीके की रिसर्च, क्या ऑब्जर्वेशन, क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं, आपका अपना व्यू पॉइंट क्या है इस प्रॉब्लम को लेके, है ना। तो उन सारी चीज़ों को भी थोड़ा सा आपको डेवलप करना होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने लिया कि इस एरिया में कोई डिजास्टर आया था और थाउजेंड में से अब जो है सिर्फ यहाँ पर सेवन हंड्रेड पीपल ही हैं फॉर एग्जाम्पल, तो आपका अपना क्या व्यू पॉइंट है इस एक चीज को लेके। Like for example if I am a researcher, तो मुझे ऐसा लगेगा कि हमारे, मतलब मान लो इंडिया के एग्जाम्पल ले लो कि इंडिया में ना जाने कितने सारे डिजास्टर्स आते हैं, ना जाने कितने सारे लोग जो हैं इससे सर्वाइव करते हैं और क्या क्या प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती है, क्या आपने कभी कोई नेचुरल डिजास्टर को फेस किया है, तो किस तरह से वो सारी चीजें होती हैं। तो वो एक आपका अपना पर्सनल एक्सपीरियंस, मतलब आपका अपना पर्सनल ओपिनियन होना चाहिए चीजों को लेके जिस पर भी आप रिसर्च करना चाहते हो। और फिर उसके बाद में बहुत सारे फिनोमिनाज, बहुत सारे जो है मतलब ऐसे साइकोलॉजिकल फिनोमिनाज हैं बिहेवियर एक्सपीरियंसेस से रिलेटेड जिस पर आप रिसर्च कर सकते हो। आप रिसर्च कर सकते हो अपने खुद के बिहेवियर को समझने के लिए। मान लो फॉर एग्जांपल आपको ऐसा लगता है कि आप बहुत इमोशनल हो, ठीक है, अब आपको ऐसा लगता है कि आप बहुत ही ज्यादा इमोशनल, लाइक फॉर एग्जांपल अगर मैं अपनी बात करूं, ठीक है, तो I am so much attached with my family, so I am very much emotional about them. अगर उनसे रिलेटेड कोई भी चीज होती है तो मैं बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती हूँ, ठीक है। और जैसे मैंने भी आपको कहा ना कि जल्दी से रोना आ जाता है, तो बहुत बार ऐसा होता है, आप लोग के घर में भी होता होगा, आपकी भी अपनी कोई चीजें होंगी, लाइक आपको गुस्सा आ जाता है, आपको छोटी छोटी चीजों पर बहुत ज्यादा जो है गुस्सा आने लग जाता है। या for example I am very happily forever type of person कि मैं किसी भी चीज को जो मतलब फॉर एग्जांपल मान लो मेरा ऐसा नेचर है कि हमेशा खुश रहो, बाकी चीजों को सेकेंडरी देखेंगे, तो ये जो मेरा नेचर है क्या ये अच्छा है गलत है, तो उस एक चीज को लेके मेरे इस नेचर को मैं एनालाइज करना स्टार्ट कर दूं, या आप अपने किसी पर्टिकुलर नेचर को एनालाइज करना स्टार्ट कर दो। तो वो एक चीज है कि आप अपने बिहेवियर को भी समझ सकते हो साइकोलॉजिकल Enquiry के अंदर। ऐसा नहीं है कि आपको कोई और ही टॉपिक लेना है, आप अपने आप से रिलेटेड भी कोई टॉपिक ले सकते हो। आप किसी और इंडिविजुअल के बिहेवियर को समझ सकते हो, आप किसी ग्रुप के बिहेवियर को समझ सकते हो कि जब आपके आसपास में कोई ग्रुप होगा तो एक इंडिविजुअल किस तरह से बिहेव करता है। या लाइक फॉर एग्जांपल आप हो और आपके सामने कोई दस लोगों का ग्रुप बैठा हुआ है, तो आप किस तरह से बिहेव करते हो जब आप, मतलब ग्रुप का इन्फ्लुएंस आपके बिहेवियर पर कैसा होता है, या फिर ग्रुप का बिहेवियर कैसा होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे, किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो है किस तरीके से सारी चीजें होती हैं, वर्कर्स का बिहेवियर, वर्कर्स के एक्सपीरियंसेस, किसी भी चीज को लेके। तो Psychology का स्कोप बहुत ही वाइड है, बहुत ही लार्ज रेंज ऑफ फिनोमेना को ये कवर अप करता है। तो आप इसमें साइकोलॉजिकल बिहेवियर एक्सपीरियंस को किसी भी रेंज में, किसी भी स्फीयर में समझ सकते हो। अब फॉर एग्जाम्पल आप ऐसा नहीं ले सकते इसमें प्रॉब्लम कि इंडिया में इकोनॉमी की बहुत ज्यादा, इंडियन इकोनॉमी की बहुत तेजी से जो है ग्रोथ हो रही है, तो उसके क्या कारण है। अब आप सॉरी आप उसके ऊपर रिसर्च करना स्टार्ट कर दो तो वो आपके इकोनॉमिक्स का टॉपिक आ जाएगा। Psychology में रिसर्च कर रहे हो, साइकोलॉजिकल Enquiry कर रहे हो, तो Psychology से रिलेटेड टॉपिक्स आपके पास में होने चाहिए। क्लियर है? Then आपको इसके बाद में करना है hypothesis construction, that is the tentative answer of the problem. Okay, so hypothesis लिखो एक जगह और उसके आगे ऐसे लिख दो tentative answer of the problem, तो हमेशा याद रहेगा कि हाइपोथीसिस होता क्या है। नेक्स्ट है आपका कलेक्टिंग डेटा, तो आप डेटा कलेक्ट करोगे और डेटा कलेक्शन को ब्लूप्रिंट भी कहा जाता है। ब्लूप्रिंट या design of the entire research, design of the entire study, मतलब कि आपकी स्टडी कैसे होगी, आपके पार्टिसिपेंट कौन होंगे, क्या मेथड होगी, क्या टूल्स होंगे, क्या पूरा प्रोसीजर होगा, उसको आप पूरा एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करते हो, तो वो एक तरीके से आपकी स्टडी का एक ब्लूप्रिंट कहलाता है। ठीक है, ये हो गया आपकी सेकेंड स्टेप। देन आपकी थर्ड स्टेप है ड्राइंग कंक्लूजन। तो वही मैंने आपको बताया कि डेटा एनालाइज होगा यहाँ पर और फिर आप कुछ स्टैटिस्टिकल टूल्स को यूज करके कंक्लूजन बनाओगे। रिवाइजिंग रिसर्च हाइपोथेसिस, देखना कि हमारी जो रिसर्च है उसमें हमारा हाइपोथेसिस सही था या गलत था। एक और चीज कि रिसर्च जो है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, रिसर्च जैसा प्रोसेस कभी भी खत्म नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी चीज़ पर रिसर्च करा, उसको लेके कोई कंक्लूजन आया, उसके ऊपर फिर कोई और पर्सन ने रिसर्च करने स्टार्ट करी, तो रिसर्च जो है वो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, वो कभी खत्म नहीं होता। ठीक है, अब तो फिर इस तरीके से जो है आपकी सारी स्टेप्स होती हैं साइंटिफिक रिसर्च के अंदर। क्लियर है? आया ये भी यहाँ तक समझ में? अब नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाओ, that is your nature of psychological data. अब psychology में जो डेटा होता है, जिस डेटा की मैंने आपसे बात कही कि आप डेटा कलेक्ट करोगे, आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करोगे, बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कर रहे हो उसे ही डेटा कहा जाता है। सिंगुलर फॉर्म में उसको डेटम कहा जाता है, ये आपका प्लूरल फॉर्म है, और सिंगुलर फॉर्म में उसको जो है डेटम कहा जाता है। ठीक है, तो अब ये जो आपका साइकोलॉजिकल डेटा है इसका नेचर किस तरह का होता है, जो डेटा जो इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कर रहे हो वो कैसा होता है, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बताएंगे फीचर साइकोलॉजिकल डेटा के। सबसे पहली चीज तो डेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनपुट है साइकोलॉजिकल Enquiry के अंदर। बिना डेटा के आप किसी भी चीज को जो है मतलब ट्रू या फॉल्स या उससे रिलेटेड कोई भी एक कंक्लूजन पर नहीं पहुंच पाओगे। फॉर एग्जाम्पल, अ, मैंने अभी जो आपको एक एग्जाम्पल दिया वो डिजास्टर वाला, अगर आप उन 700 पीपल से जानोगे ही नहीं और आप अपने अजम्पशन के बेसिस पर ही जो है सारा कंक्लूजन कर दोगे तो आपकी रिसर्च वैलिड ही नहीं होगी, है ना। आपकी रिसर्च जो है वो वैलिड ही नहीं होगी क्योंकि उसमें आपने अपने पर्सनल, अ, एक्सपीरियंसेस, आपने अपने पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू जो है एड ऑन कर दिया, बट आपने कहीं से भी डेटा कलेक्ट नहीं किया। तो डेटा जो होता है वो एक तरह से आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है जहां पर आप आइडियाज को, नोशंस को, एक्सेट्रा को वेरीफाई या फॉल्सिफाई कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो आपको ऐसा लगता है कि ये जो 700 पीपल सर्वाइव कर पाए हैं आफ्टर डिजास्टर, ये 700 पीपल जो हैं बहुत ही अच्छे से रह रहे हैं क्योंकि एक साल पहले डिजास्टर हुआ था और अब तो ये सब अपनी लाइफ में मूव ऑन कर चुके होंगे, इन्हें किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं आ रही होगी।
अब ये एक आपका एजम्पशन था, बट जब आप ग्राउंड रियलिटी पर जाओगे तब आपको देखने को मिलेगा कि वो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम से जो है मतलब सर्वाइव कर पा रहे हैं और कितनी ज़्यादा दिक्कतें उनको आ रही हैं अपनी लाइफ में ना। उनके पास में इकोनॉमिक रिसोर्सेज भी नहीं बचे हैं, उनके पास में कोई सोर्स ऑफ इनकम भी बहुत अच्छे नहीं है, छोटा मोटा काम करके जो है वो लोग अपना घर चलाते हैं और ऐसे डिजास्टर प्रोन एरिया में रहते रहते एक डर उनके मन में आ चुका है। तो ये जो एक आपका पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू था उसको गलत साबित कर दिया जब आपने रिसर्च की, जब आपने डेटा को कलेक्ट किया। तो डेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनपुट है साइकोलॉजिकल Enquiry के अंदर। Now data are not independent entity. सबसे पहली चीज तो डेटा इंडिपेंडेंट नहीं है। इंडिपेंडेंट का मतलब ये कि मान लो आपने 700 पीपल से डेटा कलेक्ट किया और बस वही डेटा जो है आपके लिए सब कुछ है पूरी रिसर्च के अंदर। कैसे? They are located in the context and are tied to the method and theory that control the process of data collection. इसमें आपने किस तरह से डेटा को कलेक्ट किया, कौन सी मेथड को आपने यूज करी, किस कंटेक्स्ट में आपने डेटा को कलेक्ट किया, क्योंकि कोई भी चीज आपके इन्वायरमेंटल, आपके साइकोलॉजिकल, आपके सोशल, आपके फिजिकल कंटेक्स्ट से रिलेटेड होती है। लाइक फॉर एग्जाम्पल Uh, कोई पर्सन है जो बहुत ही ज़्यादा जो है मतलब हमेशा से uh, कैसे रहता है, बहुत ही चिड़चिड़ uh, करता हुआ रहता है, ठीक है, तो मे बी वो उसके अपने सोशल फिजिकल कंटेक्स्ट से उसको अफेक्ट करता होगा। तो अगर आप उसमें सिर्फ उस इंडिविजुअल के ऊपर फोकस करते हुए डेटा कलेक्ट करो सो वो डेटा आपका रेलिवेंट नहीं है, क्योंकि उसमें आपने बाकी सारी चीज़ों को फोकस ही नहीं किया। तो यहाँ पर डेटा इंडिपेंडेंट नहीं है, किसी एक ही चीज़ से रिलेटेड नहीं है, उसमें सारी चीज़ें आएंगी उसके आसपास की, तो आपको उसका भी ध्यान देना है, ठीक है। और साथ ही साथ में आप कौन सी मेथड, कौन सी थ्योरी यूज करते हो डेटा कलेक्शन प्रोसेस में। So data are not independent of the physical और social context, the persons involved and the time when the behaviour occurs. So we behave differently when alone than in a group और at a home and in office. अब जस्ट सपोज आप जो है अभी एक ग्रुप के अंदर हो, फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल आप अपने फ्रेंड्स के साथ में किसी ट्रिप पर गए हो, ठीक है, आप अपने फ्रेंड्स के साथ में किसी ट्रिप पर गए हो, हॉन्टेड प्लेस पर गए हो, तो जब आप ग्रुप में रहोगे तो आप उस हॉन्टेड प्लेस के अंदर एंटर कर सकते हो, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि यार ये चार पांच लोग मेरे साथ में हैं तो मुझे डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन जस्ट सपोज आप अकेले कहीं से जा रहे थे और आपको कंगन खनकने की भी आवाज आ गई ना, तो वहां से आप भाग लोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको ऐसा लगेगा अरे कुछ है, मतलब आप डर जाओगे एक तरीके से, एक एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। तो आप उस जगह से भाग जाओगे, आप उस जगह जाओगे ही नहीं, है ना। तो ये एक डिफरेंस है कि जब आप अकेले होते हो तो आप अलग से बिहेव करते हो, लेकिन जब आप ग्रुप में होते हो तो आपका बिहेवियर कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होता है। तो सेम वे में यहाँ पर भी ये एक चीज कही जा रही है कि कोई पर्सन के अगर किसी भी बिहेवियर के ऊपर या किसी भी ह्यूमन बिहेवियर, किसी भी एक्सपीरियंस के ऊपर अगर आप रिसर्च कर रहे हो, स्टडी कर रहे हो, तो आप सिर्फ उस पर्सन को ही नहीं लोगे, बल्कि उसका टाइम, उसका फिजिकल, उसका सोशल कंटेंट, किस चीजों में वो बिहेव करता है, इस तरह से रिएक्ट करता है, वो सारी चीजों को आपको कंसिडर करना होगा। तो अगर आप सोचो कि सिर्फ इस पर्सन से डेटा कलेक्ट करूं, इंफॉर्मेशन लूं और मेरा काम खत्म, सो दैट्स not enough. आए ये भी समझ में कि डेटा कैसे इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं है। Then second है आपका कि the method of data collection used and the characteristics of respondents also influence the nature and quality of data. आपने किस मेथड को यूज किया है और साथ ही साथ में आपने किस से डेटा को कलेक्ट किया है, वो नेचर और क्वालिटी ऑफ डेटा को अफेक्ट करता है। फॉर एग्जांपल कोई रिसर्च करनी थी जिसमें सर्वे मेथड जो है मोस्ट सुटेबल थी, बट आपने एक्सपेरिमेंटल मेथड की। फॉर एग्जांपल आपको डेटा इंडिविजुअली लेना था बट आपने ग्रुप में डेटा को कलेक्ट किया, तो यहाँ पर आपकी जो इन्फॉर्मेशन होगी ना वो एक्यूरेट नहीं होगी। तो एक्यूरेसी बनाने के लिए कौन सी मेथड यूज होगी, कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स इन्वॉल्व होंगे, ये सारी चीजों का भी ध्यान देना होता है। Then another important feature of data is that it does not represent reality and only inferences are made from data. Data खुद से नहीं बोलता। जैसे आपने डेटा कलेक्ट कर लिया 700 पीपल से, ठीक है, वही वाला एग्जाम्पल लें कि ये एक कोई ड्रॉट प्रोन एरिया है जहां पर जस्ट सपोज फॉर एग्जाम्पल 221 में कोई जो है आ, मतलब डिजास्टर प्रोन एरिया है, सॉरी, और यहाँ पर मान लो सुनामी आई थी, मान लो यहाँ पर सुनामी आई थी और यहाँ पर इस एक टाइम पर थाउजेंड पीपल रहते थे, लेकिन आफ्टर सुनामी यहाँ पर एट प्रेजेंट सिर्फ 700 पीपल जो है वो रह रहे हैं। तो अब ये जो 700 पीपल हैं इनसे आपने डेटा कलेक्ट कर लिया, आपने सर्वे मेथड करी, आप गए इनके पास में, आपने इनसे जानना स्टार्ट करा, पूछना स्टार्ट करा कि आप किस तरह से फील करते हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और फिर उसके बाद में आपके पास में जो है पूरा डेटा कलेक्ट हो गया। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल आपने क्वेश्चन बनाया था, जस्ट फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, आपने क्वेश्चन बनाया था 700 पीपल से, आपने 700 पीपल से क्वेश्चन को कलेक्ट कर लिया। तो अब क्या ये डेटा अपने आप बताने लग जाएगा आपको कि इस डेटा का क्या मीनिंग है? क्या डेटा अपने आप बोलने लग जाएगा कि जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट हुई है उससे ऐसा हुआ है या वैसा हुआ है? नहीं, आपको अपनी तरफ से उस डेटा को एनालाइज करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? डेटा को एनालाइज करना पड़ेगा। जब आप डेटा को एनालाइज करोगे, बैठोगे, उसको समझोगे, सारा उसमें सारी चीजों को समझोगे, तब जाकर आप जो है एक कंक्रीट डेटा पर पहुंच पाओगे। लाइक फॉर एग्जाम्पल आपकी क्लास में कोई टेस्ट कंडक्ट किया जाता है और टीचर जो है आपको टेस्ट पेपर्स देती हैं, आप उसके ऊपर सारे आंसर्स लिखते हैं और उसके बाद में टीचर आपसे टेस्ट पेपर कलेक्ट कर लेती हैं और चली जाती हैं। क्या अब टेस्ट पेपर कलेक्ट करने से पता चल जाएगा कि क्लास में टॉपर कौन है? ऑब्वियसली नहीं पता चलेगा। कब पता चलेगा? जब टेस्ट का रिजल्ट आएगा। और टेस्ट का रिजल्ट आने में क्या एक चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब टीचर आपकी कॉपीज को या आपकी आंसर शीट्स को चेक करेंगी, तो जब वो आपके आंसर शीट्स को चेक करेंगी तब वो देखेंगी कि कौन से स्टूडेंट ने बहुत अच्छे से लिखा है, कौन से स्टूडेंट ने थोड़ा एवरेज लिखा है, कौन से स्टूडेंट फेल हो गया है, ठीक है। और फिर इस अकॉर्डिंग जो है वो एक पूरा ग्राफ प्रिपेयर करेंगे कि क्लास में कौन सा बच्चा है जो टॉप लिस्ट में है, कौन सा बच्चा है जो कम आ रहा है, कौन सा है जो एवरेज आ रहा है, इस तरीके से। तो जब आपके पास में 700 पीपल से डेटा आएगा एज अ रिसर्चर, तब आप उस डेटा को एनालाइज करोगे कि इसमें क्या सारी चीजें मुझे जानने को मिली है। तो इन्फ्रेंसेस जो है वो रिसर्चर को बनाने पड़ते हैं और डेटा से बनाने पड़ते हैं। डेटा अपने आप में कभी भी नहीं बोलता है।
क्लियर है? So this was all about your basics of research की सबसे पहली चीज तो आपको क्या करना है, अपने गोल सेट करने हैं कि आप रिसर्च क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, क्या सारे रीजंस हैं। इसके बाद में आप देखोगे कि उसमें कौन-कौन सी स्टेप्स इंक्लूडेड हैं, उस स्टेप्स के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। और डेटा सबसे इंपॉर्टेंट है पूरी रिसर्च के अंदर। अगर कोई चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो है डेटा। अगर आपका डेटा अच्छा है, वैलिड है, एक्यूरेट है, तो आपकी रिसर्च का रिजल्ट भी बिल्कुल सही आएगा। लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी कम ज्यादा होता है तो कहीं ना कहीं हमारे रिजल्ट्स पर वो अफेक्ट करने लग जाता है। अब बात करते हैं मेथड्स की। तो कौन-कौन सी मेथड जो है psychology में यूज की जाती हैं फॉर डेटा कलेक्शन। तो सबसे पहली है उसमें आपकी ऑब्जर्वेशनल मेथड। मैंने आपको मेथड्स बताई, observational, experimental, correlational, survey, psychological testing and case study, 6 methods की हमने बात करी। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करेंगे ऑब्जर्वेशनल मेथड की। अब ऑब्जर्वेशनल मेथड नाम से क्या सजेस्ट करी है, ऑब्जर्व करना। और ऑब्जर्व कहाँ से आ रहा है, ऑब्जर्व वर्ड मीनिंग जो है वो कहाँ से आ रहा है, टू नोटिस। जब आप चीजों को नोटिस करने लग जाते हो तो वो ऑब्जर्वेशन कहलाता है। और जनरली अगर आप चीजों को देख रहे हो तो वो जस्ट सिंपली जहां आप चीजों को देखते हो, सीइंग दैट प्रोसेस कहलाता है। लाइक फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। आप देख रहे हो, आप वीडियो को देख रहे हो अभी, ठीक है, आप इस लेक्चर को देख रहे हो, आप मुझे सुन रहे हो, आप पीछे देख रहे हो कि बोर्ड है, ये सारी चीजें जनरली रोज ही देखते हो, रोज पढ़ते हो मेरे से, ठीक है। लेकिन अब मान लो किसी दिन आपने नोटिस करना स्टार्ट कर दिया कि जो मैडम है वो किस तरह से आती हैं, ठीक है, मैडम किस तरह की हेयर स्टाइल करती हैं, मैडम ने वॉच पहनी हुई है, मैडम के हाथ में हमेशा जो है पेन रहता है, मैडम नेल पेंट लगाती हैं, मैडम किस तरह से रेडी होकर आती हैं, और बोर्ड पे हमेशा कुछ चीजें जो हमेशा ही रहती हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल, आपने हर लेक्चर के अंदर देखा होगा कि ये हेडर आपको हमेशा देखने को मिलता है कि यहाँ पर आपको क्लास और ये सारी चीजें देखने को मिलती है। तो ये अब आपने नोटिस करना स्टार्ट कर दिया, ये आपने क्या करना स्टार्ट कर दिया, नोटिस करना स्टार्ट कर दिया। फिर आप उसको डेली बेसिस पर क्या करोगे, ऑब्जर्व करोगे। तो ऑब्जर्वेशनल मेथड होता है मतलब नोटिस करना। जनरली आप खड़े हो और किसी चीज को देख रहे हो या बैठे हो किसी चीज को देख रहे हो, सो दैट मीन्स कि नॉर्मली आप इन चीजों को डेली ही देखते हो। लाइक आप डेली अपनी लाइफ में देखते हो, सुबह उठते हो, अपने घर वालों को देखते हो, घर को देखते हो, आसपास चीजों को देखते हो, रोड से जाते होगे तो लोगों को देखते होगे, एनिमल्स को देखते होगे, ट्रैफिक लाइट को देखते होगे, ये जनरली रोज देखते हो। लेकिन जब यहाँ पर कोई चीज नोटिस करने लग जाओ, लाइक फॉर एग्जांपल डेली आप जहां से आपके घर के आसपास में कोई ट्रैफिक सिग्नल है और वहां पर जो भी ट्रैफिक पुलिस इंस्पेक्टर खड़े होते हैं या खड़ी होती हैं जिनको आप डेली देखते हो, तो आप देखो अरे हाँ ये रोज यहाँ पर रहती हैं, तो अब वो रोज वहां पर रहती हैं, आपको कैसे पता, क्योंकि आपने नोटिस करना स्टार्ट करा। So that is observation. Observation जब आप नोटिस करना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है। So observation is a very powerful tool of psychological inquiry. It is an effective method of describing behavior. तो मतलब ये कि ऑब्जर्वेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है साइकोलॉजिकल Enquiry का, और ये एक बहुत ही इफेक्टिव मेथड है जहां पर आप बिहेवियर को डिस्क्राइब कर सकते हो। इंपॉर्टेंट टूल है, इंपॉर्टेंट मेथड है सॉरी, और यहाँ पर आप बिहेवियर को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो चीजों को नोटिस करते हुए। A scientific observation differs from day-to-day observation in the following steps. अब जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि आप डे टू डे बहुत सारी चीजों को अपनी लाइफ में देखते हो, या ऑब्जर्व भी करते होगे, लेकिन जब आप साइंटिफिकली किसी चीज को ऑब्जर्व करते हो तो वो आपकी डे टू डे ऑब्जर्वेशन से अलग हो जाता है। कैसे? मतलब यहाँ पर अब आप साइंटिफिकली Enquiry करोगे, साइंटिफिकली किसी साइकोलॉजिकल फिनोमेना पर रिसर्च करोगे ऑब्जर्वेशनल मेथड के थ्रू, तो वो आपकी डे टू डे ऑब्जर्वेशन से कैसे अलग होगा, तो उसके लिए उन्होंने कुछ जो है एस्पेक्ट्स बताए। लाइक सबसे पहले है selection. Psychologists do not observe all the behavior that they encounter. Rather, they select a particular behavior for observation. देखो, साइकोलॉजिस्ट हर एक तरह के बिहेवियर को स्टडी नहीं करते, मतलब बहुत सारे बिहेवियर्स होते हैं, वो एक किसी पर्टिकुलर बिहेवियर को सिलेक्ट कर लेते हैं, then उसके ऊपर जो है ऑब्जर्वेशन किया करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि psychology में या कहीं भी अगर आप रिसर्च करते हो तो आपको एक बहुत ही नैरो टॉपिक को ढूंढना पड़ता है, मतलब एक बहुत ही छोटे से छोटा टॉपिक जिसके ऊपर आप रिसर्च करोगे, क्योंकि अगर आप कोई बड़ा टॉपिक ले लोगे, तीन चार बिहेवियर आप ले लोगे, तो आप उन सबको डिटेल में स्टडी नहीं कर पाओगे, तो और आपकी रिसर्च बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो आपको एक नैरो डाउन करके छोटा सा टॉपिक लेना है, एक पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्ट करना है और फिर उसके ऊपर आपको रिसर्च करनी है। तो यहाँ पर जब आप ऑब्जर्वेशनल मेथड के थ्रू किसी भी बिहेवियर को स्टडी कर रहे हो तो आप किसी पर्टिकुलर बिहेवियर को सिलेक्ट कर लोगे, ठीक है। सेकेंडली, आप बिहेवियर को रिकॉर्ड भी कर सकते हो। रिकॉर्डिंग के टाइम, मतलब ऑब्जर्विंग के टाइम पे रिसर्चर जो है किसी बिहेवियर को रिकॉर्ड कर सकता है, उसकी फोटो ले सकता है, उसकी वीडियो बना सकता है, ताकि बाद में उसको बहुत ज़्यादा ईजी हो जाए उस बिहेवियर को समझने के लिए। And describing each activity in greater detail using shorthand और सिंबल्स फोटोग्राफ, और आप बहुत ही ईजिली किसी भी बिहेवियर को जो है एक्सप्लेन कर सकते हो। तो रिकॉर्डिंग भी जो है ऑब्जर्वेशन मेथड के थ्रू की जा सकती है। थर्ड है आपका एनालिसिस ऑफ डेटा। जब ऑब्जर्वेशन कंप्लीट हो जाएगा तो साइकोलॉजिस्ट ने जो भी सारा कुछ रिकॉर्ड किया हुआ है, जो भी सारा कुछ ऑब्जर्व किया हुआ है, वो उसको मीनिंग प्रोवाइड करेगा, वो उस डेटा को एनालाइज करेगा और एनालाइज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ में डेटा एनालिसिस करने के लिए भी आपको स्किल्स की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। अगर आपके पास में स्किल्स हैं तो आप अपने डेटा को बहुत अच्छे से जो है एनालाइज कर सकते हो और उसको एक मीनिंग प्रोवाइड कर सकते हो और फाइनली कंक्लूजन पर पहुंच सकते हो। तो ये होती है आपकी ऑब्जर्वेशनल मेथड। अब इसके कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे सबसे पहले naturalistic observation, then controlled observation, then non participant observation, participant observation. So basically इन चारों के क्या मीनिंग होते हैं उसको हम देखते हैं। देखो नाम से क्या सजेस्ट करा है, नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन यानी वो ऑब्जर्वेशन जिसे आप नेचुरलिस्टिक कंडीशन में करते हो। Like in this case the observer makes no effort to control और manipulate the situation for making an observation. मतलब यहाँ पर जो भी ऑब्जर्वर है, फॉर एग्जाम्पल आप ऑब्जर्वर हो, आप रिसर्च कर रहे हो, तो आप उसमें किसी तरह का कोई भी चेंज, कोई भी मैनिपुलेशन नहीं करोगे, जो चीज जैसी है उसको वहीं ऑब्जर्व करोगे। लाइक फॉर एग्जाम्पल आप रिसर्च करना चाह रहे हो कि जो बच्चे प्लेग्राउंड में जाते हैं खेलने वगैरह के लिए, आप उनके बिहेवियर को ऑब्जर्व करना चाह रहे हो, तो आप प्लेग्राउंड में जाओगे और वहां जाकर ही उनके बिहेवियर को ऑब्जर्व करोगे। So that is naturalistic condition में ही आप उसको ऑब्जर्व कर रहे हो। तो आप जैसे कोई ऑब्जर्वेशन स्कूल के स्टूडेंट्स के ऊपर करना चाह रहे हो या स्कूल के मैनेजमेंट या किसी भी चीज़ पर, तो आप स्कूल में ही जाकर उसको ऑब्जर्व करोगे, या हॉस्पिटल में जाके या डे केयर एथनिक जो भी क्लिनिक्स वगैरह सेंटर्स होते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सेकेंड है आपका controlled observation. Controlled observation, many times certain factors that determine behaviour are controlled by the people that are not the focus of their study. कभी-कभी क्या होता है, कुछ ऐसे बिहेवियर होते हैं जिसको इन्फ्लुएंस किया जाता है बाय अदर फैक्टर्स, ठीक है। लेकिन अगर हमको कुछ ऐसे बिहेवियर को, कुछ ऐसी चीज़ों को स्टडी करना है जिन्हें हम बाकी चीज़ों को कांस्टेंट रखना चाहते हैं, बाकी अदर फैक्टर्स को कांस्टेंट रखना चाहते हैं, तब हम उस तरह के ऑब्जर्वेशन को कंट्रोल्ड सेटिंग या लेबोरेटरी में करते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल इसमें क्या कहा जा रहा है कि कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो बिहेवियर को डिटरमाइन करते हैं, जो पीपल के बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं, लेकिन हम उन फैक्टर्स को स्टडी नहीं करना चाहते, हम सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल के ऊपर फोकस कर रहे हैं, तो उसको आप जो है लैब के अंदर ले जाके फिर उसके ऊपर आप ऑब्जर्वेशन करोगे। मतलब किसी तरह का बिहेवियर जिसे आप स्टडी करना चाहते हो, लेकिन वो कंट्रोल्ड सेटिंग में लैब के अंदर ज्यादा अच्छे से पॉसिबल हो पाएगा, तो उसके लिए आप वैसा फ्रेमवर्क क्रिएट करते हो, फिर वहां पर अपने पार्टिसिपेंट्स को लेकर आते हो और फिर उसके बाद में जो है ऑब्जर्वेशन के थ्रू रिसर्च कंडक्ट करते हो। नेक्स्ट है आपका non participant observation. Non participant observation जहां पर आप पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हो और फिर आप चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हो। लाइक फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने आपसे कहा कि आप प्लेग्राउंड में जाके बच्चों के बिहेवियर को ऑब्जर्व करना चाहते हो, तो उसमें आप जस्ट दूर खड़े हो और आप बच्चों के बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रहे हो, उसमें आप खुद प्लेग्राउंड में खेलने या रेफरी का काम करने नहीं लग जाओगे, है ना। मतलब आप जस्ट दूर खड़े होकर चीजों को ऑब्जर्व करोगे। So that is non participant observation, जब आप उसके पार्ट नहीं होते हो। नेक्स्ट है आपका पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन जहां पर ऑब्जर्वर खुद उस ग्रुप का पार्ट बन जाता है। लाइक फॉर एग्जांपल, अगर आप प्लेग्राउंड में गए हो बच्चों का बिहेवियर स्टडी करने, तो आप खुद भी बच्चों के साथ में खेलना स्टार्ट कर दो। तो उसमें सबसे पहला काम आपका ये होगा कि बच्चे आपको एक्स एक्सपेक्ट, एक्सेप्ट कर ले कि हाँ ये भी हमारा फ्रेंड है और ये कोई ऐसा रिसर्चर वगैरह नहीं है, और बहुत ही ईजिली आप उनके साथ में घुल मिल जाओ और फिर उसके बाद में बढ़िया खेलते वेलते रहो और साथ ही साथ में उनके बिहेवियर को भी ऑब्जर्व करते रहो। एंड एट द लास्ट आपने जो भी सारा कुछ ऑब्जर्व किया है आप उसको नोट डाउन करो। So that is your participant observation. इसमें सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि जिस भी ग्रुप को आप ऑब्जर्व कर रहे हो वो ग्रुप आपको अपना पार्ट मान ले, वो आपको ऐसे ना देखे कि आप ऑब्जर्वर हो, बल्कि वो आपको जस्ट अपने फ्रेंड की ही तरह देखे। सो ये जो है सारे पार्ट्स मतलब टाइप्स होते हैं आपके ऑब्जर्वेशनल रिसर्च के अंदर, and this was about your observational research. Clear है? आया समझ में कि ऑब्जर्वेशनल रिसर्च क्या होती है, कैसे करते हैं, कैसे बाकी रिसर्च से अलग होती है और साथ ही साथ में इसके क्या टाइप्स होते हैं।
अब बात करते हैं इसके एडवांटेजेस और लिमिटेशंस पे। So observational method enables the researcher to study people and their behaviour in a naturalistic situation as it occurs. Observational method में हम जो भी स्टडी करते हैं तो उसमें हमको नेचुरलिस्टिक एक्सप्लेनेशन मिलता है, मतलब हम वहाँ पर किसी तरह का कोई चेंज, कोई मैनिपुलेशन नहीं करते हैं, तो नेचुरलिस्टिक सिचुएशन में हमको बिहेवियर को ज़्यादा अच्छे से समझने में हेल्प करता है ऑब्जर्वेशनल मेथड। वहीं इसका लिमिटेशन ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग, लेबर कंज्यूमिंग है और साथ ही साथ में susceptible to the observers bias. इसमें एक तो आपका टाइम बहुत लगेगा ऑब्जर्वेशन में, क्योंकि जब वो बिहेवियर होगा तब आप उसको ऑब्जर्व कर पाओगे। दूसरी तरफ आपका मेहनत बहुत ज़्यादा लगने वाली है। एंड थर्डली हो सकता है आप ऑब्जर्व कर रहे हो, किसी तरह का बिहेवियर आपको दिख रहा है, अब वो हो सकता है वो बिहेवियर उस कारण से ना हुआ हो जिस कारण से आप उसको समझ लो, तो आपका अपना एक personal interpretation, personal point of view भी जो है उसके अंदर आ जाता है। तो ये भी इसकी लिमिटेशन है ऑब्जर्वेशनल मेथड की। Our observation is influenced by our values and beliefs about the person or the event, and it has also seen that because of our biases we may interpret things in a different way than what the participant may actually mean. अब क्योंकि अब हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं और हमारे अपना पॉइंट ऑफ व्यू, हमारे अपने आइडियाज, हमारी अपनी वैल्यूज को हम उसमें इंक्लूड कर लेते हैं, जिसकी वजह से शायद हम ऐसा समझ लेते हैं चीज को जैसी वो है नहीं। मतलब कि फॉर एग्जाम्पल कोई पर्सन जो है, आपने देखा कि प्लेग्राउंड में जो है आ, खेल चल रहा है, ओके, आपने देखा कि बच्चे जो हैं आपस में खेल रहे हैं, छोटे बच्चे हैं, ठीक है, अब वो आपस में खेल रहे हैं तो किसी बच्चे ने देखा कि यार ये मेरे फ्रेंड्स ना मेरे साथ में बहुत ही मतलब ऐसे ना मुझे खिला नहीं रहे हैं, बहुत देर हो गई है कि अब तो कुछ नाटक करना पड़ेगा ताकि ये लोग मुझे अपनी टीम में ले लें। तो उस बच्चे ने रोना स्टार्ट कर दिया। अब वो उसने रोना इसलिए स्टार्ट करा कि थोड़ा सा नाटक करने के लिए, है ना, कि अरे मैं रोना स्टार्ट कर देता हूँ तो ये लोग मुझे खिलाना स्टार्ट कर देंगे। और जैसे उसको उनने मतलब बच्चों ने बोल दिया कि हाँ आप भी हमारी टीम में आ जाओ, आप भी अब हमारे साथ में खेल सकते हो, तो बच्चा बड़ा खुश हो गया, ठीक है। अब ये केस, मतलब ये जो एक चीज हुई, तो ये जो फीलिंग आई, ये जो सारे इमोशंस वगैरह जो भी सारी चीजें थी वो उस बच्चे के माइंड के अंदर होती हैं। लेकिन ऑब्जर्वर ने इसको कैसे ऑब्जर्व किया कि बच्चे के रोने की वजह से जो मतलब वहां पर और दूसरे बच्चे खेल रहे थे उनने उसको भी अपनी टीम में पार्टिसिपेट कर लिया। तो यहाँ पर एक वो जो डिसेप्टिव टेक्निक यूज की गई बाय the child, उसको ऑब्जर्वर ने कहीं ना कहीं अनदेखा कर दिया, ठीक है, वो तो ऑब्जर्वर को पता ही नहीं है। तो इस तरीके से आप देख कुछ रहे हो लेकिन आप उसको समझ कुछ और सकते हो ऑब्जर्वेशनल मेथड में, तो इसीलिए ऑब्जर्वेशन का ये भी एक डिमेरिट होता है। And therefore the observer should record the behaviour as it happens and should not interpret the behaviour at the time of observation itself. तो इसीलिए ऑब्जर्वर को जो है बिहेवियर को रिकॉर्ड करना चाहिए जैसा भी वो हो रहा है, और फिर बाद में उसको जाके एनालाइज करना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसी टाइम पे किसी तरह के इंटरप्रिटेशन पे पहुंच जाओगे तो शायद वो सही नहीं होगा। क्लियर है ये भी आगे यहाँ तक समझ में। So this was all about your observational method. Second method है आपकी एक्सपेरिमेंटल मेथड। अब एक्सपेरिमेंटल मेथड किससे रिलेटेड है? एक्सपेरिमेंट्स से रिलेटेड है। And experiments are generally conducted To establish the cause and effect relationship between two sets of events or variables in a controlled setting. जहां पर आप कोई एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे होते हो दो वेरिएबल्स या दो इवेंट्स के बीच में, और ये सारी चीज कंट्रोल्ड सेटिंग या लैब के अंदर हो रही होती है कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को बिल्डअप करने के लिए। तो एक्सपेरिमेंटल मेथड पढ़ रहे हो तो उसमें ये चार चीजें लिख लो। एक क्या लिख लो, experiments, two variables, controlled setting, controlled setting, and finally cause effect relationship, cause effect relationship. तो जब भी एक्सपेरिमेंटल मेथड पढ़ो इन चीजों को ध्यान में रखना। अब इसी से आप पूरी मेथड को समझ सकते हो, एक्सपेरिमेंटल मेथड को। देखो इसमें दो वेरिएबल्स होते हैं। वेरिएबल्स जनरली क्या होते हैं, कोई भी ऐसा स्टिमुलस, कोई भी ऐसी चीज जिसमें आप किसी तरह का चेंज लेके आ सकते हो, जिसको आप मेजर कर सकते हो। तो दो वेरिएबल्स होंगे, एक ए वेरिएबल होगा, एक दो बी वेरिएबल होगा। और वेरिएबल दो तरह के होते हैं, एक इंडिपेंडेंट होता है, एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल में जैसे सपोज ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और ये डिपेंडेंट वेरिएबल है। ओके, इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो वेरिएबल होता है जिसमें आप किसी तरह का चेंज करते हो, किसी तरह का मैनिपुलेशन करते हो, और इस वेरिएबल में चेंज करने से आपको इफेक्ट कहाँ देखने को मिलता है, डिपेंडेंट वेरिएबल में। मतलब कारण क्या हो गया कि ए में जो चेंज किया था और इस कारण से बी में हमको इफेक्ट देखने को मिल रहा है, that is the cause effect relationship. और ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट आप करोगे ये आप करोगे कंट्रोल्ड सेटिंग के अंदर, यानी लैब के अंदर। सो ये होती है आपकी एक्सपेरिमेंटल मेथड। क्लियर है? आइए भी यहाँ पर समझ में। आप इसका सबसे अच्छा एग्जांपल जो आप ही की बुक में दिया गया था, जो एक स्टडी कंडक्ट की थी लैटिन एंड डार्ले ने, जिसमें वो क्या करते हैं, एक लैब जो है, मतलब एक लैब होता है उसमें तीन रूम्स बनाते हैं और उसमें जो है वो ये बोलते हैं कि हम एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, एक रिसर्च कर रहे हैं जिसमें कुछ स्टूडेंट्स की हमको हेल्प चाहिए होगी। तो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आ जाते हैं उनके पास में, तो वो बोलते हैं कि जस्ट आपको एक एक करके इन रूम्स में जाना है, मतलब एक एक करके आपको रूम्स के अंदर भेजा जाएगा और वहां पर एक क्वेश्चनायर दिया गया है, एक सेट ऑफ क्वेश्चन है, आपको उनको आंसर करना और आपको बाहर आ जाना है। तो देखा क्या जाता है कि सभी एक एक रूम में जाते हैं, लेकिन जो फर्स्ट रूम होता है उसमें आपको अकेले जाना है, क्वेश्चन पेपर को भरना है और बाहर आ जाना है। सेकेंड रूम में जब आप जाते हो तो आप देखते हो कि दो और लोग वहां पर ऑलरेडी प्रेजेंट हैं। थर्ड रूम में जब आप जाते हो तो आप देखते हो कि वहां दो और लोग ऑलरेडी प्रेजेंट है और उनने आपसे कहा है कि किसी भी कंडीशन में आपको रिएक्ट नहीं करना है। और फिर इसके बाद में धीरे धीरे करके स्मोक को जो है रूम्स में फिल किया जाता है और ये देखा जाता है कि जब आपके साथ में और लोग प्रेजेंट होते हैं तब, और जब आप अकेले होते हो तब, तो आप किसी भी इशू को कितना ज्यादा रिपोर्ट करते हो। तो ये देखा कि जिस रूम में, रूम वन में जहां पर स्टूडेंट्स अकेले जा रहे थे, वहां पर करीब 75% स्टूडेंट्स ने इस चीज को लेकर रिपोर्ट किया कि रूम के अंदर स्मोक फिल हो रही है।
सेकेंड रूम जहां पर दो और लोग थे, वहां पर लोगों ने ये सोचा कि अरे दो लोग और तो हैं तो फिर हमारे अकेले की रिपोर्ट करने से क्या होता है, तो वहां से सिर्फ हमको 38% रिपोर्ट्स देखने को मिली। और थर्ड रूम जहां पर यह कहा गया था कि आपको किसी भी कंडीशन में रिएक्ट नहीं करना है, वहां सिर्फ हमको 10% जो स्टूडेंट्स थे उन्हीं, उन्हीं, उन्होंने ही रिपोर्ट करी कि रूम के अंदर जो है स्मोक फिल हो रहा है। तो ये एक पूरी स्टडी कंडक्ट की जाती है, पूरी रिसर्च कंडक्ट की जाती है और ये लैब के अंदर होती है, that is controlled setting के अंदर होती है। और इसमें ये देखा जाता है, कॉज क्या है इसमें, कॉज ये है कि जब और लोग आपके साथ में प्रेजेंट हैं तो आप रिएक्ट करोगे या नहीं करोगे। तो इफेक्ट क्या देखने को मिला कि जहां पर लोग ऑलरेडी प्रेजेंट थे वहां से कम रिपोर्ट्स आती हैं स्मोक को लेकर, ठीक है। और साथ ही साथ में कॉज को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि कारण ये है कि स्मोक को जो है रूम के अंदर फिल किया जा रहा है, जिसकी वजह से लोग बाहर आके रिपोर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है यहाँ पर, जहां पर आपने लोगों को रूम के अंदर ऑलरेडी बिठा के रखा हुआ है, that is room B and room C. लेकिन जो रूम ए है जहां पर स्टूडेंट अकेले जा रहा है, वहां से रिपोर्ट्स हमको ज्यादा देखने को मिलती है। रिपोर्ट किस बात की कि रूम के अंदर जो स्मोक है वो फिलअप हो रही है। तो इसका इफेक्ट हमको क्या देखने को मिला कि जब आप अकेले होते हो तब आप चीजों को लेके ज्यादा रिएक्ट करते हो, लेकिन जब आप किसी के साथ में होते हो, आप ग्रुप में होते हो, तब आप कम रिपोर्टिंग करते हो, मतलब तब आपका बिहेवियर जो है वो इन्फ्लुएंस हो जाता है। तो ये यहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को देखा गया कंट्रोल्ड सेटिंग के अंदर, और दो वेरिएबल, दो इवेंट्स भी मैंने आपको बता दिए एंड एक्सपेरिमेंट भी कंडक्ट किया गया। So that is your experimental method. Meaning I hope so clear हो गया होगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड जो भी पॉइंट्स है उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। मतलब मीनिंग तो क्लियर हो गया कि क्या होता है, एक्सप्लेन तो मैंने आपको पहले भी किया था, बट और क्या पॉइंट्स इसके अंदर आ सकते हैं उसको देखते हैं, ठीक है। So experimental method is carefully, मैं जस्ट आपको एक रीड करके बता रही हूं ताकि कोई भी पॉइंट मिस ना हो, आपको ध्यान से सुनना है, okay. Experimental method is carefully regulated procedure in which changes are made in one factor and its effect is studied on another factor while keeping other factors constant. इसमें बाकी चीजों को कांस्टेंट रखा जाता है, बस दो चीजों के ऊपर ही फोकस किया जाता है, जहां एक में आप चेंज करते हो और इसका इफेक्ट आपको दूसरे में देखने को मिलता है और बाकी चीजें कांस्टेंट। अब बाकी चीजें कांस्टेंट, जैसे इस एक एग्जाम्पल में हम देखें तो यहाँ पर रूम्स के साइज बिल्कुल एक रखे गए थे, यहाँ पर जो है मतलब सबको रैंडमली भेजा जा रहा था ताकि किसी को भी ऐसा ना लगे कि किसी तरह का जो है मतलब कोई डिसेप्शन या कोई भी चीज यूज की जा रही है, तो वो एक चीज थी। ऐसा नहीं था कि किसी एक रूम में हमने सिर्फ फीमेल्स को ही भेजा, ऐसा नहीं था कि किसी एक रूम में हमने सिर्फ मेल्स को ही भेजा। तो ये सारी चीजें जो है बिल्कुल हमने कांस्टेंट रखी थी और बाकी चीजों के ऊपर हमने फोकस भी नहीं किया था। Now the concept of variable की हम बात करें तो डेफिनेशन क्या है, एनी स्टिमुलस और event which varies, that is different values and can be measured as a variable.
कोई भी स्टिमुलस, कोई भी इवेंट जिसमें आप चेंज ला सकते हो, जिसकी वैल्यूज को आप चेंज कर सकते हो, जिसको आप मेजर कर सकते हो, that is your variable. And an object is not a variable but its attributes are. कोई ऑब्जेक्ट वेरिएबल नहीं होता है। लाइक फॉर एग्जांपल ये पेन है तो आप बोलो कि ये एक पेन है तो मतलब ये भी इसको आप मेजर कर सकते हो तो मतलब ये वेरिएबल है, नहीं, बल्कि इसकी क्वालिटीज, इसके जो एट्रीब्यूट्स होंगे। लाइक फॉर एग्जाम्पल मार्केट में ऐसे ही और भी ढेर सारे पेन होंगे जो डिफरेंट शेड्स में होंगे, डिफरेंट साइज में होंगे, डिफरेंट डिजाइन में होंगे। So that is variables. Okay, ये चीज हमेशा ध्यान रखना कि वेरिएबल कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं होता है, बल्कि ऑब्जेक्ट की क्वालिटीज उसके वेरिएबल्स होती हैं। Thus the variation can be in quality और क्वांटिटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स और इवेंट्स। तो इसीलिए जब आप वेरिएशन करोगे, जब आप चेंज करोगे, जब आप मैनिपुलेशन करोगे किसी वेरि-, अ, किसी भी वेरिएबल में, तो आप उसकी क्वालिटी में भी कर सकते हो, आप उसकी क्वांटिटी में भी कर सकते हो, आप 4 से 5 भी कर सकते हो। और अगर आप जैसे देख रहे हो कि यहाँ पर क्वालिटी की हम बात करें तो उसकी आप क्वालिटी में भी चेंजेस कर सकते हो, उसके एट्रीब्यूट्स में भी चेंजेस कर सकते हो। अब जनरली दो तरह के वेरिएबल्स होते हैं, एक आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, क्या बताया मैंने आपको इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में, ऐसा वेरिएबल जिसे आप मैनिपुलेट कर सकते हो, और its strength varied by the researcher in the experiment. It is the effect of this change in the variable which the researcher wants to observe in the study. तो ये होता है आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल जिसमें चेंज किया जाता है। ये सब नोट कर लेना मेरे साथ साथ में, ठीक है, जो भी बोल रही हूँ, जो भी बता रही हूँ। लाइक एग्जांपल आप लिखो इंडिपेंडेंट वेरिएबल लिखा आपने, इंडिपेंडेंट वेरिएबल ये लिखा आपने, और इसके सामने आप लिख दो कि चेंजेस कैन बी डन। बस ये बिल्कुल सिंपलेस्ट लैंग्वेज में, ठीक है, ऐसे लिख दिया और फिर बाद में लिख दिया dependent variable where no changes can be done. So ये आपको एक डिफरेंस भी समझ में आ जाएगा और याद भी हो जाएगा। और जैसे मैंने आपको बार बार बोला है कि लिखने से ज्यादा याद होता है, ठीक है। नेक्स्ट है डिपेंडेंट वेरिएबल। तो डिपेंडेंट वेरिएबल वो जहां पर आ, किसी तरह का इफेक्ट इंडिपेंडेंट वेरिएबल की तरह नहीं किया जाता, किसी तरह का चेंज नहीं किया जाता है और रिसर्चर जो है इसी फिनोमेना को एक्सप्लेन करना चाहता है। The dependent variable, independent variable is the cause and dependent variable is the effect in an experimental situation, and these both are interdependent. बिना independent variable के dependent variable का कोई सेंस नहीं है, बिना dependent variable के independent variable का कोई सेंस नहीं है, तो दोनों एक दूसरे पर ही dependent हैं। However, there are many other relevant or extraneous, extraneous variables that influence the dependent variable, but the researcher may not be interested in examining the effects. तो मतलब वो ये बोल रहे हैं कि इन दो वेरिएबल के अलावा और भी ढेर सारे वेरिएबल्स होते हैं, बट क्योंकि वो हमारी स्टडी में रेलिवेंट नहीं है इसलिए हम उसको नहीं पढ़ते हैं, इसलिए हम उसको कांस्टेंट रखते हैं, ठीक है, और इनको कंट्रोल किया जा सकता है। किनको, जो आपके एक्सट्रीनियस वेरिएबल्स हैं उनको, जो उसके अलावा हमारे दो इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल के अलावा जितने भी चीजें प्रेजेंट होती हैं हम उसको कांस्टेंट रखते हैं।
All relevant variables in experimental studies that might influence the dependent variable need to be controlled. और इसके साथ में जितने भी ऐसे वेरिएबल्स हैं जो हमारे लिए यूजफुल नहीं है उसको हमको कंट्रोल करके रखना पड़ता है। लाइक फॉर एग्जांपल, आप एक स्टडी कंडक्ट कर रहे हो जिसमें आप ये देख रहे हो कि किसी फुटबॉल मैच में एक प्लेयर की परफॉर्मेंस पर क्या अफेक्ट पड़ता है जब उसको ऑडियंस चीयर करती है। ठीक है, तो एक तरफ क्या हो गया आपका, एक तरफ हो गई आपकी ऑडियंस और दूसरी तरफ हो गया आपके प्लेयर का परफॉर्मेंस। ओके, सो हम इसमें क्या देख रहे हैं कि जब ऑडियंस चीयर करेगी तो प्लेयर की परफॉर्मेंस पर क्या अफेक्ट पड़ेगा। तो ये क्या हो गया, ये हो गया इंडिपेंडेंट वेरिएबल और ये क्या हो गया डिपेंडेंट वेरिएबल, क्योंकि प्लेयर की परफॉर्मेंस डिपेंड कर रही है ऑडियंस के चीयर करने पर। जब सपोज ऑडियंस बहुत ज़्यादा चीयर करती है तो प्लेयर बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है, और जब ऑडियंस चीयर नहीं करती है तो प्लेयर की परफॉर्मेंस कम हो जाती है। तो ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये डिपेंडेंट वेरिएबल। अब इसके अलावा प्लेयर थका हुआ था या फिर ऑडियंस को बहुत ज़्यादा जो है मतलब मज़ा नहीं आ रहा था, या मतलब ऑडियंस की तो बात ही मत करो, प्लेयर को अगर हम देखें कि प्लेयर शायद दिन भर से बहुत ज़्यादा थक चुका था, प्लेयर के अंदर एनर्जी नहीं बची थी, या प्लेयर बीमार था इसलिए वो ऐसा परफॉर्म कर रहा था, ये चीज़ों को हम कांस्टेंट रखेंगे क्योंकि हमारा फोकस बस दो चीज़ों के ऊपर है, ऑडियंस का चीयर करना और प्लेयर की परफॉर्मेंस। तो वो होते हैं आपके एक्सट्रेनियस वेरिएबल्स जिनको हमको कॉन्स्टेंट रखना पड़ता है। अब कौन कौन से वेरिएबल्स होते हैं? सो एक होता है ऑर्गेनिज्मिक वेरिएबल्स। ऑर्गेनिज्मिक वेरिएबल्स जो आपके पर्सन से रिलेटेड है, लाइक फॉर एग्जांपल आप बहुत ही एंजाइटी में थे, आप बहुत ही स्ट्रेसफुल कंडीशन में थे, या आप बहुत ही इंटेलिजेंट थे, आपकी पर्सनालिटी, ये सारी चीजें होती हैं ऑर्गेनिज्मिक वेरिएबल्स। सिचुएशनल या एनवायरमेंटल वेरिएबल्स ये होते हैं कि जैसे, जैसे हम इसका एक एग्जांपल लें तो मान लो जब प्लेयर, अ, बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहा था बट एकदम से टेम्परेचर बढ़ गया, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ गया, बहुत ज़्यादा गर्मी होने लग गई जो है आपके मतलब वो ग्राउंड पे बहुत तेज गर्मी पड़ने लगी, तो इन चीज़ों को हम कांस्टेंट रखेंगे। ठीक है, ये होते हैं आपके सिचुएशनल या एनवायरमेंटल वेरिएबल्स। थर्ड होता है आपका सीक्वेंशियल वेरिएबल। सीक्वेंशियल वेरिएबल्स का मतलब कि मान लो जो मैच होना था, ये फुटबॉल का मैच, ये 5 पीएम पर होने वाला था और इसके पहले, अ, जस्ट सपोज मॉर्निंग 7 एएम प्लेयर का कोई मैच था जो 12 पीएम खत्म हुआ है, फिर उसने two to four, two P M to four P M एक और कोई सा मैच अटेंड किया और फिर उसका 5 पी एम पर मैच था, तो कहीं ना कहीं वो इन सारी चीज़ों में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा थक चुका था। तो इस एक चीज़ को भी हम कांस्टेंट रखेंगे, ये जो सीक्वेंस वाली चीज़ें हैं इसको भी हम कांस्टेंट रखेंगे। और जनरली एक्सपेरिमेंटल मेथड में इस सीक्वेंस अफेक्ट को खत्म करने की कोशिश की जाती है बाय काउंटर बैलेंसिंग टेक्निक, जहां पर आप इन इवेंट्स को काउंटर बैलेंस कर सकते हो, जहां पर आप उसका सीक्वेंस चेंज कर सकते हो। ठीक है, so the sequence related variables assume significance when the participants in experiments are required to be tested in several conditions, and exposure to many conditions may result in experimental fatigue or practice effects, which may influence the results of the study and make the interpretations of the findings difficult.
तो मतलब वही है कि अगर बहुत सारी जो है सीक्वेंसेस में काम चलता रहेगा तो उससे एक्सपेरिमेंटल फटीग हो जाएगा और इन सारी चीज़ों के थ्रू हमारे एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट होगा, जो इंटरप्रिटेशन होगा, उसको हमें करेक्टली फॉर्म करना बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। तो अब आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो इन सारे वेरिएबल्स को? So the experimenters use several control techniques to control relevant variables, like some of these are To minimize external extraneous variables, the best way is to eliminate them from the experimental setting. But elimination is not always possible. So in such cases, one should be made effort should be made to hold them constant so that the effect remains the same throughout the experiment. तो मतलब ये कि सबसे अच्छा तरीका है कि ये सारे जो एक्स्ट्रा वेरिएबल्स होते हैं हमारी स्टडी में हम उनको हटा दें, बट हटाना मुश्किल होता है तो इसलिए हम उनको कांस्टेंट रखते हैं ताकि उसका इफेक्ट हमारी स्टडी पर ना हो। जैसे मैंने आपसे कहा कि just suppose for example temperature बहुत ज्यादा बढ़ गया और जो प्लेयर था उसकी परफॉर्मेंस पर अफेक्ट करने लग गया, उसको बहुत गर्मी होने लगी, बहुत ही जो है इरिटेशन होने लग गई, तो हम उन चीजों को कांस्टेंट रखेंगे, हम उन चीजों पर जो है बिल्कुल इतना ज्यादा उसको कम ज्यादा करने की कोशिश नहीं करेंगे, हम उसको कांस्टेंट रखेंगे तो हमारे रिजल्ट्स भी जो हैं वो बस दो वेरिएबल से ही अफेक्ट होंगे, that is independent and dependent. बाकी जितने हैं वो सारे के हम सारे कांस्टेंट रखेंगे और उसके लिए हम काउंटर बैलेंसिंग टेक्निक भी यूज करते हैं जिसके थ्रू हम ये सीक्वेंस इफेक्ट को जो है कम कर सकते हैं। क्लियर है ये भी आगे यहाँ पर समझ में। अब देखो एक होता है आपका एक्सपेरिमेंटल ग्रुप और एक होता है आपका कंट्रोल ग्रुप। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि थ्री रूम्स हैं, ओके, वो जो लैब में एक्सपेरिमेंट चल रहा है बाय लेटिन एंड डार्ले, उसमें A B C three room है और हमने देखा कि ये जो ए रूम है इसमें कोई चेंज नहीं किया गया, इसमें जस्ट जो भी स्टूडेंट है वो अंदर जाएगा, फॉर्म फिल करेगा एंड then बाहर आ जाएगा। लेकिन जब हमने देखा बी रूम में दो और लोग ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, सी रूम में दो और लोग ऑलरेडी प्रेजेंट हैं और कह रहे हैं कि आपको रिएक्ट नहीं करना है, तो मतलब इन दोनों रूम्स में आपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए हुए हैं ऑलरेडी। सो ये दोनों हो जाएँगे आपके एक्सपेरिमेंटल ग्रुप जिसमें आपने किसी तरह का कोई मैनिपुलेशन किया हुआ है, बट ये जो है जहाँ पर किसी तरह का कोई चेंज नहीं किया है that will be your control group. तो एक्सपेरिमेंटल मेथड जब हम करते हैं तो उसमें एक, आपका एक्सपेरिमेंटल और कंट्रोल दोनों ही ग्रुप होते हैं। एक्सपेरिमेंटल ग्रुप जहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल मैनिपुलेशन जो है की गई है। Control group is comparison group that is treated like the experimental group but the manipulated variable is absent in it. तो जैसे कि आपके ये दोनों रूम है, सेम वैसे ही ये भी रूम है, बस डिफरेंस इतना है कि इन दोनों में चेंजेस किए गए हैं इसलिए हम इसको एक्सपेरिमेंटल ग्रुप बोल रहे हैं और इसमें कोई चेंज नहीं किया गया है इसलिए ये हो जाता है आपका control group. So in an experiment except for the experimental manipulation Other conditions are kept constant for experimental and control groups. तो इसके साथ में जब आप एक्सपेरिमेंट करते हो तो आपको एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, कंट्रोल ग्रुप को फाइंड करना होता है, इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल को फाइंड करना होता है, और इसी के साथ में बाकी जो दूसरे वेरिएबल्स होते हैं उनको कांस्टेंट रखना होता है, ठीक है। और एक्सपेरिमेंटल मैनिपुलेशन के अलावा बाकी और कंडीशंस भी जो होती हैं उसको भी आपको कांस्टेंट रखना है एक्सपेरिमेंटल और कंट्रोल ग्रुप के लिए। जैसे one attempts to control all those relevant variables which can influence the dependent variable. तो जैसे कि हमने बोला कि ऐसा कुछ भी नहीं किया गया था कि तीनों में से किसी एक रूम में हमने सिर्फ फीमेल को भेजा या ए रूम में हमने सिर्फ और सिर्फ फीमेल्स को भेजा तो शायद हमको वहां से जो है रिपोर्ट्स ज़्यादा मिल रही हैं, लेकिन बाकी जो दो रूम्स थे उसमें हमने सिर्फ मेल्स को भेजा, या उन दो ग्रुप्स में हमने सिर्फ मेल्स को भेजा और ये वाले रूम में हमने सिर्फ फीमेल्स को भेजा। तो ये सारी चीज़ें हमको नहीं करनी है। अगर ऐसे सारे जो मतलब मैनिपुलेशंस चलते रहेंगे, ऐसे सारे बाकी वेरिएबल्स काम करते रहेंगे, तो हम हमारे एग्जैक्ट कंक्रीट रिजल्ट पर नहीं पहुंच पाएंगे एक्सपेरिमेंटल मेथड के थ्रू। तो ये सारी बातें हमको क्या करनी पड़ती है, ध्यान में रखनी पड़ती है। क्लियर है? ये भी आ गया यहाँ तक समझ में। Now let's see types of experiments. अब कितने तरह के एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, तो सबसे पहले होता है फील्ड एक्सपेरिमेंट। अब देखो आप सोचोगे कि फील्ड एक्सपेरिमेंट कैसे हो सकता है, एक्सपेरिमेंटल मेथड तो हमेशा कंट्रोल्ड सेटिंग के अंदर होती है। कंट्रोल्ड सेटिंग के अंदर होती है मतलब लैब में होती है, है ना, ये एक चीज हमने पढ़ी थी। बट देखो, if a researcher wants to know to have high generalizability or to conduct studies which are not possible in the laboratory setting, he or she may conduct a field experiment. अब अगर हमको कोई मेथड मतलब एक्सपेरिमेंटल मेथड को यूज करते हुए कोई स्टडी कंडक्ट करनी है तो आप जनरली क्या करोगे, लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट करोगे। बट जस्ट सपोज कोई ऐसी चीज है जहां पर हम जो है मतलब लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते, उसके लिए हमको फील्ड पर ही जाना होगा और वहीं हमको इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल में कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को समझना है, तब एक रिसर्चर फील्ड एक्सपेरिमेंट करता है। क्या करता है? फील्ड एक्सपेरिमेंट करता है। So for example, a researcher may want to know which method would lead to better learning among students, lecture or demonstration method. So for this reason, a researcher may prefer to conduct an experiment in the school. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल रिसर्चर है और उसको ये पता करना है कि बच्चे लर्निंग मेथड से या डेमोन्स्ट्रेशन की मेथड से कौन सी मेथड से ज़्यादा अच्छे से चीज़ों को समझ पाते हैं, तो उसको ये एक्सपेरिमेंट स्कूल जाके ही करना होगा। क्योंकि अगर आप बच्चों को कहीं और दूसरी लैब सेटिंग में लेकर जाओगे तो उनका एक माइंडसेट चेंज हो जाएगा। दे विल बी लाइक कि हाँ यहाँ पर कुछ हो रहा है। तो जब आपको पता चल जाता है कि कोई आपको नोटिस कर रहा है या आपके ऊपर किसी तरह का कोई एक्सपेरिमेंट हो रहा है, तब आप अपने नेचुरल वे में बिहेव नहीं करते हो, थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस आपके ऊपर आ ही जाता है चीजों का। तो इसीलिए यहाँ पर जो रिसर्चर होगा उसको जो है स्कूल के अंदर जाकर ही रिसर्च करनी पड़ेगी। So that is called field experiment. और यहाँ पर हम इसे एक्सपेरिमेंट क्यों कह रहे हैं, क्योंकि देखो आप यहाँ पर दो वेरिएबल प्रेजेंट हैं। कैसे? Better learning among students through lecture और डेमोन्स्ट्रेशन। तो मतलब बच्चे किस तरह से सीखते हैं, students understanding of concept, student understanding of concept, ये आपका हो गया डिपेंडेंट वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल है लर्निंग या डेमोन्स्ट्रेशन की मेथड, कि अगर आप लर्निंग के थ्रू या डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू बच्चे को पढ़ा रहे हो तो डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी कंसेप्ट को समझता है। तो ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया और ये डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया। तो यहाँ पर दो वेरिएबल्स प्रेजेंट हैं, इसलिए हम इसको एक्सपेरिमेंटल मेथड बोल रहे हैं। एंड the researcher में select two groups of participants. तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि रिसर्चर स्कूल में जाए, रिसर्च कंडक्ट करे और दो ग्रुप्स बनाए। एक ग्रुप में बच्चों को लर्निंग के थ्रू जो है सिखाया जाता है, दूसरे ग्रुप में डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू सिखाया जाता है, और फिर देखा जाएगा कि कौन से ज्यादा मेथड जो है वो रेलिवेंट है, लर्निंग की या डेमोन्स्ट्रेशन की। So in such type of experiments control over relevant variables is less than laboratory experiment. But देखो इसका एक बस एक डीमेरिट होता है, वो ये होता है कि पहली चीज तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम लग जाता है, और दूसरी चीज में इसमें मेहनत भी ज्यादा लगती है, एक्सपेंसिव भी है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप स्कूल के अंदर जाके इस तरह की रिसर्च करोगे तो जो बाकी दूसरे वेरिएबल्स होते हैं, जिसे हम एक्सट्रानियस वेरिएबल्स बोलते हैं, उसको कंट्रोल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। लैब में तो आप इजीली कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन जब आप फील्ड पर हो तब आप उसको इजीली कंट्रोल नहीं कर सकते। तो ये जस्ट एक इसका डीमेरिट है। तो एक्सपेरिमेंटल मेथड हमेशा कंट्रोल्ड सेटिंग में ही होगी, हमेशा दो वेरिएबल्स ही होंगे। बट अगर कोई ऐसे रिसर्च है जहां पर लैब में पॉसिबिलिटी नहीं है उसको कंडक्ट करने की, तब हम फील्ड पर जाते हैं। क्लियर है? Then next है आपके क्वासी एक्सपेरिमेंट्स। क्वासी एक्सपेरिमेंट्स में क्या होता है कि बहुत बार ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जिसको आप लैब में मैनिपुलेट नहीं कर सकते। लाइक जैसे आपको स्टडी करना है कि किसी पर्टिकुलर एरिया में अर्थक्वेक आया था और बच्चों ने, कुछ बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खो दिया, सो उसके बाद में जो है उनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ा इन चीज़ों का, आप इस एक चीज़ को स्टडी करना चाहते हो। तो अब आप अर्थक्वेक जैसी कंडीशन को लैब में तो क्रिएट नहीं कर सकते हो, ना ही लेबोरेटरी के अंदर जो है ऐसी कंडीशन को क्रिएट नहीं कर सकते, वो तो एग्जैक्टली उनके साथ में हुआ है नेचुरली, और फिर उसके बाद में आप उसको स्टडी करना चाहते हो। So that is something as if kind of condition कि in such situations the researcher adopts the method of quasi, the Latin word meaning as if experimentation, मतलब जो चीज जैसी है हम उसको वैसा ही स्टडी करते हैं। तो यहां पर हमने देखा कि due to earthquake, due to Earthquake, children और they lost their parents, they lost their parents, ये एक चीज हो गई। तो इसका इफेक्ट जो है उनके ऊपर क्या रहा, इसका जो इफेक्ट है वो बच्चों के ऊपर क्या रहा, तो ये एक चीज आप देख रहे हो। अब यहाँ पर ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और ये डिपेंडेंट वेरिएबल आपका हो जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है, डिपेंडेंट वेरिएबल हो जाता है। बस इसमें एक चीज है, एक चीज ये है कि यहाँ पर हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल में खुद से कोई चेंज नहीं कर रहे हैं, ये ऑलरेडी चीज हुई है, ठीक है, ये चीज, ये मैनिपुलेशन ऑलरेडी हुआ है बाय द नेचर, तो यहाँ पर हमने कोई चेंज नहीं किया बट इफेक्ट हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये कारण है, ये कॉज है और इस कॉज का इफेक्ट हमको यहाँ देखने को मिल रहा है। तो बहुत बार क्या होता है कि कोरिलेशनल रिसर्च में भी कंफ्यूजन होती है। जैसे हमने जब कोरिलेशनल पढ़ा था तो कोरिलेशन रिसर्च में भी दो वेरिएबल्स होते हैं और आप उन दोनों के बीच की रिलेशनशिप को समझते हो बिना किसी मैनिपुलेशन के। अब यहां भी कोई मैनिपुलेशन नहीं हो रहा है क्वासी में, तो इसमें भी कंफ्यूजन हो जाता है कि कहीं क्वासी और कोरिलेशनल सेम तो नहीं है। बट आप देखो कि क्वासी में जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो कॉज है, वो चीज ऑलरेडी हुई है, ठीक है। तो एक जो डिस्टिंक्शन है कोरिलेशनल और एक्सपेरिमेंटल मेथड का, उसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कोरिलेशनल को अभी हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे। सो, तो इस तरीके से ये आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये आपका कॉज हो गया और इसका इफेक्ट हमको यहाँ देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से क्वासी एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो किए जाते हैं। In such type of experiments the independent variable is selected rather than varied और मैनिपुलेटेड बाय द एक्सपेरिमेंटर। ये है इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इस तरह के एक्सपेरिमेंट में हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल को खुद से ढूंढते हैं, है ना, मतलब हम उसमें किसी तरह का कोई चेंज नहीं करते, हम ऐसी चीज को लेते हैं जो ऑलरेडी हो चुकी है। जैसे मैंने आपसे यहाँ पर कहा कि ये जो कॉज है ये ऑलरेडी हुआ है, इसमें हमने कोई चेंज नहीं किया, हम अर्थक्वेक लेकर नहीं आए थे, है ना, और ना ही हमने किसी के पेरेंट्स को मार दिया है, ठीक है। तो वो चीज नेचुरली हुई है, नेचुरली वो कारण है, नेचुरल कॉज है और जिसका इफेक्ट हमको यहाँ देखने को मिल रहा है। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल को जस्ट सिलेक्ट किया जाता है, ना कि उसको मैनिपुलेट या एक्सपेरिमेंट उसके ऊपर किया जाता है। क्लियर है ये भी आगे यहां तक समझ में। So Uh, for example, in the experimental group, we can have children who lost their parents and in the earthquake, and in the control group, children who experienced the earthquake but did not lo- lose their parents. अब इसमें एक और तरीके से देखो किया जा सकता है। एक हमने एक्सपेरिमेंटल ग्रुप बनाया और एक हमने कंट्रोल ग्रुप बनाया। एक्सपेरिमेंटल ग्रुप में हमने उन बच्चों को रखा जिन्होंने अपने पेरेंट्स को खो दिया था, और कंट्रोल ग्रुप में हमने उन बच्चों को रखा जिन्होंने अर्थक्वेक को फेस तो किया था बट उन्होंने अपने पेरेंट्स को नहीं खोया, उनके पेरेंट्स आज भी उनके साथ में हैं। So a quasi experiment attempts to manipulate an independent variable in a natural setting using naturally occurring groups to form an experimental and control groups. तो यहाँ पर जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल था वो क्या था?
कि अर्थक्वेक आया है किसी पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है, और फिर हम देख रहे हैं उस पर बच्चों पर क्या अफेक्ट पड़ा है। तो हमने दो ग्रुप्स ले लिए, एक हमने वो ग्रुप ले लिया जहां पर बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खोया था और दूसरा हमने वो ग्रुप ले लिया जहां पर बच्चों ने अपने पेरेंट्स को नहीं खोया था। ओके, सो इस तरह से हमने ऐसे करके फिर स्टडी को जो है हम कंडक्ट करेंगे और इस कॉज के साथ में इफेक्ट को हम स्टडी करेंगे। सो that is हम कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को बिल्डअप करेंगे। क्लियर है ये भी आगे यहाँ तक समझ में? सो आई होप सो कि अभी तक जितना भी पढ़ रहे हैं, जितने भी दोनों मेथड्स को भी हमने स्टडी किया, सो वो सारा कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा और डाउट नहीं होगा, है ना। सो ऑलरेडी मतलब हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, बट जस्ट एक रिविजन हम कर रहे हैं तो वो आपको क्या और अच्छे से चीजों को कनेक्ट कर देगा, सारी चीजों को। अभी क्या कर रहे थे कि अलग अलग टुकड़े में हम पढ़ रहे थे ना, चीजों को टॉपिक वाइज पढ़ रहे थे, अलग अलग टॉपिक्स को करके पढ़ रहे थे, बट अब क्या है पूरे चैप्टर को साथ में पढ़ रहे हैं तो सारी चीजें एक दूसरे से रिलेट हो जाएंगी। तो इसीलिए आपको क्या करना है, ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से समझना है सारे टॉपिक्स को और आराम से पढ़ना है। ओके, जल्दबाजी नहीं करेंगे, नहीं तो क्या होता है ना कुछ टॉपिक्स कुछ चीजें स्किप हो जाती हैं, तो इसलिए आराम से पढ़ना है, आराम से सुनना है। और अभी तक भी अगर कोई भी चीज है, कोई भी आ, किसी वर्ड में भी डाउट है ना, तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि हमको ये एक चीज समझ में नहीं आई है। और साथ ही साथ में क्या बनाना है मेरे साथ में, जल्दी से बताओ क्या बनाना है, नोट्स बनाना है। अच्छा देखो, नोट्स बनाने का तो मैं हमेशा बोलती हूँ कि आपको नोट्स बनाना चाहिए, आपको ऐसा करना चाहिए, एंड शायद कुछ बच्चे सुनते भी होंगे, है ना। आ, मतलब शायद ही बोलूंगी क्योंकि मुझे अभी पता नहीं है ना कि आप लोग कितना सुनते हो कितना नहीं सुनते हो, तो इसीलिए मैं ऐसा चाहती हूँ कि जो भी नोट्स बनाता है, जो भी मेरी बात को सुन के नोट्स बनाता है, या अगर पहले से भी बनाता हुआ आ रहा है, मतलब ऑलरेडी उसकी ये हैबिट बनी हुई है नोट्स बनाने की, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि हाँ हम नोट्स बनाते हैं, ठीक है। तो मुझे पता चलेगा कि कितने सारे स्टूडेंट जो हैं वो मेरे साथ में जुड़े हुए हैं और मेरी बात को मानते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप बिल्डअप हो गया है ना। अब देखो Psychology के स्टूडेंट्स हो तो इतनी चीजों को ध्यान में रखो, ठीक है। अब चलो, अब हम आ जाते हैं एक्सपेरिमेंटल मेथड की लिमिटेशंस के ऊपर। एक्सपेरिमेंटल मेथड जो है वो कंट्रोल्ड लेबोरेटरी सिचुएशन में ही की जाती है। अगर हम बात करें क्वासी या हम बात करें फील्ड एक्सपेरिमेंट्स की, तो वो बहुत ही अ, मतलब ऐसी कंडीशंस में होती है कि जहां पर लैब में पॉसिबल ही नहीं है, तो फिर वो वहां पर होंगी। अदरवाइज जितनी भी सारी चीजें हैं अगर वो पॉसिबल है लैब के अंदर होना, तो उसको हम कंट्रोल्ड सेटिंग में ही हमेशा करते हैं। और जब हम किसी भी एक्सपेरिमेंट को कंट्रोल्ड सेटिंग में करते हैं तो उसके ऊपर जो आउटसाइड वर्ल्ड का इन्फ्लुएंस है हम उसको नहीं देख पाते। तो ये एक इसका डिमेरिट है कि आउटसाइड वर्ल्ड जो है उसमें जो सिचुएशंस एग्जिस्ट करती हैं वो चीजें हमको एक्सपेरिमेंट में देखने को नहीं मिलती। And the result of experiments have low external validity. या जो भी एक्सपेरिमेंट करके आपको कंक्लूजन मिला है, जिस भी रिजल्ट पर आप पहुंचे हो, आप उसको रियल लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते आप उसको रियल लाइफ में इंप्लीमेंट क्योंकि वो एक चीज आपने लैब के अंदर करी थी। जब आप रियल लाइफ में आओगे तो उसके अलावा बहुत सारी चीजें होंगी। जैसे हम बोलते हैं ना कि डेटा Is not independent entity. Data जो होता है वो इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं है, वो आपके सोशल, एनवायरमेंटल, फिजिकल, पॉलिटिकल हर एक चीज से रिलेटेड होता है। तो जब आप किसी चीज को रियल लाइफ में करोगे तो वो अलग होगी, लेकिन आप उसको लैब में जाके करोगे तो वो शायद अलग होने वाली है। Okay, Second, it is not feasible to study a particular problem experimentally. Like for example, जैसे अब कुछ ऐसी चीजें हैं ना जिसको आप एक्सपेरिमेंटल मेथड में कर ही नहीं सकते। अब जैसे आपको देखना है कि कोई एक्सपेरिमेंट आपको ऐसा कंडक्ट करना है कि अगर बच्चों के अंदर न्यूट्रिशन की कमी होती है तो क्या ये उस उनके इंटेलिजेंस लेवल को अफेक्ट करता है। अब आपको ऐसा एक्सपेरिमेंट करना है तो ऐसा तो है नहीं कि आप बच्चों को लैब में लेकर आओगे और पाँच दस दिन तक उनको भूखा रखोगे और फिर देखोगे कि अब इनका दिमाग जो है वो काम करता है या नहीं करता है। सो दैट्स नॉट फीजिबल, है ना। तो इसीलिए कुछ ऐसी चीजें हैं जिसको आप लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट ही नहीं कर सकते हो। And it is difficult to know and control all the relevant variables. और ये मुश्किल भी होता है कि आप सारे वेरिएबल्स को कंट्रोल कर लो। आप कह तो सकते हो कि हमने यहाँ वेरिएबल्स को कांस्टेंट रखा है, बट उनको कंट्रोल करके रखना दैट्स नॉट दैट इजी, है ना। सो ये भी इसकी लिमिटेशन का पार्ट होता है। अब आगे आपकी third, that is correlational research. अब वैसे तो मैंने कोरिलेशनल का मीनिंग बता दिया है, बट मैं एक बार आपको वापस से बता देती हूँ। देखो, कोरिलेशनल रिसर्च जहां पर आप अगेन दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप को समझ रहे होते हो, ठीक है, दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप को समझ रहे होते हो कि क्या वो दोनों एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं या नहीं है। अब जैसे जब हम एक्सपेरिमेंट, देखो डिफरेंस भी समझते चलो साथ में, और ये जितना भी मैं बोलती हूँ ना इतना सारा, तो उसको नोट कर लिया करो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। भले आप उसको हिंदी में नोट कर लो, साइड में लिख लो, रफली लिख लो, फिर मेरे पढ़ाने के बाद में उसको जो है फेयर कर लो, but at least please please उस चीज को लिखो, आपको ध्यान में रहेंगी चीजें, ठीक है। सो अब देखो डिफरेंस भी समझते चलो। अब जैसे आपका एक्सपेरिमेंटल मेथड है, वहां भी दो वेरिएबल्स हैं, कोरिलेशनल रिसर्च है, यहाँ भी दो वेरिएबल्स हैं, लेकिन जब आप एक्सपेरिमेंटल मेथड करते हो तो आप किस एक चीज को समझना चाहते हो, आप कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को समझना चाहते हो। कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप का मतलब ये कि अगर किसी एक चीज में हमने किसी तरह का कोई चेंज किया तो उसका इफेक्ट हमको दूसरी चीज पर देखने को मिलता है। ओके, कि अगर फॉर एग्जांपल किसी भी चीज में आपने कोई चेंज किया है, किसी भी चीज में आपने कोई कॉज किया है, कोई कॉजल फैक्टर है, तो जिसका इफेक्ट आपको दूसरी तरफ देखने को मिलेगा। ओके, क्लियर है। ये आपकी कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप कहाँ होती है, ये होती है एक्सपेरिमेंटल मेथड में। बट जो आपकी कोरिलेशनल रिसर्च है उसमें अगेन दो वेरिएबल्स हैं, बट यहाँ हम कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को नहीं देखते, बल्कि हम ये देखते हैं एसोसिएशन को। किसको देखते हैं? एसोसिएशन को, कि दो वेरिएबल्स हैं तो ये दोनों एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं, एक दूसरे से रिलेटेड हैं या नहीं है related. So that can be seen in with correlational research method या correlational method. Okay, so the strength and direction of the relationship between the two variables is represented by a number known as correlation coefficient. और दो चीजों के बीच में कितनी ज्यादा रिलेशनशिप है, कितनी ज्यादा रिलेशनशिप नहीं है, इसको हम समझते हैं by representing a number that is correlation coefficient. तो इन दो वेरिएबल्स के बीच की रिलेशनशिप को हम समझते हैं एक नंबर के थ्रू रिप्रेजेंट करके, और उस नंबर को कोरिलेशन कोएफिशिएंट कहा जाता है, जो कि रेंज करता है प्लस वन पॉइंट जीरो, जीरो पॉइंट जीरो से माइनस वन पॉइंट जीरो। कैसे, देखो यहाँ पर एक्सप्लेन करती हूँ। और तीन तरह का कोरिलेशन होता है, उसको भी साथ साथ में एक्सप्लेन करेंगे, that is positive correlation, negative correlation and zero correlation. So देखो यहां पर कोरिलेशन कोएफिशिएंट, कोरिलेशन कोएफिशिएंट, इसको कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन भी कहा जाता है। ओके, सो अब कोरिलेशन कोएफिशिएंट दो वेरिएबल्स के बीच में, टू वेरिएबल्स, इन दोनों के बीच में देखना जाता है कि ये एक दूसरे से कितना ज्यादा एसोसिएटेड हैं और एसोसिएटेड हैं भी या नहीं है एसोसिएटेड। ओके, इस एक चीज को हमको देखना है दो वेरिएबल्स के बीच में। अब इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं by a number that is correlation coefficient, और ये जो कोरिलेशन कोएफिशिएंट है आपका, ये रेंज करता है माइनस वन पॉइंट जीरो से जीरो पॉइंट जीरो और यहां से प्लस वन पॉइंट जीरो तक। क्लियर है? ये नोट करना, ये सारी चीजें मेरे साथ में नोट करो। तो ये हमारी रेंज है कोरिलेशन कोएफिशिएंट की। अब यहां पर हमको देखने को मिल रहा है कि plus one that means positive correlation, plus one means positive correlation, zero correlation at this point and minus zero that means negative correlation. Clear है? तीन तरह के कोरिलेशन होते हैं। अब इसको एक एग्जांपल से समझो। एक एग्जांपल जो चैप्टर के अंदर भी पढ़ा था, सेम उसी को यहां पर ले आते हैं। स्टूडेंट के कितना टाइम अपनी पढ़ाई पर स्पेंड करता है, स्टूडेंट जो है वो कितना टाइम स्पेंड करता है, स्पेंड टाइम ऑन स्टडी, कितना टाइम, ठीक है, और जितना टाइम वो अपनी स्टडी पर स्पेंड करता है उससे उसके एकेडमिक अचीवमेंट पर क्या फर्क पड़ता है। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट है और वो करीब पाँच घंटे पढ़ाई करता है, ठीक है, कोई स्टूडेंट है वो पाँच घंटे पढ़ाई करता है, तो पाँच घंटे पढ़ाई करने से उसके एकेडमिक अचीवमेंट पर क्या फर्क पड़ता है, क्या उसके स्कोर्स बढ़ रहे हैं या उसके स्कोर्स कम हो रहे हैं या कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। एक इस तरीके का एक एसोसिएशन हमको समझना है। लाइक फॉर एग्जाम्पल आज आप अपनी पढ़ाई को दो घंटे देते हो, लेकिन कल को आप पांच घंटे देना और मतलब तीन घंटे और एक्सटेंड कर दो और टोटल फाइव आवर्स अब आप अपनी पढ़ाई को देते हो, तो ये जो आपने टाइम एक्सटेंड किया है, क्या इससे आपके मार्क्स में इंप्रूवमेंट आया है ओके, और कभी-कभी हम ये भी देखते हैं, मतलब ये जस्ट एक इसी एग्जांपल से समझो, ठीक है, बाकी चीजों का भी कांस्टेंट रहने दो। तो ये एक जो है इन दोनों के बीच में हमको रिलेशनशिप समझना है। ओके, इन दोनों के बीच में एसोसिएशन है या नहीं है उसको हम समझना चाहते हैं। तो जस्ट सपोज कि कोई, जैसे आपने फाइव आवर्स स्टडी करना स्टार्ट किया, तो इस फाइव आवर्स के स्टडी करने से आपके एकेडमिक अचीवमेंट भी बढ़ गए। दैट मीन्स पॉजिटिव कोरिलेशन, कि अगर एक वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा वेरिएबल भी इंक्रीज होगा, या फिर अगर एक वेरिएबल डिक्रीज हो रहा है तो दूसरा वेरिएबल भी डिक्रीज होगा। जैसे कि आपने अभी आप फाइव आवर्स पढ़ाई करते थे, अब आपने टू आवर्स कर दी और इस वजह से आपके marks for example fifty out of forty five आते थे, जो कि अब थर्टी आना स्टार्ट हो चुके हैं। जस्ट एक एग्जाम्पल है। तो मतलब आपके आवर्स भी कम हुए और साथ ही साथ में आपके अचीवमेंट भी कम हो गए। So that is positive correlation. अब पॉजिटिव कोरिलेशन है तो सीधे प्लस वन से उसको डिनोट नहीं कर देंगे, बल्कि पॉजिटिव कोरिलेशन बढ़ता हुआ चला जाता है। लाइक फॉर एग्जांपल आज के टाइम में जीरो कोरिलेशन था। जीरो कोरिलेशन का मतलब ये कि जैसे अगर आप पढ़ाई कर रहे थे, आप अराउंड फाइव आवर्स स्पेंड कर रहे थे अपनी पढ़ाई के ऊपर, बट एकेडमिक अचीवमेंट में हमको कोई फर्क ही नहीं देखने को मिल रहा था, कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा था, कोई असर ही नहीं हो रहा था, मतलब दोनों में किसी तरह का एसोसिएशन ही देखने को नहीं मिल रहा था। लाइक आप पांच घंटे भी पढ़ते थे बट आपका एकेडमिक अचीवमेंट वहीं का वहीं था। ओके, आपका किसी तरह का कोई चेंज नहीं देखने को मिल रहा था। So that is zero correlation, that is zero correlation. अब देखो जीरो जैसी चीज नहीं होती Psychology में, ये एक चीज हमने साइकोलॉजिकल टेस्टिंग के अंदर पढ़ी है, अभी आगे इसको वापस से पढ़ेंगे। तो क्योंकि Psychology में कोई भी चीज जीरो तो नहीं होती है कि एटलीस्ट अगर आप एक घंटे भी एक्स्ट्रा पढ़ते होगे तो आपका वन परसेंट तो भी चेंज तो आता ही होगा। तो यहाँ पर हमने ये एक चीज मानी कि बहुत ज्यादा चेंज नहीं आ रहा, बिल्कुल थोड़ा बहुत, बिल्कुल ना के बराबर चेंज हमको देखने को मिल रहा है, जो कि कंसिडरेबल ही नहीं है, तो वो हो जाता है आपका जीरो कोएफिशिएंट। लेकिन अब हमको देखने को मिलता है कि धीरे धीरे करके ये पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, धीरे धीरे करके हमको इन दोनों के बीच में एसोसिएशन देखने को मिल रहा है। तो आपका 0.0 से कोरिलेशन बढ़ना स्टार्ट होगा and maybe it came to 0.80। Okay, so ये 0.80 क्या दिखा रहा है, पॉजिटिव कोरिलेशन दिखा रहा है और इसके आगे प्लस लगा हुआ है, इसके आगे जो है प्लस लगा हुआ है, तो ये आप पॉजिटिव कोरिलेशन की तरफ बढ़ रहे हो। अब जस्ट सपोज आपको देखने को ये मिलता है कि आप फाइव आवर्स स्टडी कर रहे थे, पहले आप टू आवर्स स्टडी करते थे और हमको किसी तरह का कोई चेंज नहीं देखने को मिलता था आपके एकेडमिक अचीवमेंट में। फिर सॉरी फिर हमने देखा कि अभी तो एटलीस्ट आप थर्टी में से अराउंड ट्वेंटी नहीं, आप फिफ्टी में से अराउंड ट्वेंटी मार्क्स लेकर आ रहे थे अभी बिना जो है, मतलब जब ये नॉर्मल जीरो कोरिलेशन चल रहा था तब। अब धीरे धीरे करके आपने सोचा कि यार मैं और अच्छे से पढ़ाई करूंगा और, और मैं फाइव आवर्स पढ़ाई करूंगा, तो अब आप फाइव आवर्स पढ़ाई करने लगे, लेकिन आपका एकेडमिक अचीवमेंट पहुंच गया कहां पर, 5 पर, 50 में से अब आपके 5 मार्क्स आने लग गए। तो ये एक चीज क्या दिखा रही है, नेगेटिव कोरिलेशन, कि जहां एक वेरिएबल की वैल्यू बढ़ रही है तो दूसरा वेरिएबल कम होता हुआ चला जा रहा है, अगर एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज हो रहा है। So this is your negative correlation. इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, like minus zero point eight zero. So this is your negative correlation. और अगर किसी तरह का कोई एसोसिएशन नहीं है तो वो जीरो कोरिलेशन हो गया। और अगर दोनों के बीच में कोरिलेशन बढ़ रहा है साथ में या साथ में घट रहा है, so that is positive correlation. Clear हुआ, आया ये समझ में? So this is your correlation coefficient का पूरा रिसर्च जो है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। इसमें आप कोई भी दो वेरिएबल ले सकते हो और उन दो वेरिएबल के बीच में आपको एसोसिएशन देखना है। बस एक चीज ध्यान में रखना है कि यहाँ पर जो भी आपके वेरिएबल्स हैं उनमें किसी तरह का कोई मैनिपुलेशन जो है वो नहीं किया जाता है, नो मैनिपुलेशन और चेंज। ना ही आप कोई चेंज करोगे, ना ही आप किसी भी तरीके का कोई भी मैनिपुलेशन इसके अंदर करने वाले हो। इस तरह से ये आपका एक्सपेरिमेंटल मेथड से बिल्कुल डिफरेंट होता है। क्लियर है? इसमें अब तो कोई डाउट नहीं है। इसको आपको नोट करना है, नोट कर लीजिए, आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। क्लियर है? अब देखो, तो ये होते हैं आपके बेसिकली, ये आपका पॉजिटिव कोरिलेशन, वही सेम चीज जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी वही एक चीज यहाँ पर लिखी हुई है। सेकंड जो मैंने आपको बताया आपका नेगेटिव कोरिलेशन, कि अगर एक वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो दूसरे की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, that is your negative correlation. Zero correlation कि मतलब किसी भी तरह का कोई कोरिलेशन एग्जिस्ट ही नहीं करता, बट क्योंकि कभी भी जीरो कोरिलेशन हो ही नहीं सकता है तो आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हो, लाइक माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू या प्लस जीरो पॉइंट जीरो थ्री, बिल्कुल बहुत उन्नीस बीस के आसपास में रहता है डिफरेंस, उससे ज्यादा नहीं होगा। तो इस तरीके से आपके ये थ्री टाइप्स ऑफ कोरिलेशन होते हैं। क्लियर है यहां तक? I hope इतने में कोई डाउट नहीं होगा। Then next है आपका survey research. So basically survey research किन चीजों के लिए किया जाता है? Survey research studies opinions, attitudes and social facts. तो जो भी ओपिनियंस, ग्राउंड रियलिटी या जो भी सारे एटीट्यूड सोसाइटी के जो भी सोशल फैक्ट्स होते हैं, इन सारी चीज़ों जा, को जानने के लिए हम सर्वे मेथड को यूज कर सकते हैं। So initially the main concern of this research was to find out the existing reality और the base line. Existing reality क्या है, क्या चीज एग्जैक्टली हमको देखने को मिलती है, प्रैक्टिकली चीजें क्या है, इन सारी चीजों को पता करने के लिए आप सर्वे रिसर्च जो है वो कंडक्ट कर सकते हो। और बहुत सारे फैक्ट्स, बहुत सारी चीजों को पता करने के लिए, लाइक फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ की पॉपुलेशन कितनी है, हमारे यहाँ कितना ज़्यादा लिटरेसी रेट है, हमारे यहाँ पर सेक्स रेशो कितना है, हमारे यहाँ पर पॉपुलेशन का क्या व्यू पॉइंट है। फॉर एग्जाम्पल पंचायत को लेके, पंचायत में चुनाव होते हैं तो लोगों का मानना क्या है, या किसी तरह की कोई नई प्लान या पॉलिसी आती है तो लोगों का मानना क्या है। Now come to psychology, okay.
अब फॉर एग्जांपल आप किसी पर्सन से उसके बारे में जानना चाहते हो, आप किसी ग्रुप के बिहेवियर को जो है समझना चाहते हो, तो आप किसी भी तरह से सर्वे रिसर्च को कंडक्ट कर सकते हो। क्लियर है? Now sociologist used to find out the attitude of people. These attitudes were towards family planning, attitudes towards giving powers to Panchayati Raj. बहुत बार जो है किसी मतलब लोगों का एटीट्यूड क्या है किसी पर्टिकुलर चीज को लेके, उसे जानने के लिए भी हम जो है सर्वे रिसर्च कर सकते हैं, चाहे हेल्थ फील्ड में हो, चाहे एजुकेशन फील्ड में हो, सैनिटेशन में हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। एंड इसमें एक sophisticated technique we have now involve into which helps in inferring various kinds of causal relationships. और इसके थ्रू हम ढेर सारी चीजों में कॉजल रिलेशनशिप्स को जो है समझ सकते हैं और सर्वे रिसर्च के थ्रू। अब सर्वे रिसर्च की कुछ अलग-अलग टेक्निक्स होती हैं, जैसे सबसे पहले है पर्सनल इंटरव्यू। दैट मींस कि आप जो है किसी का पर्सनली इंटरव्यू कर सकते हो और ये भी एक तरह का सर्वे है जहां पर आप उनसे रिलेटेड डेटा को ले रहे हो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि दो या दो से ज्यादा लोग एक दूसरे के सामने बैठेंगे और फिर एक पर्सन दूसरे पर्सन से सवाल पूछेगा, वो उसको आंसर करेगा। तो अगर मैं सवाल पूछ रही हूँ तो मैं इंटरव्यूअर हूँ और ये इंटरव्यूई है, या फिर ये पर्सन जो मुझे आंसर कर रहा है ये रिस्पॉन्डेंट है, ठीक है। तो मैं जो भी क्वेश्चन पूछूंगी ये मुझको उसका आंसर करेंगे और इसके बाद में मतलब इसके बाद में तो नहीं, इसके पहले ही, इंटरव्यू के पहले ही हम जनरली क्या करते हैं, एक लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस जो है बना के रख लेते हैं कि हमको ये ये क्वेश्चन जो है सामने वाले से पूछना है। जैसे सपोज आपसे बोल दिया जाए कि आपको अपने टीचर का इंटरव्यू लेना है, एक जस्ट एग्जांपल, या फॉर एग्जांपल आपको टीचर का इंटरव्यू नहीं लेना है, आपको ट्वेल्थ क्लास में जो टॉपर है उनका इंटरव्यू लेने के लिए जाना है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप पहले से सोच के रखोगे ना कि मुझे क्या क्या सवाल पूछना है। ऐसा तो नहीं है जस्ट जाओगे और बस जो है थोड़ा बहुत आपने पूछा, ऑफिशियली चीजों को करना है ना। तो आप क्या करोगे कि आप उनसे पूरे एक जो है क्वेश्चंस वगैरह बना के रखोगे कि मुझे इनसे क्या-क्या सवाल पूछने हैं, क्या-क्या नहीं पूछने हैं, और फिर उसके बाद में जो है आप उनके, उनसे सवाल पूछोगे, आप उनका इंटरव्यू लोगे। तो ये जो एक पूरा हम सेट ऑफ क्वेश्चंस प्रिपेयर कर रहे हैं that is called as interview schedule. इसे क्या कहा जाता है, इंटरव्यू स्केड्यूल इसे कहा जाता है, जिसके अंदर इंटरव्यू से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस हुआ करते हैं। Now interviewing is a skill which requires proper training. अब इंटरव्यू करना कोई इजी काम तो नहीं है, ये एक स्किल है, है ना। मतलब इस एक चीज को आप, मतलब इस एक चीज को करने के लिए आपके पास में प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि मैं कैसा सवाल पूछूंगा तब मुझे सामने वाले से वैसा आंसर मिलेगा जैसा मैं चाहता हूं या चाहती हूं। ओके, सो वो एक चीज आपके अंदर होनी चाहिए, वो एक क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि आप उनको उस तरह से क्वेश्चन पूछे। आप कोई ऐसा क्वेश्चन ना पूछ लें कि सामने वाले को गुस्सा आ जाए, आप कोई ऐसा क्वेश्चन ना पूछें या इस तरीके का इंटरव्यू ना हो कि वो बिल्कुल एक माहौल क्रिएट ना हो पाए और सामने वाले को ऐसा लगे कि ये जस्ट यूजलेस है, मैं क्यों हूं यहाँ पर। तो वो एक चीज भी जो है स्किल है। और एक गुड इंटरव्यू तभी हो सकता है जब रिस्पोंडेंट जो है वो इजीली आपके सारे क्वेश्चंस को समझ पा रहा है, उसको आंसर कर पा रहा है, और साथ ही साथ में आप अपने क्वेश्चंस को लेके बहुत ही स्पेसिफिक हो।
Now types of interview. अब इंटरव्यू जो है वो दो तरीके से किया जा सकता है, एक है स्ट्रक्चर्ड या स्टैंडर्डाइज्ड इंटरव्यू, सेकंड है अनस्ट्रक्चर्ड या non standardised interview. Structured interview का मतलब ये होता है कि जब आप इंटरव्यू स्केड्यूल प्रिपेयर करते हो तो उसके अंदर अगर आपने फाइव क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है, ठीक है, उसके अंदर अगर आपने फाइव क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है तो वो पूरा एक सीक्वेंस वाइज चलेगा। और आप जब इंटरव्यूअर से इंटरव्यूअर से पूछोगे तो पहले आप फर्स्ट क्वेश्चन पूछोगे, फिर आप सेकंड क्वेश्चन पे आओगे, फिर आप थर्ड पे आओगे, फोर्थ पे आओगे, फिफ्थ पे आओगे। आप ऐसे नहीं करोगे कि फर्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया, फिर फिफ्थ पूछ लिया, फिर थर्ड पूछ लिया, फिर उससे रिलेटेड एक और, और कोई क्वेश्चन मन में आया जो इसमें नहीं लिखा था तो वो भी उससे पूछ लिया, ऐसा आप नहीं करोगे, ठीक है। आप बिल्कुल सीक्वेंस वाइज चलोगे, नंबर बाय नंबर आप जो है क्वेश्चंस पूछोगे, जो इसमें लिखा है आप बस उतने क्वेश्चन पूछोगे, उसके अलावा आप कोई चीज जो है नहीं पूछोगे। तो आप एक पूरा इंटरव्यू स्केड्यूल जो है प्रिपेयर करके आ रहे हो, that is your structured या स्टैंडर्डाइज्ड इंटरव्यू। और इसका बिल्कुल अपोजिट है अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, जहां पर आप क्वेश्चंस के सीक्वेंस को चेंज कर सकते हो। आप फर्स्ट क्वेश्चन पहले पूछो, आप फिफ्थ क्वेश्चन जो है फिर सेकंड पे पूछ लो, आपको उससे रिलेटेड एक और कोई और क्वेश्चन याद में आ रहा है तो आप वो क्वेश्चन भी उनसे पूछ सकते हो, उससे रिलेटेड आपको कुछ और पूछना है तो आप वो भी पूछ सकते हो। So that is your unstructured interview. तो इस तरीके से जो है दो तरह के आपके इंटरव्यू होते हैं। नेक्स्ट मेथड है क्वेश्चनायर सर्वे। क्वेश्चनायर सर्वे का मतलब क्या होता है कि आप एक क्वेश्चनायर प्रिपेयर करोगे, that is एक पेपर होगा जिसके ऊपर सारे सेट ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो लिखे हुए होंगे और फिर आपको उन क्वेश्चंस को आंसर करना है। तो ये सबसे सिंपल, सबसे वर्सेटाइल, सबसे लो कॉस्ट जो है आपका सर्वे रिसर्च की एक टूल या एक टेक्निक होती है, जहां पर आप बहुत ही कम टाइम में जो है ये चीज कर सकते हो। लाइक फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल हमको जो है आपकी क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जैसे सपोज फोर्टी स्टूडेंट्स हैं, मैं मैं हूँ यहाँ पर रिसर्चर, ओके, तो मुझे आप 40 स्टूडेंट से किसी तरह का कोई डेटा चाहिए, या फॉर एग्जांपल मुझे आपके स्कूल का एक सर्वे मैं कंडक्ट कर रही हूँ, ओके, सो मुझे देखना है कि इलेवेंथ क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो उनका क्या व्यू पॉइंट है एक इन सारी चीज़ों को लेकर। तो मैंने क्या किया, एक क्वेश्चन आया मेरे पास में था, उस क्वेश्चन में सारे क्वेश्चन थे कि लाइक फॉर एग्जाम्पल क्या आप अपने स्कूल में सारी फैसिलिटीज से और ओवरऑल आप अपने स्कूल को कितनी मार्किंग देते हो। अब आपको उसमें ऑप्शन दिए हुए थे one two three four five six seven. अब मैंने आपसे कहा कि आप वन वन टू सेवन के बीच में अपने स्कूल को ओवरऑल परफॉर्मेंस पर कितने मार्किंग देते हो, तो आपने कहा फाइव, तो आपने फाइव पर टिक कर दिया। सेकंड क्वेश्चन मैंने पूछा कि आपके स्कूल में जो वॉशरूम फैसिलिटीज हैं, ठीक है, तो उनसे आप कितने ज्यादा जो है मतलब अग्री करते हो या वो कितने ज्यादा खुश हो उस एक चीज से, क्या सारी फैसिलिटीज आपको वहां पर मिल रही हैं। तो आपको जस्ट मैंने एक इस तरह से ऑप्शंस दिए कि फर्स्ट मैंने दिया आपको totally agree, first totally agree या सेटिस्फाइड, टोटली सेटिस्फाइड कर देते हैं ना, सेकंड आपको ऑप्शन था सेटिस्फाइड, थर्ड था, थर्ड क्या लिख दें, न्यूट्रल, ठीक है, फोर्थ नॉट सेटिस्फाइड, ठीक है, नॉट सेटिस्फाइड या डिससेटिस्फाइड, और टोटली डिससेटिस्फाइड, ऐसे करके फिफ्थ मैंने आपको ऑप्शन दे दिया। अब इन पांच में से आप मुझे बताओ कि आपके यहाँ पर वॉशरूम फैसिलिटीज जो आपके स्कूल में उसको लेके आप कितने ज्यादा खुश हो? आप बिल्कुल भी खुश नहीं हो, या फिर आप जो है थोड़े बहुत ठीक है, हाँ ठीक है चल रहा है, मतलब थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट है बट और होने की जरूरत है। थर्ड आपने लिख दिया कि नहीं मैं तो बिल्कुल ही मतलब अच्छा भी नहीं है बुरा भी नहीं है। सेकंड आपने लिखा कि हाँ ठीक ठीक है, और फिफ्थ आपने बोला कि नहीं बिल्कुल फर्स्ट क्लास जो है फैसिलिटीज हमको वहां पर देखने को मिलती हैं। तो अब इसमें से आपने किसी एक चीज पर टिक कर दिया जो भी आपको अच्छी लगती है, ओके, मतलब जो भी अच्छी क्या लगती है, जो भी सही होगा वो आपने यहाँ पर टिक कर दिया। और ऐसे करके करीब मैंने आपसे टेन क्वेश्चंस उसके अंदर पूछे थे और ऐसे आपको आंसर जो है देने थे। तो ये किस तरीके का एक क्वेश्चनर होता है, सबसे पहली चीज तो ये ये है एक close ended questionnaire. Close ended questionnaire जहां पर आपके पास में ज्यादा चॉइस नहीं है, जस्ट आपके पास में ऑप्शन दिया, आपको उन ऑप्शंस को ही टिक करना है। That is your close ended question. और जस्ट सपोज अगर मैंने आपसे ऐसा पूछा, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि क्या आपके स्कूल में जो कैंटीन फैसिलिटीज हैं वो आपको हर तरफ से मतलब अच्छी है, मतलब उसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, ये क्वेश्चन था। और क्वेश्चन के बाद में मैंने ऐसे स्पेस छोड़ दी है, ठीक है, इतनी स्पेस मैंने छोड़ दी है और अब आप इस स्पेस में अपना आंसर लिख सकते हो। So that is your open ended question, जहां पर आप अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू लिख सकते हो। आपके पास में किसी तरह का ऐसे कंक्रीट फॉर्म में चॉइस मैंने आपको नहीं दी है। Okay, so that is your open ended question. तो जनरली अब ये क्वेश्चन है जो है मैंने आपकी क्लास में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और आप सभी 40 स्टूडेंट्स ने मुझे वो क्वेश्चनर फिलअप करके दे दिया। अब जब आपने मुझे वो क्वेश्चनर फिलअप करके दे दिया तब मैं उसको एनालाइज करूंगी, देखूंगी कि कितने बच्चे खुश हैं कितने नहीं हैं, और ऐसे करके मैं उस डेटा को पूरा जो है एनालाइज करूंगी। ये तो मुझे सिर्फ आपकी क्लास से मिला, जब मुझे पूरे स्कूल से मिल जाएगा तब मैं उस डेटा को पूरा एनालाइज करूंगी और फिर मैं एक कंक्लूजन पर पहुंचूंगी कि आपके स्कूल का जो सर्वे कंडक्ट किया था उसमें मुझे क्या चीजें देखने को मिली, क्या चीजें नहीं देखने को मिली। क्लियर है? तो इस तरीके से क्वेश्चनायर को फ्रेम किया जाता है। इसमें भी प्री डिटरमाइंड क्वेश्चंस होते हैं, जो रिस्पोंडेंट होगा वो क्वेश्चन को जो है पढ़ेगा, उसमें आंसर लिखेगा। इसमें ये एक चीज भी हो सकती है कि जैसे मैं रिसर्चर हूं तो मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के बताऊं और फिर आप उसमें आंसर जो है टिक करें, या आप मुझे आंसर दें तो मैं उसमें फिलअप कर दूं, कुछ भी कंडीशन जो है हो सकती है। अब दो तरह के जो है क्वेश्चन होते हैं, ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड, जो मैंने आपको बताया। ओपन एंडेड जहां पर आपके पास में चॉइस है, आप अपने अकॉर्डिंग आंसर लिख सकते हो। क्लोज एंडेड जहां पर आपके पास में जो है चॉइस नहीं है, आपको जस्ट जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से किसी आंसर को सिलेक्ट करना होता है। Then you have telephone survey. Telephone survey का मतलब ये होता है कि जहां पर आप सर्वे टेलीफोन के थ्रू कर सकते हो, मतलब आप किसी को, जैसे मान लो मुझे आपसे आपके स्कूल का सर्वे कंडक्ट करना है कि अभी जो है आपकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, जैसे सपोज वन मंथ के लिए आपकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, तो उस बीच में जो है टीचर्स स्टूडेंट का उतना ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं हो पाया। तो जस्ट सपोज मैं ही टीचर हूँ, ठीक है, तो मैं आपको कॉल कर रही हूँ, या जस्ट सपोज मैं आपके स्कूल की प्रिंसिपल हूँ, ओके, मैं आपके स्कूल की प्रिंसिपल हूँ, तो मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को एक एक करके जो है कॉल किया और मैंने आपसे पूछा कि आप ऑनलाइन क्लासेस आपकी जो है अच्छे से चल रही हैं, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो रहे हैं, सारी क्लासेस आपकी लग रही हैं या नहीं लग रही हैं, और आप जो भी मुझे आंसर्स बताओगे मैं उन आंसर्स को अपने पास में नोट डाउन करते हुए चली जाऊंगी। ओके, तो इस तरह से मैंने टेलीफोन के थ्रू आपका सर्वे कर लिया। So that is your telephonic survey, और ये जनरली जो है टाइम को बचाता भी है। बहुत बार क्वेश्चनायर्स वगैरह को जो है मेल के थ्रू भी सेंड किया जा सकता है। ओके, सो इस तरीके से आपके थ्री टूल्स होते हैं सर्वे रिसर्च के। अब सर्वे रिसर्च के क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, उसको हम देखते हैं। सो एडवांटेजेस ये हैं कि सबसे पहली चीज तो इन्फॉर्मेशन बहुत जल्दी मिल जाती है और बहुत वास्ट पॉपुलेशन से मिल जाती है। मतलब अगर आपको कोई ऐसा रिसर्च कंडक्ट करनी है जिसमें आपके पास में पार्टिसिपेंट्स का नंबर बहुत बहुत ज्यादा है, तो सर्वे रिसर्च उसमें बहुत अच्छे से जो है वर्क करती है। सेकेंडली, सर्वेज बहुत जल्दी किए जा सकते हैं, पब्लिक ओपिनियंस, नए इश्यूज, क्या सारी चीजें चल रही हैं, इससे रिलेटेड रेलिवेंट डेटा आपको मिल जाता है। डिसएडवांटेज ये है कि कभी-कभी लोग हो सकता है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपसे कहा कि आपके स्कूल में कैंटीन फैसिलिटीज जो हैं आप उससे खुश हो या नहीं हो, तो जस्ट सपोज सब कुछ अच्छा चल रहा था बट एक आध बार का आपका एक्सपीरियंस उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, तो आपने उसको रैंकिंग कर दी कैसी कि नहीं मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ हमारे यहाँ की कैंटीन फैसिलिटीज से, तो वो कभी-कभी इनएक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। कभी-कभी उसमें ये चीज़ भी हो सकती है कि मेमोरी लैप्स हो गई, कोई ऐसी चीज़ के ऊपर सर्वे कर रहे थे जो सालों पहले हुई, हुई थी, ठीक है, कोई इंसिडेंट हुआ था और उसके ऊपर आज सर्वे रिसर्च कर रहे हैं, आज लोगों से डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको उतनी ज्यादा रियलिटी के बारे में नहीं पता होगा। ये एक इसका डीमेरिट है। इसके अलावा कभी-कभी रिस्पॉन्सेज जैसे हमको चाहिए होते हैं वैसे नहीं मिलते हैं, है ना, और लोग डरते भी हैं किसी तरह की चीज़ को शेयर करने में, उनको ऐसा लगता है कहीं हमारे ऊपर कोई चीज़ ना आ जाए कल को। तो ये है कि डेटा को लेके थोड़ी सी एक्यूरेसी का दिक्कत होता है, बट स्टिल सर्वे रिसर्च जो है वो बहुत सारी चीज़ों के लिए किया जाता है, बहुत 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 सारी चीज़ों के लिए, जिसके थ्रू आपको जो है बहुत रेलिवेंट इंफॉर्मेशन मिल जाती है। क्लियर है ये भी आगे यहाँ तक समझ में I hope इतने में भी कोई डाउट नहीं होगा। अब नेक्स्ट है आपका साइकोलॉजिकल टेस्टिंग, जहां पर आप टेस्ट करके, साइकोलॉजिकल टेस्ट करके भी जो है रिसर्च कंडक्ट कर सकते हो। नाउ साइकोलॉजिकल टेस्ट जो है वो क्यों किए जाते हैं? वो इसलिए किए जाते हैं, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि psychology में स्टार्टिंग से ही हम ह्यूमन के जो भी सारे अंदर डिफरेंसेस होते हैं, इंडिविजुअल के जो डिफरेंसेस होते हैं, इवन इंडिविजुअल को स्टडी करना चाहते हैं, तो हर एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल से अलग है, क्योंकि हम सभी कॉम्प्लेक्स स्पेशीज हैं, हम सभी के अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जैसे कोई बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, किसी में बहुत ज़्यादा मॉरल वैल्यूज हैं, किसी में बिल्कुल नहीं है, किसी की पर्सनालिटी बहुत स्ट्रांग है, किसी की बहुत ही वीक है, किसी का इंटरेस्ट एरिया जो है वो पढ़ाई में ज़्यादा है, किसी का इंटरेस्ट एरिया स्पोर्ट्स में ज़्यादा है। तो हम सभी एक दूसरे से अलग हैं, हम सभी के कैरेक्टरिस्टिक्स भी एक दूसरे से अलग हैं और इन ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करने के लिए हम साइकोलॉजिकल टेस्टिंग किया करते हैं। क्या किया करते हैं? साइकोलॉजिकल टेस्टिंग किया करते हैं। और जब भी आप साइकोलॉजिकल टेस्ट कंडक्ट करोगे तो उसमें कुछ क्वेश्चंस होते हैं। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया कि क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चंस होंगे, इंटरव्यू में कुछ क्वेश्चंस होंगे, तो सेम वे में जब आप साइकोलॉजिकल टेस्टिंग करते हो तो उसमें भी कुछ क्वेश्चंस होते हैं और उन क्वेश्चंस को हम आइटम्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आइटम्स बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप साइकोलॉजिकल टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो और ये जस्ट एक आपका पेपर है, ओके, तो इस पेपर के अंदर जितने भी क्वेश्चंस होंगे उनको आइटम्स कहा जाता है। आपके क्वेश्चंस जो भी आप पेपर में यूज कर रहे हो वो बिल्कुल क्लियरली डिफाइंड होने चाहिए। आपका टॉपिक बिल्कुल क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए कि आप किस एक चीज के ऊपर रिसर्च कर रहे हो। Like for example if you are researching on intelligence, आप एक टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो इंटेलिजेंस को लेके, तो आप इंटेलिजेंस के ऊपर ही टेस्ट कंडक्ट करोगे। ऐसा ना हो कि इंटेलिजेंस के ऊपर टेस्ट कंडक्ट किया और वो जाते जाते जो है इमोशंस के ऊपर एंड हो गया, तो ये एक चीज नहीं होना चाहिए। आप बिल्कुल कंक्रीट रहो अपने टॉपिक को लेके, साथ ही साथ में जो भी आपके आइटम्स हैं उनका मीनिंग बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, जिससे भी आप, जिसके साथ भी आप टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो उसको वो सारी चीजें क्लियरली डिफाइन हो। ये किसका काम है? रिसर्चर का जॉब है। तो इस तरीके से हम साइकोलॉजिकल टेस्ट जो है वो कंडक्ट किया करते हैं। और इसकी एक सबसे अच्छी डेफिनेशन जो होती है that is a behavioural characteristics considered in psychological testing. So a psychological test is a standardized and objective instrument which is used to assess an individual's standing in relation to others on some mental or behavioral characteristics. तो कोई पर्सन का किसी दूसरे पर्सन के साथ में किस एक तरीके का रिलेशनशिप है, उसके अपने मेंटल, उसके अपने बिहेवियरल कैरेक्टरिस्टिक्स के को लेकर इन चीज़ों को एसेस किया जाता है साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में। और साइकोलॉजिकल टेस्टिंग के अंदर एक जो बहुत ही मेजर इंस्ट्रूमेंट है वो है ऑब्जेक्टिविटी और स्टैंडर्डाइज्ड। अब ये ऑब्जेक्टिविटी और स्टैंडर्डाइज्ड क्या होते हैं, इन चीजों को हमको समझना होगा, तब हम साइकोलॉजिकल टेस्ट को और अच्छे से समझ पाएंगे। तो बेसिकली ये मैंने आपको बता दिया कि साइकोलॉजिकल टेस्टिंग जो है वो ह्यूमन के कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करने के लिए, उनके डिफरेंसेस को समझने के लिए कंडक्ट किया जाता है। अब जब आप साइकोलॉजिकल टेस्ट कंडक्ट करते हो, जब आप इन चीज़ों के ऊपर रिसर्च करना स्टार्ट करते हो, तो दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, that is objectivity and standardisation या स्टैंडर्डाइज्ड। अब ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या है यहाँ पर? ऑब्जेक्टिविटी का मतलब ये है कि अगर किसी पर्टिकुलर फैक्ट के ऊपर दो या दो से ज्यादा रिसर्चर्स स्टडी कर रहे हैं तो उन सभी के रिजल्ट बिल्कुल सेम आने चाहिए। Like there is a table and a person is measuring the length of the table and it's 3 feet long, and then again B person measures the length of the table, so it should be or it must be 3 feet long. ऐसा तो नहीं होगा कि कुछ दिनों बाद जो है टेबल की लेंथ चेंज हो जाएगी, वो उतनी की उतनी ही रहेगी। सो that is objectivity, कि मतलब it refers to the fact that if two or more researchers administer a psychological test on the same group of people, Both of them would come up with more or less the same values for each person. तो अगर आप किसी एक ग्रुप के ऊपर भी टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो और आज मैंने टेस्ट कंडक्ट किया, कल को आप उस ग्रुप के ऊपर सेम टेस्ट कंडक्ट करते हो तो आपके रिजल्ट सेम आने चाहिए। That is objectivity. Now, for a psychological test to become an objective measure, it is essential that items should be worded in such a manner that they communicate the same meaning to different readers. तो एक psychological test objective हो, इसके लिए क्या एक चीज जरूरी है कि जो भी हमारे वर्ड्स हैं, जो भी हमारे क्वेश्चंस हैं, वो बिल्कुल इजी मैनर में या इस तरीके से लिखे गए हों कि सेम मीनिंग डिफरेंट रीडर्स को देते हैं। अगर मैंने उस साइकोलॉजिकल टेस्ट को पढ़ाया तो वही मीनिंग मुझे मिले जो आपके रीड करने से आपको समझ में आए। तो ऐसा ना हो कि आपके लिए अलग मीनिंग हो, मेरे लिए अलग मीनिंग हो। तो तभी जो है आप ऑब्जेक्टिविटी को, अ, इंश्योर कर पाओगे अपने साइकोलॉजिकल टेस्ट के अंदर। साथ ही साथ में जो प्रोसीजर होगा, टेस्ट किस तरह से होने वाला है, कैसे टेस्ट का एक प्रोसेस होगा, क्या सारे इंस्ट्रक्शंस हैं, वो सारी चीजें पहले ही बता देनी होंगी साइकोलॉजिकल टेस्ट कंडक्ट करने के। और साथ ही साथ में ये एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर है, तो सर्टेन स्टेप्स के साथ में ही आप इसको फुलफिल करो। अब इसके अंदर जब हम ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं हमारे टेस्ट के अंदर, तो तीन चीजें और आती हैं, रिलायबिलिटी, वैलिडिटी एंड नॉर्म्स। अगर आपका टेस्ट ऑब्जेक्टिव है और साथ ही साथ में रिलायबल है, वैलिड है, उसके अंदर नॉर्म्स हैं, तो ही वो एक स्टैंडर्ड टेस्ट कहलाएगा और तभी आपका टेस्ट सक्सेसफुल भी होगा। Now what is this reliability, validity and norms, इसको हम समझ लेते हैं, ठीक है। देखो, reliability refers to consistency of scores. Reliability का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आज कोई टेस्ट कंडक्ट किया जाता है किसी एक ग्रुप के ऊपर और फिर सेम टेस्ट सेम ग्रुप के ऊपर 20 डेज बाद कंस्ट्रक्ट किया जाता है, तो इन दोनों के जो कंसिस्टेंसी ऑफ स्कोर्स है या इन दोनों के जो स्कोर्स हैं वो सेम होने चाहिए। क्लियर है? अगर आज कोई टेस्ट किया गया है और आज उसमें जितने मार्क्स आए हैं, तो जब वो 20 दिन बाद टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा तब भी उसमें उतने ही मार्क्स आने चाहिए। That is your test retest reliability, which indicates the temporal stability or stability of the test scores over time. It is computed by finding out coefficient of correlation between the two sets of scores on the same set of person. मतलब जस्ट सपोज फॉर एग्जांपल ये ए पर्सन है, इसके ऊपर आज फर्स्ट ऑफ डेट मतलब मंथ को कोई टेस्ट कंडक्ट किया और फिर इसी सेम पर्सन के ऊपर इस रिसर्चर ने ट्वेंटियथ ऑफ द मंथ को सेम रिसर्च कंडक्ट करी, तो इसके मार्क्स जितने इस एक टाइम पर आए थे उतने ही इस एक टाइम पर भी आने चाहिए। That is what test retest reliability. मतलब अगर कंसिस्टेंसी आपके टेस्ट में बनी हुई है तो आपका टेस्ट रिलायबल होगा। और इस टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी को हम अगेन कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। अभी मैंने आपको कोरिलेशन कोएफिशिएंट एक्सप्लेन किया कि जो इस रेंज में जो है, मतलब इस रेंज में चलता है जहां नेगेटिव जीरो पॉजिटिव कोरिलेशन हो सकता है। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी देखो फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई टेस्ट कंडक्ट किया था आज की डेट में, ओके, और आज उसमें स्कोर्स आए थे 50, और फिर 20 दिन बाद वही टेस्ट कंडक्ट किया, तब उसमें कितने मार्क्स आए, जस्ट सपोज 45 मार्क्स आए। तो थोड़ा बहुत जो है मीगर डिफरेंस हमको देखने को मिलता है कि एक चीज बढ़ रही है तो दूसरे उसमें भी कंसिस्टेंसी बनी हुई है। अगर वो चीज कम हो जाती है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप नेगेटिव बताओगे, अगर वो बढ़ रही है उसके साथ में तो पॉजिटिव हो जाएगा, अगर कोई चेंज नहीं आया है तो जीरो कोरिलेशन हमको देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हम जो है कोरिलेशन कोएफिशिएंट के थ्रू इसको एक्सप्लेन करते हैं। क्लियर है आगे ये भी यहां तक समझ में। इसी में सेकंड होता है रिलायबिलिटी में, that is your split half reliability. Split half reliability में हम क्या करते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल हमने कोई टेस्ट कंडक्ट किया 50 स्टूडेंट्स के ऊपर, तो इन 50 स्टूडेंट्स के अंदर इंटरनल कंसिस्टेंसी है या नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इस ग्रुप को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, 25 25 में और ऑड इवन में, और फिर हम देखते हैं कि इन दोनों ग्रुप्स के बीच में कंसिस्टेंसी बनी हुई है या नहीं बनी हुई है। तो ये बेसिक्स इन साइकोलॉजिकल टेस्टिंग के कि इस तरीके से रिलायबिलिटी को देखा जाता है। ये मैंने आपको चैप्टर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, I hope so समझ में आया होगा, है ना। तो वही रिलायबिलिटी की हम बात करें कि कंसिस्टेंसी बनी रहनी चाहिए। अगर आपके टेस्ट में कंसिस्टेंसी है तो आपका टेस्ट स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। और कंसिस्टेंसी दो तरह की होती है, एक टेस्ट रीटेस्ट होती है और एक स्प्लिट हाफ होती है। क्लियर है? Then इसके बाद में सेकंड है आपका वैलिडिटी। वैलिडिटी का मतलब ये होता है कि आपने जिस भी मेजर के साथ में टेस्ट कंडक्ट करना स्टार्ट किया था, एट लास्ट आप उसी को ही मेजर करते हो। लाइक like जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने वैलिडिटी को टेस्ट करना स्टार्ट किया तो लास्ट में आप इमोशंस पर नहीं पहुंचोगे। इवन, सॉरी, uh, अगर आपने इंटेलिजेंस को जो है टेस्ट करना स्टार्ट किया तो आप एट लास्ट इमोशंस पर नहीं पहुंचोगे, बल्कि आपका आंसर इंटेलिजेंस से रिलेटेड ही आना चाहिए। तो that is validity कि जिस चीज के लिए हमने रिसर्च करना स्टार्ट किया था एट लास्ट हम उसी चीज पर पहुंचते हैं। नॉर्म्स का मतलब होता है आपका, मतलब आपका टेस्ट स्टैंडर्ड तब बनता है जब उसके अंदर कुछ नॉर्म्स होते हैं, कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, कुछ एक नॉर्मल या एवरेज परफॉर्मेंस होती है ग्रुप की। जब उसमें नॉर्म्स, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, ये चारों चीजें रहेंगी तब वो टेस्ट आपका स्टैंडर्ड टेस्ट कहलाएगा। तो ही आपकी साइकोलॉजिकल टेस्टिंग जो है वो सक्सेसफुल हो सकती है और उसके रिजल्ट जो होंगे वो बहुत ही सही और मतलब अच्छे आने वाले हैं, तभी आप उसको वेरीफाई कर सकते हो। तो इसलिए जब भी आप साइकोलॉजिकल टेस्ट मेथड को यूज कर रहे हो, इसको कंडक्ट कर रहे हो, तो आपको ये पांच चीजों को तो ध्यान रखना है। कौन कौन सी? Objectivity, reliability, validity, norms and इन सबको मिला के स्टैंडर्डाइज्ड। क्लियर है ये भी आगे यहां तक समझ में। तो this is about your psychological testing characteristics. अब साइकोलॉजिकल टेस्ट के जो है डिफरेंट टाइप्स होते हैं। Generally language, mode of administration और डिफिकल्टी लेवल के ऊपर हम साइकोलॉजिकल टेस्ट को जो है क्लासिफाई किया करते हैं। तो जैसे सबसे पहले आपका on the basis of language, language के बेसिस पे तीन तरह के टेस्ट होते हैं। एक होता है आपका वर्बल टेस्ट, दूसरा होता है आपका नॉन वर्बल टेस्ट और तीसरा होता है आपका परफॉर्मेंस टेस्ट। ठीक है, लैंग्वेज के बेसिस पे तीन तरह के जो है टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं। वर्बल टेस्ट मतलब जहां पर लिटरेट पर्सन का लिटरेट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पर लिटरेसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें जो भी आइटम्स लिखे वगैरह रहेंगे या जो भी चीज आपको पढ़नी है, जिस भी तरह से आप आंसर करोगे तो उसमें आपका पढ़ा लिखा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। नॉन वर्बल में पर्सन की लिटरेसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको सिंबल्स, पिक्चर्स वगैरह दिखा के जो है चीजों को समझाया जाता है। परफॉर्मेंस टेस्ट जहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट जो है वो अपनी प्लेस से मूव कर रहा होता है उसको परफॉर्मेंस टेस्ट कहा जाता है। तो जनरली साइकोलॉजिकल टेस्ट जब हम कंडक्ट करते हैं तो हम उसमें लैंग्वेज का भी ध्यान रखते हैं। तो लैंग्वेज से हम ये एक चीज़ देखते हैं कि अगर आप कोई ऐसा टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो जिसमें आपको लिटरेट पर्सन्स को ही लेना है, जिसमें आप लिटरेट पर्सन्स को नहीं भी लोगे तो भी चलेगा, या जिसमें आप ऐसी चीज़ों पर बात करोगे जहाँ पर ऑब्जेक्ट्स एक जगह से दूसरी जगह मूव ऑन कर सकते हैं, तो वो जब आप टेस्टिंग वगैरह करोगे तब आप उस एक चीज़ को और ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। एडमिनिस्ट्रेशन की हम बात करें तो एक हमारा इंडिविजुअल टेस्ट होता है, एक हमारा ग्रुप टेस्ट होता है। नाम से क्या सजेस्ट कर रहा है? इंडिविजुअल टेस्ट का मतलब क्या कि जो किसी इंडिविजुअल के ऊपर कंडक्ट किया गया है। ग्रुप टेस्ट का मतलब क्या, जो कि किसी ग्रुप के ऊपर हमने जो है कंडक्ट किया है। तो इंडिविजुअल टेस्ट जनरली रिसर्चर जो है वो अपने इंडिविजुअल के साथ में कर रहा होता है और यहाँ पर रिसर्चर फेस टू फेस जो है अपने इंटरव्यू या अपने रिस्पोंडेंट के साथ में इंटरेक्ट कर सकता है। ठीक है, इंडिविजुअल टेस्ट टाइम ज़्यादा ले लेता है। टाइम इसलिए ले लेता है क्योंकि यहाँ पर जो है आपको सामने वाले से रिस्पॉन्स लेने में थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा भी लग जाती है। अब मान लो आप कोई ऐसा टेस्ट कंडक्ट कर रहे हो जिसमें आपको रिस्पॉन्सेज बच्चों से चाहिए हैं, तो वो एक चीज़ थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग लगने लग जाती है। ग्रुप टेस्ट जो होते हैं इसमें पहले ही जो है पूरे ग्रुप को इंस्ट्रक्शंस दे दिए जाते हैं कि किन चीज़ों के लिए टेस्ट कंडक्ट किया गया है, क्या-क्या उसमें होगा, तो आपको उस अकॉर्डिंग जो है रिस्पॉन्सेज देने होते हैं। तो ये बहुत ही ईजी फॉर्म में हो जाता है और साथ ही साथ में हम हमको हमारे क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग जो है आंसर्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पर जो होता है ग्रुप टेस्ट इजीली एडमिनिस्टर किया जा सकता है और साथ ही साथ में ये लार्ज नंबर ऑफ पर्सन्स के ऊपर एक ही समय पर किया जा सकता है। तो ये ग्रुप टेस्ट होता है आपका, जहां पर आप एक ग्रुप के ऊपर किसी तरह का कोई टेस्ट कंडक्ट कर रहे होते हो। ठीक है, देन नेक्स्ट है आपका speed and power test. Speed test में ये होता है कि आपको एक टाइम लिमिट दे दी जाती है। लाइक फॉर एग्जांपल आपको 15 मिनट्स दिए गए हैं 15 क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए, और फिर इसमें ये देखा जाता है कि किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को आंसर करने में जो भी रिस्पोंडेंट है उसको कितना टाइम लग रहा है। तो वो होता है आपका स्पीड टेस्ट, जहां पर क्या इवेल्युएट किया जाता है कि एक इंडिविजुअल किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को आंसर करने में, किसी पर्टिकुलर आइटम को आंसर करने में कितना टाइम ले रहा है।
पावर टेस्ट आपकी एबिलिटी से रिलेटेड होता है कि आप किसी क्वेश्चन को आंसर करने में कितने ज्यादा एबल हो। तो इसमें टाइम लिमिट नहीं होती, बल्कि इसमें डिफिकल्टी लेवल होती है। एक क्वेश्चन जो है वो थोड़ा ठीक, मतलब नॉर्मल लेवल ऑफ डिफिकल्टी रहेगा, सेकंड क्वेश्चन जो रहेगा वो थोड़ा और डिफिकल्ट, थर्ड और डिफिकल्ट, फोर्थ और डिफिकल्ट, फिफ्थ उससे भी ज्यादा डिफिकल्ट। तो जस्ट सपोज अगर आप फिफ्थ क्वेश्चन पे अटक गए तो आप सिक्स्थ क्वेश्चन को आंसर नहीं कर पाओगे। So that is the power test, जहां पर टाइम लिमिट को हम ध्यान में नहीं रखते हैं, बल्कि हम आपकी एबिलिटी देखते हैं कि आप कितने ज्यादा जो है क्वेश्चंस को आंसर कर पा रहे हो। That is your power test. अब दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस तो नहीं होते हैं स्पीड टेस्ट और पावर टेस्ट में, और दोनों के बीच में कंक्रीट डिफरेंस बनाना भी बहुत मुश्किल होता है, बट स्टिल जो है दोनों को, अ, थोड़ा बहुत मीगर डिफरेंस के साथ में समझ लिया जाता है। In a power test, the items are generally arranged in an increasing order of difficulty. So the test user or the deci-, decision maker should not rely on any single test. और इसी के साथ में क्या होता है कि टेस्ट वगैरह जनरली जब रिसर्च में यूज किए जाते हैं, डिसीजंस वगैरह बनाए जाते हैं, सो टेस्ट को आपको सिलेक्ट करना पड़ता है कि आपको कौन सा टेस्ट किस पर्टिकुलर कंडीशन में करना है। अगर कोई ऐसी चीज के ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो जहां पर स्पीड टेस्ट किया जा सकता है तो आप उसको एप्लीकेबल करो। किसी ऐसी कंडीशन में आप कर रहे हो जहां पर पावर टेस्ट ज्यादा बेटर है तो आप उस टेस्ट को अप्लाई कर दो। तो बेसिक मीनिंग जस्ट आपको समझना है कि साइकोलॉजिकल टेस्टिंग होता क्या है, कैसे किया जाता है, क्या चीजें उसमें आपको ध्यान में रखनी है। क्लियर है ये भी आगे यहां तक समझ में। सो दोनों ही टेस्ट जो हैं एक दूसरे से ही रिलेटेड हैं, ज्यादा अलग नहीं है। देन अब आगे लास्ट मेथड पे, that is case studies. Okay, so in this method in depth study of a particular case is emphasised. तो केस स्टडी में हम किसी भी, अ, पर्टिकुलर फिनोमेना को लेकर इन डेप्थ स्टडी कर रहे होते हैं, मतलब जो भी पर्टिकुलर केस हमारे पास में होगा। केस स्टडी से इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें किसी पर्टिकुलर केस को हम लेते हैं और फिर उससे रिलेटेड हम इन डेप्थ स्टडी करते हैं, यानी कि इन डिटेल हम उस पर्टिकुलर केस को स्टडी किया करते हैं। तो रिसर्चर जनरली कोई भी एक केस ले लेते हैं जिससे रिलेटेड कोई क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन या कोई नई इन्फॉर्मेशन उनको मिलने वाली होती है, उसके ऊपर फिर वो केस स्टडी करते हैं। ठीक है, अब केसेस जनरली जो बिल्कुल यूनिक हों, जिनके ऊपर रिसर्च की जा सकती है, जिनसे हमको ढेर सारी इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी, उन पर केस स्टडी की जाती है। और इसमें ढेर सारी मेथड्स को आप एम्प्लॉय कर सकते हो। आप इंटरव्यू ले सकते हो, आप ऑब्जर्वेशन कर सकते हो, आप साइकोलॉजिकल टेस्ट कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट इन मेथड्स को भी यूज करते हुए आप केस स्टडी भी कर सकते हो। ठीक है, so it employs multiple methods for collecting information and while generalising on the basis of individual cases one needs to be very cautious. लेकिन जब भी आप किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर कोई केस स्टडी कर रहे होते हो तो आपको बहुत कॉशियस रह के हर एक इंफॉर्मेशन को जो है एक्सेस करना होता है। अब जैसे इसमें कुछ एग्जाम्पल्स थे कि जैसे फॉर एग्जाम्पल आप किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर केस स्टडी कर रहे हो, लाइक फॉर एग्जांपल आप महात्मा गांधी के ऊपर केस स्टडी कर रहे हो, तो उनसे रिलेटेड जितना भी डेटा अवेलेबल होगा, जो भी बुक्स वगैरह होंगी, जो भी उनकी लिखी हुई मैगजीन्स होंगी, बुक्स होंगी, न्यूज़पेपर्स होंगे, उनसे रिलेटेड जो बुक्स होंगी आप उन सोर्सेज को पढ़ोगे और उसके बाद में उनसे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन गैदर करोगे, फिर जो है अपने रिसर्च को, अ, मतलब उसके रिजल्ट पर, उसके कंक्लूजन पर पहुंचोगे।
आप इसमें दो लोगों के ऊपर भी जो है कंपैरेटिव स्टडी कर सकते हो। जैसे हमने देखा कि जो वो कुछ राइटर्स वगैरह के बारे में यहाँ पर बताया गया था कि इनके ऊपर भी आप स्टडी कर सकते हो, आप चिल्ड्रन के ऊपर स्टडी कर सकते हो। तो जैसे इसमें बताए थे, एग्जाम्पल्स दिए थे कि कुछ जो है मतलब ऐसे कुछ एरियाज हैं, कुछ रीजन्स हैं जहाँ पर जो बच्चे रह रहे हैं तो उनकी अपब्रिंगिंग के ऊपर आपने केस स्टडी कर ली। पंचायत या खाप पंचायत के ऊपर ने आप जो है केस स्टडी कर सकते हो। खाप पंचायत जो है पहले लगा करती थी। तो इस तरीके से आप किसी भी पर्टिकुलर केस को ले लो, एक छोटा सा केस आपके पास में होना चाहिए, मतलब नैरो टॉपिक आपके पास में होना चाहिए और उसके ऊपर जो है आप इन डेप्थ स्टडी करते हो, that is your case study. बस इसमें थोड़ा सा जब आप किसी सिंगल केस को पढ़ रहे होते हो, किसी इंडिविजुअल के ऊपर स्टडी कर रहे होते हो, तो उसमें डेटा की ऑथेंटिसिटी, वैलिडिटी, ये सारी चीज़ों को लेके थोड़ा सा जो है मतलब चैलेंजिंग होता है, बट उसके अलावा आप इजीली जो है कर सकते हो और बहुत ही अच्छी और बहुत ही सिंपल मेथड है case study. It is recommended that the information should be collected using multiple strategies from different sources of information by a number of investigators. तो अगर जैसे मान लो आपने गांधी जी के ऊपर जो है आप केस स्टडी कर रहे हो, तो आपने देखा कि गांधी जी की कोई एक बुक है, बस आपने उसको पढ़ा और फिर उसके बाद में आप कंक्लूजन पर पहुंचो, so that is not good. तो आपको क्या करना है, दो चार सोर्सेज आपको ले लेने हैं। जैसे आपने उनकी उन पर लिखी हुई तीन चार बुक्स और ले ली, या उनके ऊपर हुई जो रिसर्च पहले हो चुकी है उसमें से एक दो को रेफरेंस ले लिया, और इन सारे सोर्सेज को पढ़ने के बाद में फिर आप एक कंक्लूजन पर पहुंचे। आप एट प्रेजेंट भी किसी इंडिविजुअल को लेकर किसी इंडिविजुअल के केस को स्टडी कर सकते हो। क्लियर है? So that is the basic meaning of case study. अब इसकी इंपॉर्टेंस ये होती है कि जनरली साइकोलॉजिस्ट जो है केस स्टडी के through feelings, fantasies, hopes, fears, traumatic experiences, parental upbringing, इन सारे टॉपिक्स को जो आपके माइंड, बिहेवियर, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं Psychology में केस स्टडी। ठीक है, अभी मैंने आपको इन जनरल बताया कि केस स्टडी कैसे कैसे हो सकती है, क्या होती है। अब जब आप Psychology में केस स्टडी करते हो तो आप किसी पर्टिकुलर चीज़ को ले लो और उससे रिलेटेड इमोशंस और साथ ही साथ में एक पर्सन के माइंड, बिहेवियर, फैंटेसीज, फीलिंग्स, इन सारी चीज़ों को आप समझ सकते हो। केस स्टडीज जो है वो एक बहुत ही डिटेल डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करते हैं इवेंट्स को लेके और बहुत ही वैल्यूएबल रिसर्च इसको माना जाता है क्लिनिकल Psychology और ह्यूमन डेवलपमेंट में, कि अगर आपको ह्यूमन डेवलपमेंट पढ़ना है, क्लिनिकल Psychology पढ़ना है तो उसमें केस स्टडी की इंपॉर्टेंस है। अब इसमें एक आपके फ्रूड का जो है टॉपिक दिया गया है, that is your Sigmund Freud. Sigmund Freud psychoanalytic study का कंसेप्ट देते हैं, ठीक है, साइको एनालिसिस का कंसेप्ट देते हैं। तो उनके इस कंसेप्ट के अंदर जो है मतलब बहुत सारे ऐसे चीजों के बारे में बताया जाता है जो क्लिनिकल Psychology से रिलेटेड होते हैं। वहीं जो आपके पियागेट हैं, पियागेट अपनी theory that is cognitive development की थ्योरी, जहां पर वो ये बताते हैं कि चिल्ड्रन की जो अपब्रिंगिंग है वो किस तरीके से होती है, या चाइल्ड का डेवलपमेंट या इन शॉर्ट ह्यूमन का डेवलपमेंट कैसे होता है, तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस को जो है एक्सप्लेन किया जाता है। तो मतलब यहाँ पर इन्होंने एक पर्टिकुलर केस को ले लिया है और फिर उसके ऊपर वो इन डेप्थ स्टडी कर रहे हैं।
तो केस स्टडीज जो है, जैसे मिंटन और हिचकुक, इन्होंने एक केस स्टडी करी थी, जो राजपूत थे खालापुर, उनके जो बच्चे हुआ करते थे वो किस तरह से सोशलाइजेशन उनका स्टार्ट हो जाता है। एस आनंद लक्ष्मी जो है वो वीवर्स कम्युनिटी एक होती है, उनके, उनमें जो बच्चे होते हैं उनके ऊपर एक केस स्टडी कंडक्ट करती हैं। तो इस तरीके से ये जो है आपको इन डेप्थ, मतलब बहुत ही डिटेल्ड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं किसी भी रिलेटेड टॉपिक को लेके। तो that is your case study in psychology. Clear है? ये भी आया यहाँ तक समझ में। तो अब तक हमने सिक्स मेथड्स को डिस्कस किया, that is observational, experimental, correlational, survey, psychological testing and case study. ये सारी जो मेथड्स मैंने आपको बताई, आप इनमें से कोई एक, कोई दो या दो से ज्यादा मेथड्स को यूज करके किसी भी तरह की साइकोलॉजिकल रिसर्च या फिर आप साइंटिफिक Enquiry को कंडक्ट कर सकते हो। डिपेंड करता है कि आपने कौन से रिसर्च का टॉपिक लिया है और उसके अकॉर्डिंग कौन सी मेथड सूट्स करती है। क्लियर है? अब जैसे हमने एक चार्ट बनाई थी steps in conducting scientific research, तो हमने देखा कि सबसे पहले आप प्रॉब्लम को कंसेप्चुलाइज करोगे, इसके बाद में आप डेटा को कलेक्ट करोगे। थर्ड स्टेप आपकी क्या होगी, एनालिसिस ऑफ डेटा या ड्रॉइंग कंक्लूजन। तो सबसे पहले आपने एक टॉपिक चूज करा, आपने उसके ऊपर रिसर्च स्टार्ट करी, उससे रिलेटेड आपने सारा डेटा कलेक्ट कर लिया, आपने कोई मेथड, टूल, ये सारी चीजों को यूज किया एक पूरे प्रोसेस के थ्रू। अब आपके पास में डेटा है। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं कि फॉर एग्जांपल हम एक रिसर्च कंडक्ट कर रहे थे जिसमें हम ये जानना चाहते थे कि आपके स्कूल में जो है किस तरह से फैसिलिटीज़ बच्चों को प्रोवाइड की जाती हैं। तो उसमें हमने कुछ पैरामीटर्स लिए, जैसे कैंटीन हो गया, वॉशरूम हो गया, असेंबली हॉल हो गया, आपकी क्लासेस होगी, आपकी क्लासेस में किस तरीके से पूरा जो है मतलब ऑर्गेनाइज किया है क्लासेस को, जिसमें आपको क्या क्या सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। साथ ही साथ में आपके लंच ब्रेक्स की हमने बात करी, आपके वाटर से रिलेटेड कितना क्लीन वाटर आपको मिलता है, आपको आपके स्कूल में प्रॉपर वेंटिलेशन है या नहीं है, और किसी तरह का एक जो है रेस्ट रूम बच्चों के लिए बनाया गया है या नहीं बनाया गया, ऐसे कुछ हमने पैरामीटर्स लिए और हमने रिसर्च कंडक्ट इस मतलब करना स्टार्ट कर दी। ठीक है, अब हमने आपके स्कूल में जो है हमने देखा कि हमको इन सारी चीज़ों के ऊपर रिसर्च करनी है। तो सबसे पहले तो हमने आपके स्कूल का सर्वे किया। उस स्कूल के सर्वे में जनरली हमने क्वेश्चनायर मेथड को यूज़ किया था, जिसमें हमने क्लासेस सिक्स्थ से लेके ट्वेल्थ क्लास तक, क्योंकि उससे छोटे जो बच्चे होते हैं, फिफ्थ क्लास तक जो बच्चे होते हैं, उनमें शायद इतनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है, मतलब उतनी डेवलप नहीं होती, अभी वो अपने डेवलपिंग फेज में है। तो हमने सिक्स्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के बच्चों को कंसिडर किया और उनको हमने क्वेश्चनायर जो है अपने डिस्ट्रीब्यूट किए, जिन क्वेश्चनायर में इन सारे पैरामीटर से रिलेटेड क्वेश्चन हमने फ्रेम किए हुए थे। हमने आप सभी को क्वेश्चन बांटे, आपने उस सभी में अपने आंसर लिखे और आपने अब वो क्वेश्चनायर हमको वापस कर दिया। तो अराउंड थ्री थाउजेंड फॉर एग्जाम्पल, थ्री थाउजेंड तो चलो बहुत ज़्यादा हो गया, हम कितना मान लेते हैं, हम मान लेते हैं थाउजेंड, ओके।
थाउजेंड स्टूडेंट्स का डेटा हमारे पास में आ गया। मतलब थाउजेंड स्टूडेंट्स को हमने क्वेश्चनायर दिए थे, उन थाउजेंड स्टूडेंट्स ने हमको क्वेश्चनायर जो है पूरे फिलअप करके वापस कर दिए। हमारे स्कूल का सर्वे जो है, जो हम कर रहे थे, पूरे स्कूल का हमारा जो काम था वो हमारा कंप्लीट हो गया। हमारे पास में थाउजेंड क्वेश्चनायर अब थे। इन थाउजेंड क्वेश्चनायर को लेके मैं जो है चली जाती हूँ कहाँ, अपने रिसर्च एरिया, मतलब जो मेरा सेंटर है जहाँ भी, फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं जहाँ से भी रिसर्च करती हूँ, मैं अपने घर आ जाती हूँ वापस, ठीक है। अब यहाँ पर आके मैंने ये जो मेरे पास में थाउजेंड डेटा शीट्स है इसको एनालाइज करना स्टार्ट किया। ये मेरी नेक्स्ट स्टेप होगी रिसर्च की। ओके, अब मैं डेटा को एनालाइज करूंगी। अब मैं देखूंगी कि कितने बच्चों ने फॉर एग्जांपल कैंटीन को लेके ये कहा है कि वो कैंटीन फैसिलिटीज से स्ट्रांगली सेटिस्फाइड है, ठीक है। तो मैंने देखा कि आउट ऑफ थाउजेंड मुझे ऐसे अराउंड 700 स्टूडेंट्स मिल रहे हैं जो ये बोलते हैं कि हमारे यहाँ पर कैंटीन की बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ हैं, सारा फूड वहाँ पर हमको जो है मिलता है। मतलब मैंने क्लोज एंडेड और ओपन एंडेड सभी तरह के क्वेश्चंस इसके अंदर रखे हुए थे अपने क्वेश्चनायर के अंदर, तो मुझे अराउंड 700 स्टूडेंट से ऐसा जानने को मिला। जब लेकिन वॉशरूम से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो मैंने देखा कि अराउंड 400 स्टूडेंट्स का ही कहना ऐसा है कि वॉशरूम फैसिलिटीज जो है वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, उसमें और ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। क्लासेस के वेंटिलेशन की जब हमने बात करी और क्लासेस में किस तरीके से प्रॉपर जो है मतलब पूरे फैंस वगैरह लगे हुए हैं, बेंचेस वगैरह सारा कुछ अच्छे से ऑर्गेनाइज किया हुआ है, वेंटिलेशन है, सफोकेटेड माहौल नहीं है, जब इन चीज़ों की हमने बात करी, स्पेसेस हैं क्लासेस में, तो हमको पता चला कि अराउंड 950 स्टूडेंट्स का कहना है कि हाँ बिल्कुल बेस्ट है क्लासेस इन सारे पैरामीटर्स में। जब बात होती है एकेडमिक सारा चीज़ों को लेकर कि पढ़ाई का कोर्स, सिलेबस, ऐसी सारी चीज़ों को लेकर, तो अराउंड हमको फॉर एग्जांपल मान लो 250 स्टूडेंट्स ने कहा कि नहीं हम इन चीज़ों से एग्री नहीं करते हैं। तो ऐसे करके मैंने पूरे डेटा को एनालाइज करना स्टार्ट किया, ठीक है। मैंने देखा कि ये सारे पैरामीटर जो है मुझे देखने को मिल रहे हैं और फिर आफ्टर ऑल मैंने एक जो है फॉर एग्जाम्पल एक डायग्राम बनाया। देखो कैसे डायग्राम बनाया मैंने, uh, ऐसे एक ग्राफ बनाया मैंने ऐसे करके, ठीक है। इस ग्राफ में मैंने यहां पर लिखा कैंटीन, यहां पर मैंने लिखा ऑडिटोरियम या असेंबली हॉल वगैरह, ओके। यहां पर मैंने लिखा वॉशरूम फैसिलिटीज, यहां पर मैंने लिखा क्लासेस का वेंटिलेशन, यहां पर मैंने लिखा टीचर स्टूडेंट इंटरेक्शन, यहां पर मैंने बात करी कोर्स की, ओके। ऐसे मैंने जो है कुछ पैरामीटर्स ले लिए और यहां पर फाइव मतलब सबसे कम, टेन उससे थोड़ा बेटर, फिफ्टीन ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, ट्वेंटी अच्छा है बट और इंप्रूवमेंट की जरूरत है, और ट्वेंटी फाइव मतलब बेस्ट, ओके। इस तरीके से एक मैंने चार्ट बना ली। अब यहां पर मुझे ये देखने को मिलता है कि कैंटीन फैसिलिटीज को लेके बच्चे ना ही दुखी हैं और ना ही बहुत खुश हैं। असेंबली हॉल बेस्ट मतलब अच्छा है बट और अच्छे इंप्रूवमेंट्स उसमें हो सकते हैं। वॉशरूम फैसिलिटीज को लेके बच्चे खुश नहीं हैं, ठीक है। और क्लासरूम वेंटिलेशन जो है उसको लेके सबसे ज्यादा बच्चों ने आ, मतलब कहा है कि हाँ इस एक चीज से हम सेटिस्फाइड हैं। बाकी चीजों को लेके they are neutral, ना बहुत ज्यादा अच्छा ना बहुत ज्यादा अच्छा, मतलब बुरा। अब इस तरीके से एक जो है पूरा ग्राफ बना के हमने डिपिक्ट कर लिया कि ये एक स्कूल का सर्वे हमने कंडक्ट किया, उसमें हमको ये सारी चीजें जानने को मिली। और फिर उसके बाद में आप अपने रिसर्च कंक्लूजन पर पहुंचोगे। कैसे कंक्लूजन पर पहुंचोगे कि जो भी हमने स्कूल में सर्वे किया तो उससे हमको ये ये सारी चीजें जानने को मिलती हैं और इसमें ये ये इंप्रूवमेंट जो है स्कूल का जो पूरा स्टाफ है, जो पूरा मैनेजमेंट है वो कर सकता है और इन चीजों पर, इन पैरामीटर्स पर वो बिल्कुल बेस्ट है, तो उसको वैसा ही बनाए रखे। क्लियर है? सो, इस तरीके से रिसर्च जो है हमारी कंप्लीट हो जाएगी। बट अभी एनालिसिस ऑफ डेटा में कुछ और पॉइंट्स को भी जानना हमारे लिए जरूरी है कि जब आप डेटा कलेक्ट कर लेते हो तो आप उसको एनालाइज करते हो, और एनालाइज दो तरीके से होता है, एक क्वांटिटेटिव मेथड से, एक क्वालिटेटिव मेथड से। इसको नोट डाउन कर लो। कैसे नोट डाउन करोगे? देखो यहां पर ऐसे लिखो एनालिसिस ऑफ डेटा, ओके, ऐसे लिखो एनालिसिस ऑफ डेटा, और ऐसे यहां पर लिखो क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव डेटा, और यहां पर लिखो क्वालिटेटिव डेटा, क्वालिटेटिव डेटा। यहां पर ब्रैकेट में लिखो स्कोर्स, यहां पर ब्रैकेट में लिखो डिस्क्राइब। अब देखो इसका मतलब क्या है। यहां पर एक और चीज हाईलाइट कर लो, यहां पर एन हाईलाइट कर लो और यहां पर एल हाईलाइट कर लो। ओके, सो एन मतलब क्वांटिटेटिव, एल मतलब क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव जहां पर हम स्कोर्स की नंबर्स की बात करते हैं, हम चीजों को नंबर्स के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया कि इस तरह से मुझे देखने को मिल रहा है कि कैंटीन फैसिलिटीज को लेके बच्चों ने सबसे ज्यादा वोट करे, 750 वोट्स करें, तो 750 क्या है, एक नंबर है। वॉशरूम को लेके 450 वोट्स करे हैं, तो मतलब वो सारे एक नंबर्स हैं, 450, 750, 950, ये सब नंबर्स हैं, है ना। तो इन नंबर्स को मुझे जो है, जब मैं नंबर्स के थ्रू किसी डेटा को रिप्रेजेंट कर रही होती हूँ या डेटा को एनालाइज कर रही होती हूँ नंबर्स को यूज करके, so that is my quantitative data, okay. और जो मैंने आपसे कहा qualitative data, so qualitative data जहां पर आप डिस्क्राइब करते हो चीजों को। डिस्क्राइब करने का मतलब ये होता है कि जहां पर ऐसी चीजें हैं जिसे आप नंबर्स नहीं प्रोवाइड कर सकते। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं कि आपकी मम्मी आपसे कितना ज्यादा प्यार करती हैं, तो क्या आप उसको नंबर्स में डिफाइन कर सकते हो? अगर मैं आपसे कहूं 1 से 10 के बीच में बताओ तो आप पूरा 10 बोल दोगे, क्योंकि आपको पता है बहुत ज्यादा करती हैं जिसकी कोई लिमिट नहीं है। बट उस एक चीज को हम मतलब वन टू टेन तो मैंने जस्ट आपको एक बोल दिया कि करो तो आपने बिल्कुल टेन बोल दिया, लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि क्या वो टेन तक भी उस एक चीज को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो आप बोलोगे नहीं, वो टेन को भी हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं कि वो टेन तक भी लव कैसा है। क्यों? क्योंकि उस एक चीज को मेजर नहीं किया जा सकता। आप अपनी मम्मा से कितना प्यार करते हो उस एक चीज को मेजर नहीं किया जा सकता। सो, ऐसी चीजें जिसे हम मेजर नहीं कर सकते, जिसे हम नंबरिंग प्रोवाइड नहीं कर सकते, उसे हम डिस्क्राइब करते हैं, उसे हम थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं, थोड़ा सा उसको डिटेल में बता देते हैं। So that is my qualitative data, जहां पर हम क्वालिटी की बात कर रहे होते हैं, ना कि क्वांटिटी की। क्लियर है? तो क्वांटिटेटिव डेटा आपका वो होता है जहां पर psychological test, questionnaire, structured interview, ये सारी चीजों को करके हम एक स्केल्ड फॉर्म में इंफॉर्मेशन हमारे पास में होती है, यानी क्वांटिटेटिव डेटा हमारे पास में होता है, नंबर्स वाला डेटा हमारे पास में होता है। और यहाँ पर क्या होता है कि राइट और रॉन्ग रिस्पॉन्सेज होते हैं, रिसर्चर जो है वो नंबर्स प्रोवाइड करता है। जैसे मैंने आपसे कहा कि मेरे पास में थाउजेंड शीट्स थी, इन थाउजेंड शीट्स में बच्चों ने जो मुझे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की थी वो थी। तो जैसे मैंने चेक करना स्टार्ट किया तो मैंने देखा कि जो फर्स्ट पहला स्टूडेंट जो था जिसने आंसर सारे दिए हैं, तो फॉर एग्जांपल मेरे पास में ऐसे पैरामीटर्स थे, जैसे सपोज कि मेरे पास में ऐसे पैरामीटर्स थे वॉशरूम, कैंटीन, क्लास वेंटिलेशन और भी इसके अलावा। तो मैंने देखा कि जो फर्स्ट स्टूडेंट था उसने वॉशरूम को कितने जो है मतलब पैरामीटर्स पर रखा है। तो जैसे सपोज उसने बोला है कि ही डिसअग्रीज विथ वॉशरूम, तो मतलब वो फोर्थ पर आया। क्यों? कैसे? फर्स्ट पर क्या था? स्ट्रांगली अग्री, सेकंड पर क्या था? अग्री, थर्ड पर क्या था? Not agree not disagree, fourth पर क्या था? डिसअग्री, और फिफ्थ पर क्या था? स्ट्रांगली डिसअग्री। तो मैंने देखा कि उसने इन फाइव में से फोर नंबर पर टिक करा है, दैट मींस डिसअग्री। तो मैंने यहाँ पर जो है उसको क्या एक पॉइंट दे दिया, फोर मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया, मतलब डिसअग्री मुझे यहाँ पर जो है मिला हुआ है। फिर मैंने देखा कैंटीन में तो उसने मार्क करा एग्री पर, तो यानी सेकेंड पॉइंट पर उसने मार्क किया है, और जितने लोगों ने एग्री बोला है तो मैंने वन पॉइंट दे दिया, और जितने लोगों ने डिसअग्री बोला है तो मैंने जीरो पॉइंट दे दिया। एक एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ आपको, ठीक है। तो इस तरीके से जनरली क्या करता है जो भी रिसर्चर होता है वो नंबर्स वगैरह प्रोवाइड कर देता है, जिससे उसका जो डेटा है वो एक तरह से एनालाइज होना स्टार्ट हो जाता है। At the end researcher calculates total of all the numbers, और फिर लास्ट में हम इन सारे नंबर्स को टोटल करते हैं, फिर हम देखते हैं कि कहाँ पर हमको जो है कितने पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि कैंटीन में हमको 750 पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं, वहीं वॉशरूम में हमको 450 पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारी चीजें क्या दिखाती हैं कि टोटल हम एक एग्रीगेट लेवल पर पहुंच गए। और फिर इसके बाद में रिसर्चर जो है इन सारी चीजों को क्वांटिटी में नंबर्स में कन्वर्ट कर देता है, स्टैटिस्टिकल चीजों को यूज करता है, जैसे मीन, मीडियन, मोड, जिसके बारे में आपने पहले भी पढ़ा होगा। तो इस तरह से मतलब टेंथ क्लास तक तो पढ़ा ही है ना सभी ने मीन, मीडियन, मोड, कि कैसे पूरा टोटल करके फिर हम उसको डिवाइड वगैरह करके जो है उसका आंसर निकाल लेते हैं। तो इस तरह से जो है डिफरेंट डिफरेंट स्टैटिस्टिकल टूल्स को यूज करके, मेथड्स को यूज करके डेटा के इन्फ्रेंसेस बनाए जाते हैं और जब डेटा का इन्फ्रेंस बन जाता है, डेटा को एक मीनिंग प्रोवाइड हो जाता है, तब हम पहुंच जाते हैं कंक्लूजन पर। तो जैसे यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये एक डेटा का इन्फ्रेंस मैंने बना लिया कि मेरा डेटा ये एक चीज कहता है, ठीक है। अब इसके बेसिस पर मैं अपना कंक्लूजन लिखूंगी कि मुझे क्या देखने को मिला और क्या चीज नहीं देखने को मिली स्कूल के अंदर। वहीं जो क्वालिटेटिव डेटा होता है उसमें हम क्वालिटी बेसिस पर डेटा को एनालाइज करते हैं। इसमें नैरेटिव एनालिसिस होता है। नैरेटिव एनालिसिस, नैरेट करना मतलब क्या होता है, किसी चीज को थोड़ा सा डिस्क्राइब करना। तो यहाँ पर आप एनालिसिस नैरेटिव ही कर रहे होते हो, जहां पर आप जो है स्कोर्स प्रोवाइड नहीं करते, क्योंकि हर एक डेटा को हमेशा स्कोर नहीं प्रोवाइड किया जा सकता है ना। सो जब रिसर्चर जो है पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन या अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू जैसे करता है तो जनरली डेटा डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जिसमें ओपन एंडेड क्वेश्चन थे, तो वहां पर जो भी रिस्पोंडेंट है उसके पास में एक अपॉर्चुनिटी है ना कि वो अपने आंसर को थोड़ा सा डिस्क्राइब कर सकता है, अपने वर्ड्स में लिख सकता है। लेकिन वहीं अगर मैंने क्लोज एंडेड क्वेश्चंस ले लिए तो वो उतना ज्यादा डिस्क्राइब नहीं कर पाएगा। तो इसी तरीके से डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में क्वालिटेटिव डेटा होता है और इसमें आप एनालाइज कर रहे होते हो चीजों को narratively. These type of data cannot be converted into scores or subjected to statistical analysis. यहाँ पर आप डेटा को ना ही स्कोर्स में कन्वर्ट करते हो, ना ही उसमें कोई स्टैटिस्टिकल टूल्स यूज करते हो, बल्कि जस्ट आप उसको डिस्क्राइब करते हुए अपने कंक्लूजन तक पहुंचते हो। तो यहाँ पर आपका क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेथड जो है वो कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है, बल्कि एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट ही कर रही होती हैं। और साथ ही साथ में बहुत ही सुटेबल कॉम्बिनेशन दोनों का बन जाए, जब दोनों को हम साथ में लें तो इस तरीके से हम अपने डेटा को फाइनली एनालाइज करते हैं और फिर एक कंक्लूजन पर पहुंच जाते हैं, जैसे मैंने आपको एक स्कूल सर्वे का बताया। क्लियर है? आया ये यहाँ तक समझ में? अब जैसे मान लो आपको कोई एक सर्वे करना है कि फॉर एग्जांपल कहीं पर कोई सुनामी आई थी तो वहाँ के लोगों ने अपने रिलेटिव्स को खो दिया, तो अब आप उनके इन इस एक जो मतलब दुख, उनके जो इमोशंस हैं, जो उन्हें बुरा लगा है, जो फील वो कर रहे हैं, उसको आप नंबर्स नहीं प्रोवाइड कर सकते, तो वहाँ आप क्वालिटेटिव डेटा को यूज करोगे। क्लियर है ये भी आ गया यहाँ तक समझ में। So this was all about your data and साथ ही साथ में आपकी साइकोलॉजिकल Enquiry की साइकोलॉजिकल Enquiry कैसे की जाती है। सो, सबसे पहले एक टॉपिक को चूज करना, इसके बाद में उससे रिलेटेड डेटा कलेक्ट करना, हाइपोथेसिस बिल्डअप करना, डेटा कलेक्ट करना, मेथड्स यूज करना, टूल्स को यूज करना, डेटा को एनालाइज करना और फाइनली अपने कंक्लूजन पर पहुंच जाना। इस तरह से आप साइकोलॉजिकल Enquiry करते हो। अब इसमें जो मैंने एग्जाम्पल दिए उसमें कुछ Psychology से रिलेटेड थे, कुछ Psychology के बाहर की डोमेन के भी थे। तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे चैप्टर्स में तो आपको एग्जैक्ट समझ में आएंगे कि कौन कौन से जो है आपके मतलब कौन कौन से तरह से जो है रिसर्च को कंडक्ट किया जाता है psychology के अंदर। आपको ढेर सारे एग्जाम्पल्स जानने को मिलेंगे, अभी तो जस्ट सेकंड चैप्टर पर ही आए हो, सो I hope so यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी और अच्छे से बढ़िया से रिवीजन भी कर लिया होगा। अब बात करते हैं लिमिटेशंस ऑफ साइकोलॉजिकल Enquiry के। जस्ट दो टॉपिक्स बचे हैं, एक लिमिटेशंस और दूसरा एथिकल इश्यूज, जो भी हमारे साइकोलॉजिकल Enquiry में हमको ध्यान रखने चाहिए। तो कुछ प्रॉब्लम्स जो जनरली साइकोलॉजिकल Enquiry को कंडक्ट करते समय आती हैं, तो उसमें से पहली है lack of true zero point. Psychology में कभी भी जीरो नहीं होता। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर हम इंटेलिजेंस की बात करें तो कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है जिसके अंदर जीरो इंटेलिजेंस हो, थोड़ा बहुत तो सभी के अंदर होता है। लाइक फॉर एग्जाम्पल जब आप किसी तरह का फिजिकल मेजरमेंट करते हो या आप अपना वेट को मेजर करोगे तो आप कहां से स्टार्ट करोगे? जीरो से स्टार्ट करोगे। जीरो से स्टार्ट करोगे फिर पहुंचोगे कि मे बी you are four और फाइव फीट जो है आपकी हाइट है, ठीक है। लेकिन psychology में जीरो जैसा कुछ नहीं होता, हमेशा थोड़ा बहुत जो है साइकोलॉजिकल फिनोमेना हर एक पर्सन के अंदर प्रेजेंट होता है। तो जब भी हम psychology में रिसर्च करते हैं तो हम जीरो से स्टार्ट नहीं करते, बल्कि साइकोलॉजिस्ट अपने अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग आर्बिटरीली एक स्टार्टिंग पॉइंट जो है उसको कंसिडर कर लिया करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं और हमारे पास में तीन लोग हैं, ए, बी और सी, और इनके बीच में हम इंटेलिजेंस को लेके एक टेस्ट कंडक्ट कर रहे हैं, तो फॉर एग्जाम्पल हमने स्टार्ट करा लेवल वन से। फॉर एग्जाम्पल लेवल वन से हमने स्टार्ट करा और हमने इसको रखा हुआ है हंड्रेड तक, कि अगर किसी के पास में वन पॉइंट आता है तो मतलब उसके अंदर बहुत ही कम लेवल ऑफ इंटेलिजेंस है, क्योंकि जीरो किसी के अंदर नहीं आ सकता, जीरो किसी के भी अंदर नहीं आ सकता। किसी के अंदर अगर सेवेंटी आ जाता है तो मतलब ही इज इंटेलिजेंट, किसी के अंदर अगर ट्वेंटी आ जाता है तो ही इज लेस इंटेलिजेंट। तो इस तरीके से हम जनरली क्या करते हैं, Uh, मतलब इस तरीके से हम नंबर्स को अलॉट कर देते हैं, लेकिन एक जीरो पॉइंट psychology के अंदर नहीं होता। तो जब जीरो नहीं होता तो हम किसी चीज को जो है मतलब एब्सोल्यूट फॉर्म में नहीं बोल पाते कि ये चीज एग्जैक्टली ऐसे ही है, बल्कि वो रिलेटिव हो सकती है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने आपसे कहा कि किसी के अंदर फॉर एग्जाम्पल जस्ट सपोज हमने कहा जीरो पॉइंट या फिर one point eight zero level intelligence किसी के अंदर है, तो आप क्या बोलोगे कि हाँ मतलब वो थोड़ा बहुत जो है स्टार्टिंग थोड़ी बहुत इंटेलिजेंस उसके अंदर है, बट आप एग्जैक्टली नहीं बोल सकते कि उसके अंदर कितना इंटेलिजेंस लेवल है, क्योंकि आपका स्टार्टिंग पॉइंट ही वन था। तो जब आप आर्बिटरीली अपने पॉइंट को चूज कर रहे होते हो तो आप उस चीज में एब्सोल्युटली नहीं बोल सकते, बट हाँ आप उसके रिलेटिव नेचर को बता सकते हो, उसमें रिलेटिविटी को शो कर सकते हो। तो यहाँ पर भी जीरो पॉइंट नहीं है, तो इसलिए एब्सोल्यूट डेटा नहीं है हमारे पास में, बट रिलेटिव डेटा है। सेकेंडली, अब जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर किसी के पास में ट्वेंटी लेवल ऑफ इंटेलिजेंस है तो मतलब वो थोड़ा बहुत इंटेलिजेंट है, ठीक ठाक है। जैसे सपोज इस पर्सन के पास में थर्टी लेवल ऑफ इंटेलिजेंस है और ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, इसके पास 80 मार्क्स आ जाते हैं, ठीक है। वन से 100 तक का पैरामीटर हमने रखा हुआ था। तो इस तरीके से हमने एक डिफाइन कर लिया कि हाँ Psychology में कुछ इस तरीके से जो है हम डेटा आ, मतलब कलेक्ट करते हैं या इस तरीके से जो है हम Enquiry किया करते हैं। अब इसमें एक चीज़ तो ये है कि यहाँ पर एब्सोल्यूट चीज़ नहीं दिख रही है बल्कि रिलेटिव नेचर देखने को मिल रहा है इंटेलिजेंस का। सेकेंड चीज़ ये होती है कि यहाँ पर हम रैंक्स प्रोवाइड कर देते हैं। जैसे मैंने आपसे अभी यहाँ पर कहा कि हमने देखा कि सबसे ज्यादा इसके पास में इंटेलिजेंस लेवल है तो ये फर्स्ट आ गया, सेकंड ये आ गया, थर्ड ये आ गया, ठीक है। तो अब हमको देखने को मिल रहा है कि ये फर्स्ट आया तो इसके पास में 80 लेवल ऑफ इंटेलिजेंस था और ये सेकंड आया इसके पास में 30 लेवल ऑफ इंटेलिजेंस है, मतलब इन दोनों के बीच में 50 का डिफरेंस है, ठीक है। और जो थर्ड आया उसमें और सेकंड वाले में सिर्फ 10 लेवल ऑफ इंटेलिजेंस का डिफरेंस है। तो ये चीजें भी जो है मतलब कहीं ना कहीं रिलेटिव नेचर को दिखाती हैं। आप कंक्रीट किसी चीज पर नहीं हो सकते हो, आप एब्सोल्यूट नेचर जो है साइकोलॉजिकल फिनोमेना का नहीं शो कर सकते हो। तो ये एक इसका ड्रॉबैक होता है, ये जो है एक जनरल प्रॉब्लम हमको आती है जब हम साइकोलॉजिकल मेजरमेंट्स किया करते हैं, ठीक है। ये आगे यहाँ पर समझ में। तो अब इस तरीके से यही सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं कि as a result whatever scores we get in psychological studies are not absolute in nature, rather they have relative nature. तो जो भी हमारे पास में रिजल्ट होता है वो एब्सोल्यूट नहीं है बल्कि रिलेटिव नेचर होता है। सेकेंड, जो हमारे साइकोलॉजिकल टूल्स होते हैं उनका भी रिलेटिव नेचर होता है, मतलब कि आप जो भी Enquiry कर रहे हो और जिसके भी ऊपर कर रहे हो उसका रिलेशन उस टॉपिक से हो। लाइक फॉर एग्जांपल आप ट्राइबल पीपल के ऊपर किसी तरह की कोई रिसर्च कंडक्ट करते हो बट आप उसमें जो इंफॉर्मेशन या डेटा कलेक्ट कर रहे हो वो आप अर्बन पीपल से करने लग जाओ तो क्या आपके पास में सही डेटा आएगा? नहीं आएगा। तो इसीलिए आपको वो डेटा किन से कलेक्ट करना है? ट्राइबल पीपल से ही कलेक्ट करना है। सेम वे में अगर आप किस कोई रिसर्च अर्बन स्टूडेंट्स के ऊपर कर रहे हो तो आप डेटा रूरल स्टूडेंट से कलेक्ट नहीं कर सकते। तो वो एक रिलेटिव नेचर जो है साइकोलॉजिकल टूल्स का वो हमको बना के रखना पड़ता है, नहीं तो ऐसे में हमारा जो रिजल्ट होगा वो सही नहीं आएगा। तो ये एक चीज हमको ध्यान रखनी पड़ती है। तीसरा, जब आप क्वालिटेटिव डेटा कलेक्ट करते हो तो आपको सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन करना पड़ता है, that means narrative analysis. That means narrative analysis मतलब आप चीजों को थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन के साथ में एक्सप्लेन करते हो। अभी मैंने आपको क्वालिटेटिव डेटा बताया। तो जनरली होता क्या है कि जब आप क्वालिटेटिव डेटा कलेक्ट कर रहे हो या जब आप डिस्क्रिप्शन देते हुए किसी चीज को एक्सप्लेन करते हो तो कहीं ना कहीं उसमें आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू आ सकता है। जैसे मान लो मैं ऑनेस्टी को डिस्क्राइब कर रही हूँ, ठीक है, या मैं डिस्क्राइब कर रही हूँ, मैं किसी ऐसे फिनोमेना के ऊपर रिसर्च कर रही हूँ कि जो चिल्ड्रंस होते हैं वो, या फिर फॉर एग्जांपल जो बॉयज होते हैं वो अपनी मदर से इतना ज़्यादा कनेक्टेड इमोशनली और इतना ज़्यादा एक लव अटैचमेंट उनके बीच में ज़्यादा क्यों होता है as compare to the love मतलब ऐसा जनरली ये एक चीज़ मानी जाती है कि डॉटर्स अपने डैड से ज़्यादा कनेक्टेड होती हैं, सन्स अपने मदर से ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। एक जनरल बता रही हूँ, जस्ट जनरल। तो ये एक चीज़ क्यों होती है, जस्ट सपोज मैंने इस एक चीज़ पर रिसर्च कंडक्ट करना स्टार्ट करी, अब ये यहाँ पर ऑनेस्टी, लव्स, इमोशन, ये सारी चीज़ें हैं, तो इसको मैं नंबर्स में तो डिफाइन कर नहीं सकती, तो मैं इन चीज़ों को डिस्क्राइब करूंगी। और जब मैं इन चीज़ों को डिस्क्राइब करूंगी तो हो सकता है कि मेरा एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू आ जाए कि मेरा अपने डैड के साथ में किस तरह का रिलेशन है या मेरी अपनी मॉम के साथ में किस तरीके का रिलेशनशिप है, तो वो एक पर्सनल टच जो है उसके अंदर आ सकता है। तो इसलिए जनरली हमको क्या करना चाहिए कि हमको दो चार इन्वेस्टिगेटर्स के साथ में जो है, मतलब जिस चीज़ पर हम रिसर्च कर रहे हैं उस पर दो चार इन्वेस्टिगेटर्स का भी व्यू पॉइंट हो और उन्होंने भी रिसर्च की गई हो, तो इससे क्या होगा कि हम एक ऐसे डेटा के ऊपर या ऐसी चीज़ के ऊपर पहुंच पाएंगे जहां पर हमको कंक्रीट रिजल्ट मिले और हम उसमें अपनी पर्सनल इंटरप्रिटेशंस ना दे सकें। सो ये एक इसका ड्रॉबैक होता है कि जनरली जब आप क्वालिटेटिव डेटा को एनालाइज कर रहे होते हो तो आप सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन देते हो और उसमें एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो जनरली आ जाया करता है। क्लियर है? So one is better off if the respondents two are involved in such meaning making processes. तो ये भी एक इसका ड्रॉबैक जो है हमको देखने को मिलता है। क्लियर है यहाँ तक आया इतना समझ में कि क्या जनरल प्रॉब्लम्स आती हैं जब हम साइकोलॉजिकल Enquiry करते हैं? तो ये सब बिल्कुल बेसिक चल रहा है, अभी अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं बताया है, बट इतना बेसिक्स अगर आपको क्लियर होता है तो आपको आगे सारी चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है, अब लास्ट टॉपिक पर आ चुके हैं, that is ethical issues in psychological enquiry. कि जब आप psychology में Enquiry करते हो तो कुछ ऐसे मॉरल प्रिंसिपल्स, कुछ ऐसे एथिक्स जो एज अ रिसर्चर आपको ध्यान में रखने चाहिए। So psychological research is concerned with behaviour, the researcher is expected to follow certain ethics और moral principles while conducting the studies. अब देखो साइकोलॉजिकल रिसर्च में जो बिहेवियर को स्टडी किया जाता है, ठीक है, और जब आप किसी के बिहेवियर को स्टडी कर रहे होते हो तो रिसर्चर के ऊपर ये एक मॉरल ऑब्लिगेशन है, कुछ ऐसे एथिक्स हैं जो उसको फॉलो करने चाहिए। जैसे कि एक पर्सन की प्राइवेसी को हमेशा रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि देखो आप, हम यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स को इंक्लूड करते हैं, जो भी हमारे रिसर्च में पार्टिसिपेंट्स होते हैं। अब जनरली साइकोलॉजिकल रिसर्च कर रहे हैं तो ह्यूमंस को ही इंक्लूड किया करते हैं, ह्यूमंस की फीलिंग्स, इमोशंस, इन सारी चीज़ों पर हम रिसर्च करते हैं। बहुत बार कुछ लोग डिप्रेशन में होते हैं बट वो लोगों को नहीं बताना चाहते कि ना कि मैं डिप्रेशन में हूँ, ठीक है। अ, बहुत बार आप किसी अलग तरीके का फील करते हो but you don't want, want others to know about this, uh, about you for this quality, है ना, किसी भी चीज़ को लेके। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर आप बहुत इमोशनल पर्सन हो बट आप दुनिया वालों को नहीं दिखाते कि मैं इमोशनल हूँ। अब वो दुनिया वाले कौन है? आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स, आपके आसपास में आपके पीयर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, है ना। तो ऐसे अब क्योंकि हम ऐसी चीज़ों पर डेटा कलेक्ट करते हैं और साथ ही साथ में हम किसी इंडिविजुअल के ऊपर स्टडी कर रहे हैं, उससे रिलेटेड हम डेटा कलेक्ट करते हैं, तो बहुत बार ये चीज़ें हो सकती है ना कि participant don't want to get indulge in your research. तो ऐसी चीज़ों में हमको कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए कि सबसे पहली चीज़ तो एक पर्सन की प्राइवेसी को बना के रखना, उसकी मर्जी के बिना किसी भी डेटा को ना कलेक्ट करना ना पब्लिश करना, उससे रिलेटेड उसकी मर्जी होना कि वो उस स्टडी में पार्टिसिपेट करना चाहता है या नहीं करना चाहता है, उसके पार्टिसिपेंट को इस रिसर्च के बीच में किसी तरह का कोई हार्म ना हो, इसको बना मतलब इससे एक चीज़ का ध्यान रखना रिसर्चर का काम होता है। और साथ ही साथ में जब रिसर्च कंप्लीट हो जाए तो जो भी पार्टिसिपेंट्स थे उनके साथ में उस रिसर्च के इंफॉर्मेशन जो भी सारी चीज़ें मिली हैं, डेटा जो भी रिजल्ट है उसको शेयर करना, ये भी रिसर्चर की ड्यूटी होती है। तो यहाँ पर कुछ में से उनको हम डिस्कस करते हैं। जैसे सबसे पहले है आपका वॉलंटरी पार्टिसिपेशन। फॉर एग्जाम्पल कोई रिसर्च कंडक्ट हो रही है जिसमें रिसर्चर मुझसे आके बोलते हैं कि आप हमारी रिसर्च स्टडी का पार्ट होंगी तो हम आपको अपनी रिसर्च के अंदर लेना चाहते हैं, बट क्या आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहती हो या आप नहीं पार्टिसिपेट करना चाहती हो। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि हाँ मैं इंटरेस्टेड हूँ, मैं पार्टिसिपेट करना चाहूंगी, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करूंगी। और अगर ऐसा मैंने कह दिया कि नहीं मेरी मर्जी नहीं है, thank you for asking but I don't want to be a part of this, तो रिसर्चर मुझसे किसी तरह की जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और वो वहां से चले जाएंगे। तो that is the voluntary participation की मतलब मे, मेरे पास में फ्रीडम होना चाहिए कि मैं पार्टिसिपेट करना चाहती हूं या नहीं करना चाहती हूं। मुझे कोई फोर्स नहीं करेगा कि अगर मैंने मना कर दिया कि नहीं सॉरी मैं आपकी रिसर्च में पार्टिसिपेट नहीं होना चाहती तो रिसर्चर मेरे ऊपर जो है कोई केस वेस लगा दे और ज़बरदस्ती मुझे बांध के ले जाए और फिर मेरे साथ में जो है रिसर्च कंडक्ट करने लग जाए, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। I have the freedom to choose. Secondly, मान लो मैंने पार्टिसिपेट कर लिया, अब मुझे लगा कि नहीं यार मुझे पार्टिसिपेट नहीं करना था, तो मैं वहां से वापस आ गई, तो इस एक चीज पर मेरे ऊपर किसी तरह की कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। I have the freedom to participate and not to participate, तो वो एक चीज का हमको ध्यान रखना है। सेकेंड है इन्फॉर्म्ड कंसेंट। इन्फॉर्म्ड कंसेंट का मतलब ये होता है कि अब जस्ट सपोज मैं उस रिसर्च का पार्ट हूं, मैंने पार्टिसिपेट कर लिया है, तो रिसर्चर की ये ड्यूटी बनती है कि वो मुझे बताएंगे कि इस रिसर्च के अंदर क्या क्या चीजें होने वाली हैं। लाइक फॉर एग्जांपल ये रिसर्च एक एक्सपेरिमेंटल मेथड के थ्रू होगी, जहां पर मुझे लैब में आना होगा, जहां पर मुझे रुकना होगा, उस लैब के अंदर ये सारे एक्सपेरिमेंट्स करवाए जाएंगे और उस एक्सपेरिमेंट में मुझे मेरे साथ में ये ये चीज़ें होंगी। जैसे सपोज मुझे किसी रूम में बंद भी कर दिया जाएगा, तो उन्होंने ये सारी चीज़ों को मुझे पहले ही इन्फॉर्म करना है। और जब वो मुझे बताते हैं, अगर मैं एग्री हो जाती हूँ कि हाँ ठीक है ये सारी चीज़ों से मैं एग्री हूँ, तो मैं उस रिसर्च का पार्ट हूँ। और अगर मुझे ऐसा लगता है कि नहीं मैं इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होना चाहती, तो मैं उसी टाइम रिसर्च को छोड़ के जा सकती हूँ। ठीक है, तो वो एक इन्फॉर्म्ड कंसेंट जो है होना चाहिए कि आपने सारी इंफॉर्मेशन अपनी तरफ से दी है। अब जस्ट सपोज कि कुछ कुछ स्टडीज में डिसेप्शन की टेक्निक को यूज किया जाता है, चीटिंग दैट इज कॉल्ड, तो उसमें क्या होता है कि अब जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर uh, एग्जाम्पल कि कोई पर्सन है उसके ऊपर किसी तरह की कोई रिसर्च कंडक्ट की जा रही है या मेरे ऊपर कोई रिसर्च कंडक्ट की जा रही है जिसमें कि मुझे ऐसे मतलब मुझे इस तरीके से बताया जाएगा कि for example I am very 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 much intelligent, या फॉर एग्जांपल ऐसा बताया जाएगा कि मेरे अंदर बिल्कुल भी जो है मतलब मेरे जो माइंड है वो बिल्कुल भी काम नहीं करता है और बिल्कुल भी इंटेलिजेंस लेवल मेरे अंदर जो है है ही नहीं, जीरो इंटेलिजेंस लेवल। अभी बोलोगे मैडम ने बोला था जीरो इंटेलिजेंस नहीं होता, बट जस्ट सपोज मुझे ऐसा कह दिया जाए, बल्कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, ठीक है, और मैं हूँ, तो क्या होता है कि अब जैसे मुझे उन्होंने बोल दिया कि नहीं आपके अंदर बिल्कुल जीरो इंटेलिजेंस है, और उसके बाद बल्कि मैं हूँ लेकिन उन्होंने मुझे ऐसा बोल दिया और इस तरीके से एक चीटिंग के थ्रू जो है वो मुझे मेरे बिहेवियर को ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं, तो अब ऐसी टेक्निक तो नहीं बताई जाएगी, ऐसा तो नहीं बोला जाएगा मुझे रिसर्च के टाइम पे, इन्फॉर्म्ड कंसेंट के टाइम पे कि हम आपके साथ में चीटिंग करेंगे और हम आपको ऐसा ऐसा करेंगे बट आपको ऐसे रिएक्ट करना है, ऐसा नहीं होता ना। तो अगर कुछ चीजें आपको छुपानी है तो आप उस इंफॉर्मेशन को छुपा के रखो, बट एक जनरल आइडिया आप दे सकते हो, ठीक है, एक जनरल आइडिया आप उनको दे सकते हो, एक श्योरिटी भी आपको देनी होती है कि आपके साथ में जो भी चीजें होंगी उसमें आपको किसी तरह का हार्म नहीं होगा, और होता भी है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी हमारी है। ओके, बहुत बार ऐसे आ, आ, मतलब ऐसे रिसर्च वगैरह कंडक्ट की जाती है जिसमें एनिमल्स को भी यूज़ किया जाता है, तो ऐसे रिसर्च वगैरह में भी जो है हार्म होने के चांसेस रहते हैं, तो उन सारी चीज़ों में प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी किसकी होती है, इन्हीं की होती है, ठीक है। कभी कभी ऐसे अनप्लीजेंट चीज़ जो है हमारे आसपास हमारी सराउंडिंग में बनाई जाती है रिसर्च के पर्पज़ से, तो वो चीज़ भी शायद हमें हार्म कर सकती है, तो उसको प्रोटेक्ट करने की भी जिम्मेदारी रिसर्चर की ही होती है। So therefore it is important that the participants are explain the nature of the study before its actual commencement. तो स्टडी को स्टार्ट करने से पहले ये एक चीज़ बहुत ज़रूरी होती है कि रिसर्चर एग्जैक्टली क्या सारा होने वाला है उसका एक जनरल आइडिया जो है दे दे, बिल्कुल डिटेल में भले ना बताए कि क्या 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 होने वाला है, नहीं तो, तो रिसर्च का कोई वही नहीं रहेगा, मोटिव ही नहीं रहेगा। तो जस्ट लेकिन एक जनरल आइडिया दे दो कि ये ये होने वाला है, और उस बीच भी अगर किसी को भी लगता है कि मुझे छोड़ के जाना है तो वो जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है डीब्रीफिंग। डीब्रीफिंग का मतलब ये होता है कि this is particularly important when deception is used. जब भी किसी भी रिसर्च के अंदर डिसेप्शन को यूज़ किया गया है, चीटिंग वाली टेक्निक को जो है यूज़ किया जाता है, तो एक बार जब स्टडी पूरी कंप्लीट हो जाती है तब उसकी डीब्रीफिंग की जाती है। डीब्रीफिंग का मतलब ये होता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई पार्टिसिपेंट था, मान लो मैं थी, मेरे साथ में किसी तरह की चीटिंग वाली जो है टेक्निक को यूज़ करके uh, मेरे साथ में रिसर्च कंडक्ट की गई थी। अब वो रिसर्च कंप्लीट हो जाती है तो मुझे रिसर्चर मेरे पास में आएंगे, वो मुझे बताएंगे कि मैडम आपके साथ में जो है हमने डिसेप्शन टेक्निक को यूज़ किया था, उस डिसेप्शन टेक्निक में हमने आपको बताया था कि आपके अंदर इंटेलिजेंस लेवल बहुत कम है, but you are highly intelligent and for example जो भी सारी चीज़ें उसके अंदर हो सकती हैं वो वो मुझे सारा कुछ पूरा बताएंगे। और जिस फिजिकल मेंटल स्टेट के साथ में मैं रिसर्च के अंदर एंटर की थी उसी फिजिकल और मेंटल स्टेट में वापस से मुझे लाना और फिर उसके बाद में मैं रिसर्च से जाऊँ, इस एक चीज़ को इंश्योर करना भी काम किसका होता है, रिसर्चर का ही काम होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसका रीएश्योरेंस जो है पार्टिसिपेंट्स को पहले ही मिल जाना चाहिए। जब क्योंकि आप जब रिसर्चर के ऊपर भरोसा करोगे तभी तो आप उसके साथ में स्टडी में पार्टिसिपेट कर पाओगे। अगर आपको भरोसा नहीं होगा तो आपको हर थोड़ी देर में ऐसा लगेगा यार छोड़ के चला जाऊंगा यहाँ से, ठीक है। तो ये एक चीज़ जो है इसमें इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। अगर किसी को किसी तरह की एंग्जाइटी, किसी तरह का स्ट्रेस, किसी तरह का डिप्रेशन आ जाता है इन बिटवीन द रिसर्च, तो उस एक चीज़ को भी ठीक करना किसका काम होता है, रिसर्चर का काम होता है। देन नेक्स्ट है आपका sharing the results of industry, sorry industry नहीं स्टडी। तो ये कंपलसरी होता है एक रिसर्चर के लिए कि आपने जो भी पूरी स्टडी करी है उससे जो भी रिजल्ट आपका निकला है वो आप किसको दो, पार्टिसिपेंट को जाके बताओ कि हमने जो आपके ऊपर रिसर्च कंडक्ट करी थी उससे हमको ये ये सारा रिजल्ट जो है देखने को मिला है और ये एक रिजल्ट जो है हमारे सामने आया है। तो ये दो चीज़ों के लिए अच्छा होता है। इसमें दो चीज़ें ये होती हैं कि सबसे पहली चीज़ तो आपने अपनी जो ऑब्लिगेशन थी, आपकी जो एक मॉरल ड्यूटी थी, उसको आपने फुलफिल किया, आपने पार्टिसिपेंट को जाके रिजल्ट बताया। और सेकेंड इसमें ये होता है कि कभी कभी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो रिसर्चर से मिस हो जाती हैं बट वो पार्टिसिपेंट के ओपिनियन में आ जा, मतलब पार्टिसिपेंट के जो है देखने में आ जाती हैं, तो पार्टिसिपेंट अपना ओपिनियन जो है शेयर कर सकता है रिसर्चर के साथ में, जिससे शायद आपके रिसर्च में आपको और नई चीज़ें जानने को मिले। तो इसलिए भी रिजल्ट्स को शेयर करना एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इस स्टडी का। लास्ट है कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ डेटा सोर्सेज। आपने जो भी डेटा कलेक्ट करा है उसको आप कॉन्फिडेंट रखोगे। राइट टू प्राइवेसी सभी के पास में है, उसको आपको जो है फॉलो करना है। इसमें रिसर्चर का काम क्या होता है कि जो भी इंफॉर्मेशन उसको मिली है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने कोई डेटा कलेक्ट करा था जिसमें मैंने 20 लोगों को लिया था। अब इन 20 लोगों का नाम, एड्रेस, ये सारी चीज़ें मेरे पास में है और साथ ही साथ में इनसे रिलेटेड सारी साइकोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन भी मेरे पास में है, तो कहीं मैं उस डेटा को कहीं और पास ऑन ना कर दूँ, इस एक चीज़ का ध्यान मुझे रखना होगा। उनकी राइट टू प्राइवेसी जो है मुझे मेंटेन करके रखनी होगी। तो ऐसा ना हो कि मैंने आज रिसर्च करी और कल को कोई और भी ऐसे ही रिलेवेंट टॉपिक के ऊपर रिसर्च करा तो उसको मैंने डेटा जो है सेल आउट कर दिया, तो ये चीज़ ना हो, इसके लिए राइट टू प्राइवेसी जो है आपको बना के रखनी होगी और मतलब उसको आपको जो है मतलब उसका रिस्पेक्ट करनी होगी। और इसका सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप जो डेटा कलेक्ट कर रहे हो तो उसमें आप लोगों के नाम ना लिखो, बल्कि आप उनको कुछ कोड्स प्रोवाइड कर दो। जैसे ये 20 स्टूडेंट्स में जैसे सपोज किसी का नाम था आ, समन था, तो आपने उसको कोड प्रोवाइड कर दिया जीरो वन। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो कि आपके पास में एग्जैक्ट वो वाली इंफॉर्मेशन नहीं होगी, बल्कि कोडिंग कोड्स के थ्रू आप जो है उनको आइडेंटिफाई कर सकते हो। और जैसे ही आपकी रिसर्च कंप्लीट हो जाती है वैसे ही आपको ये आइडेंटिफिकेशन को जो है डिस्ट्रॉय कर देना है, ताकि आगे आप उसको दोबारा यूज ना कर सको। तो ये फाइव एथिकल प्रिंसिपल्स हैं जो हर एक रिसर्चर को ध्यान में रखने चाहिए। क्लियर है, ये भी आ गया यहाँ पर समझ में। So here we end our chapter number 2, Complete chapter revision, that is the methods of enquiry in psychology. और बहुत ही वास्ट, बहुत ही लेंथ, लेंथी चैप्टर था जिसका रिवीजन हमने फाइनली कंप्लीट कर लिया है। आई होप सो आपको सारे टॉपिक समझ में आए होंगे और सारा चैप्टर ही क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। मतलब टॉपिक्स तो हुए ही होंगे, साथ ही साथ में सारा चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और जैसा मैंने आपसे कहा था कि रिविजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर रिविजन नहीं करोगे तो जो भी पढ़ा है वो याद नहीं रहेगा, तो इसलिए रिविजन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पर हमने सारे टॉपिक्स को रिवाइज कर लिया, फटाफट सारा कुछ रिवाइज कर लिया और साथ ही साथ में इस चैप्टर के ncert सॉल्यूशंस ऑलरेडी कंप्लीटेड हैं। सो आई होप सो कि अब मैं मान सकती हूं कि ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट है और आपको सारे टॉपिक्स अच्छे से समझ में आ गए हैं। स्टिल कोई भी डाउट है, कोई भी सजेशन है, कोई भी ऐसी चीज है related to this chapter, so वो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। कोई भी सजेशन कुछ भी है कमेंट सेक्शन में बताओ। और जो भी चीजें मैं आपसे बोलती हूँ कि नोट्स बनाते हो या नहीं बनाते हो, कैसे क्या पढ़ाई करते हो, क्या आप चीजें फील करते हो, क्या आपके अपने रिलेटेड एग्जाम्पल्स हैं, तो वो सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करो। इससे क्या होगा, इससे आपका और मेरा इंटरेक्शन जो है वो बढ़ेगा। मैं बहुत बार <clears throat> सॉरी बहुत बार जो है मैं रिप्लाई करती हूँ स्टूडेंट्स के कमेंट्स के, जो भी मुझे रिलेवेंट लगते हैं। कभी-कभी कुछ ऐसे कमेंट्स भी आते हैं जो मुझे लगता है कि नहीं, इनका रिप्लाई नहीं करना है, तो वो मैं नहीं करती हूँ। बट जो भी अच्छे कमेंट्स होते हैं, अच्छे कमेंट्स का मतलब ये कि जहाँ किसी तरह का डाउट पूछा गया है, जहाँ मुझसे कोई चीज़ शेयर की गई है, तो उसको मैं जो है लाइक और रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। तो इसलिए हमेशा मैं ये चीज़ बोलती रहती हूँ, ठीक है। अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। अब बस जाते जाते एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देती जाऊँ आपको, वो ये है कि आपको Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस करना है। देखो, आपको सारे लेक्चर्स मिल जाते हैं यूट्यूब पर, साथ ही साथ में आप Magnet Brains की जो ऐप है उसको भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, वहां भी आपको सारे लेक्चर्स मिलेंगे। अभी आपको चाहिए कि मेरे को सब कुछ जो है एक ही जगह बिल्कुल सीक्वेंस वाइज मिल जाए, मेरे को कोई दिक्कत परेशानी कुछ भी ना हो, सब कुछ एक ऑर्डर में मिल जाए, कुछ भी कोई भी लेक्चर ढूंढने में परेशानी ना हो, तो आपको एक बहुत छोटा सा सिंपल सा काम करना है। आपको बस गूगल पे जाना है और आपको एंटर करना है W W W dot magnet brains dot com. जैसे ही आप ये एंटर करोगे आपके सामने ये Magnet Brains education platform open हो जाएगा। स्क्रॉल करोगे देखोगे यहाँ पर सभी क्लासेस के सभी कोर्सेज के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं। आपको जो भी क्लास जो भी कोर्स स्टडी करना है जस्ट उस पर एक क्लिक किया, उससे रिलेटेड ये आगे सारे chapter wise videos, subject wise videos. Scroll करोगे और भी वीडियोस देखने को मिलेंगे। आप देखो सभी के नीचे वॉच now लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको मेरा Psychology का लेक्चर भी दिख रहा है। ऐसे ही आपको सारे लेक्चर्स मिलेंगे। आपको जो भी सब्जेक्ट स्टडी करना है वॉच now पे क्लिक किया, उससे रिलेटेड यहाँ सारे चैप्टर वाइज वीडियोस आ जाएंगे। आप चैप्टर पे क्लिक करोगे यहाँ सारे सब टॉपिक्स आ जाएंगे और यहाँ भी सभी के आगे वॉच now का बटन है। तो अब आपको जो भी टॉपिक स्टडी करना है वॉच now पे क्लिक किया और ये वीडियो ओपन, यहाँ से आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है, नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करो। आपको ये नहीं देखना है कोई और चैप्टर कोई और वीडियो देखना है, यहाँ से कैंसिल कर सकते हो। तो बहुत ही इजीली आप Magnet Brains की वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ आपको मिलती है 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। जी हाँ, आपको कोई पेमेंट नहीं करना है, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई कूपन नहीं खरीदना है, सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट टीचर्स के साथ में। सो आई होप सो सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी Magnet Brains के बारे में बताओ ताकि वो भी फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन को एक्सेस कर सकें। अब वीडियो पसंद आया है तो फटाक से लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.